Hello students, welcome to the official YouTube channel of Origin Coaching. स्वागत है आप सभी का आज। और आज हम class 11th physics Hindi medium का न्यू चैप्टर स्टार्ट करेंगे, सरल रेखा में गति, motion in a straight line. तो यहाँ से एक्चुअल में फिजिक्स पढ़ने का जो मज़ा आने वाला है आप लोग को, इसी चैप्टर से आने वाला है, क्योंकि इससे पहले जो आपने पढ़ा यूनिट्स एंड मेजरमेंट, तो मेजरमेंट तो केमिस्ट्री में भी पढ़ते हैं, सभी सब्जेक्ट में पढ़ते हैं, जहाँ साइंस है वहाँ मेजरमेंट है। बट फिजिक्स का जो रियल स्टार्टिंग है वो यहीं से स्टार्ट होगा, सरल रेखा में गति से। तो मैकेनिकल फिजिक्स का पार्ट है ये, और हम मैकेनिकल फिजिक्स के इस पार्ट में मैं आप लोगों को फिजिकल वर्ड में समझाया था कि फिजिक्स के बहुत से ब्रांचेस होते हैं, उसमें एक इंपॉर्टेंट ब्रांच है मैकेनिक्स। मैकेनिक्स जिसको हम हिंदी में बोलते हैं यांत्रिकी, और यांत्रिकी में हम क्या है पूरे चाल, गति, विस्थापन, वेग, त्वरण, इन चीज़ों के बारे में पढ़ते हैं। स्थिर स्थिर पिंड और गति पिंड के बारे में हम लोग पढ़ते हैं, ठीक है। तो ये जो हमारा चैप्टर है वह मैकेनिक्स का पार्ट है, ये ध्यान रखना। तो आज से हम न्यू चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं, ओके। तो क्लास स्टार्ट करने से पहले एक बहुत इंपॉर्टेंट बात आपको मैं शेयर करूं, वो ये है कि मैकेनिक्स का जो पोर्शन है यांत्रिकी का, क्लास इलेवेंथ में उसका मेजर पोर्शन है। जैसे क्लास ट्वेल्थ में पूरे सेशन इलेक्ट्रिसिटी और इलेक्ट्रॉनिक्स पढ़ा जाता है, उसी तरह से क्लास 11 में हमारा जो सबसे बड़ा पोर्शन है हमारे सिलेबस का, वो मैकेनिक्स का है, यांत्रिकी का है, और आज उसका पहला क्लास है। तो आप इस क्लास का इंपॉर्टेंस समझ सकते हैं कि आज जो कुछ भी मैं डिस्कस करूंगा वो बिल्कुल जीरो लेवल से बेसिक पर डिस्कस करूंगा। जो भी आपके साथ में मैं डिस्कस करूंगा वह जीरो लेवल का बेसिक होगा, इसलिए ये क्लास बहुत इंपॉर्टेंट है। और एक बार उसका एक मजबूत फाउंडेशन बन गया तो फिर आपको फ्यूचर में आगे चैप्टर्स पर वो आपको हेल्प करेगा, आसान ही लगेगा। तो बहुत ही ध्यान से, बहुत ही कंसंट्रेशन से मेरी एक एक बात को आप ध्यान से सुनिए। मैं बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट करूंगा, कहीं कोई डाउट हो तो आपके चैट पढ़ूंगा, आप मुझे बता दीजिए, मैं उसको दोबारा रिपीट करूंगा। ओके, चलिए तो क्लास स्टार्ट करें। सबसे पहले हम देखो सरल रेखा में गति। हमारे चैप्टर का नाम है motion in a straight line, सरल रेखा में गति। सरल रेखा में गति पढ़ने से पहले हम थोड़ा सा मैकेनिक्स का जो कॉन्सेप्ट है उस पर अपन डिस्कस करते हैं। देखो मैकेनिक्स में दो तरह के चीज़ों को पढ़ा जाता है। एक है स्थिर पिंड, जिसको स्थैतिकी कहते हैं, ये हमने लिखा है स्टैटिक्स एंड डायनेमिक्स।
तो मैकेनिक्स के टू पार्ट्स होते हैं, यांत्रिकी के दो पार्ट होते हैं, जिसमें से एक पार्ट को हम स्थैतिकी स्टैटिक्स कहते हैं और दूसरा है गतिकी डायनेमिक्स। नाम से स्पष्ट है कि फिजिक्स का वह पार्ट, मैकेनिक्स का वह पार्ट जिसमें स्थिर पिंडों के बारे में पढ़ा जाता है, फिजिक्स का वह पार्ट जिसमें रेस्ट बॉडी के बारे में पढ़ा जाता है, वो क्या कहलाता है? स्थैतिकी कहलाता है। स्थिर पिंडों के बारे में पढ़ा जाता है, ठीक है। स्थिर पिंड मतलब जो रेस्ट में होते हैं। आगे हम इसके बारे में और डिटेल डिस्कस करेंगे, अभी तो मैं उसके ब्रांचेस बता रहा हूं आपको। तो फिजिक्स का, मैकेनिक्स का वह ब्रांच जिसमें स्थिर पिंडों के बारे में पढ़ा जाता है, जो पिंड रेस्ट में है उसको हम स्थैतिकी कहते हैं। और डायनेमिक्स गतिकी का मतलब होता है जिसमें गतिशील पिंडों के बारे में पढ़ा जाता है, मतलब जो मूविंग बॉडीज हैं, जो मूविंग बॉडीज हैं, जो गतिशील हैं, उनके बारे में पढ़ा जाता है, वो क्या कहलाता है? गतिकी या डायनेमिक्स कहलाता है। ये मैकेनिक्स का दूसरा पार्ट है। ओके, तो ये मैंने आपको इसके ब्रांचेस बता दिया। अब हम देखें यहाँ पर कि फ्रेम ऑफ रेफरेंस क्या होता है, निर्देश तंत्र, जिसको हम कहते हैं निर्देश तंत्र। ये निर्देश तंत्र क्या होता है, इस पर हम थोड़ा सा डिस्कस करें। देखो, फ्रेम ऑफ रेफरेंस का मतलब है कि जब भी हम किसी पिंड के गति के बारे में पढ़ते हैं तो गति के अध्ययन के लिए, गति के अध्ययन के लिए जो रेफरेंस का जरूरत पड़ता है, जिसके रेस्पेक्ट में हम किसी पिंड के गति या स्थिर अवस्था को रिप्रेजेंट करते हैं, वो फ्रेम ऑफ रेफरेंस या निर्देश तंत्र कहलाता है। जैसे इस तरह से अपने पास थ्री एक्सिस हैं, अभी one dimension, two dimension, three dimension पढ़ाते समय सब एक्सप्लेन करूंगा मैं। इस तरह से यहाँ पर सपोज ये एक्स एक्सिस है, ये एक्स एक्सिस है, ये सपोज वाई एक्सिस है, ये जेड एक्सिस है। यहाँ पर कोई पॉइंट है पी और इस पॉइंट का कोऑर्डिनेट्स है एक्स वाई जेड। इस तरह से इस पिंड के मोशन को, इस पिंड के पोजीशन को जिस रेफरेंस के थ्रू, जिस मानक पोजीशन के थ्रू हम स्टडी करते हैं, वो क्या कहलाता है? निर्देश तंत्र कहलाता है। और फिर ये दो तरह का होता है, एक होता है जड़त्वीय निर्देश तंत्र। जड़त्वीय निर्देश तंत्र का मतलब होता है ऐसा सिस्टम जिसमें हम सिर्फ क्या करते हैं, स्थिर पिंड, स्थिर पिंड या एक समान गति से, या हम कहें नियत गति से, शॉर्ट फॉर्म में कहें नियत गति से। तो जब हम स्थिर पिंड या नियत गति से, नियत कांस्टेंट मोशन से जब कोई पिंड गति करता है तो उसको जिस पार्ट में हम पढ़ते हैं वो जड़त्वीय निर्देश तंत्र कहलाता है। जनरली यह क्या होता है, न्यूटन का जो जड़त्व का नियम है, आगे हम पढ़ेंगे बल वाले चैप्टर में, लॉज ऑफ इनर्शिया है, तो जो न्यूटन के नियम का पालन करता है वो क्या कहलाता है? जड़त्वीय फ्रेम कहलाता है। इस तरह से देखो, और ये जो होता है अजड़त्वीय निर्देश तंत्र, तो अजड़त्वीय निर्देश तंत्र का मतलब होता है जो त्वरित पिंडों का, जिसमें हम त्वरित पिंडों के बारे में पढ़ाई करते हैं, मतलब जो एक्सेलरेट होता है, मतलब जिस पिंड का वेग लगातार परिवर्तनशील होता है उसको हम क्या कहते हैं? अजड़त्वीय फ्रेम में उसका स्टडी करते हैं। ओके, तो ये कहलाता है जड़त्वीय फ्रेम और अजड़त्वीय फ्रेम। ठीक है, विराम और स्थिर। देखो इस यूनिवर्स में जितना भी पिंड है, इस यूनिवर्स में जितने भी ऑब्जेक्ट आप देख रहे हो, जितने भी पिंड आप देख रहे हो, वो सब सिर्फ दो ही कंडीशन में आपको दिखेंगे या मिलेंगे, जिसमें से एक है स्थिर रेस्ट बॉडी और दूसरा है गतिशील पिंड मूविंग बॉडी, और कोई तीसरा कंडीशन नहीं हो सकता। स्थिर पिंड का मतलब क्या होता है? जैसे मान लो आप, आपका बिल्डिंग है, आपका स्कूल है, पेड़ है कहीं पर, जो आज देखे तो वही है, कल देखो तो वही है, नेक्स्ट डे आप जाके देखे तो वहीं पर है। That means वह पिंड क्या है, समय के सापेक्ष अपने स्थिति को नहीं बदल रहा है। टाइम तो चेंज हो रहा है, हमने आज देखा हमारे स्कूल का बिल्डिंग वहीं पर है, हम कल जाके देखें कल भी हमारे स्कूल का बिल्डिंग वहीं पर है। That means ऐसा, ऐसा पिंड जो समय के साथ, ऐसा पिंड जो समय के साथ अपने स्थिति में परिवर्तन नहीं कर रहा है, समय के साथ अपने पोजीशन को नियत बनाया हुआ है, ऐसे पिंड को हम क्या कहते हैं? स्थिर पिंड कहते हैं, रेस्ट बॉडी कहते हैं। लेकिन गतिशील पिंड का मतलब क्या होता है? ऐसा पिंड जो समय के सापेक्ष अपनी स्थिति को बदल रहा है, आज यहाँ है, कल कहीं और है, परसों कहीं और है। That means with respect to time अपने पोजीशन को चेंज कर रहा है। तो कोई भी पिंड जब समय के सापेक्ष अपनी स्थिति को परिवर्तित करता है, बदलता है, तब हम उसे क्या कहते हैं? गतिशील पिंड कहते हैं, मूविंग बॉडी कहते हैं। अब यहाँ पर आगे तो हम रिलेटिव वेलोसिटी को बहुत डिटेल में पढ़ने वाले हैं, क्योंकि हमारे चैप्टर का एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है रिलेटिव वेलोसिटी, मतलब आपेक्षिक वेग। बट यहाँ पर मैं थोड़ा सा आपको मोशन को एक्सप्लेन कर रहा हूँ कि कभी-कभी हमको क्या है, गतिशील पिंड और स्थिर पिंड का एहसास नहीं हो पाता रिलेटिविटी के कारण। जैसे आप जब कार से जा रहे हो या आप ट्रेन से यात्रा कर रहे हो तो आप गति का आपको एहसास होता है, आपको पता चलता है कि आप गतिशील हैं। लेकिन जब आप रेस्ट में रहते हैं तब भी आपको पता चलता है कि हम रेस्ट में हैं। लेकिन कुछ कंडीशन ऐसे हैं जहां पर आप गतिशील होने के बाद भी गति का एहसास नहीं कर पाते। फॉर एग्जाम्पल, हम पृथ्वी पर हैं, हमारा जो पोजीशन है पृथ्वी पर है, और आप सबको पता है कि पृथ्वी क्या है, एक गतिशील पिंड है। ऐसा नहीं कि पृथ्वी क्या है, रेस्ट कंडीशन में है। पृथ्वी एक गतिशील पिंड है। पृथ्वी सूर्य के चारों ओर अपने सोलर सिस्टम पर और इस ब्रह्मांड में, गैलेक्सी में वो क्या हो रहा है, रोटेट हो रहा है और वृत्ति गति भी कर रहा है। दैट मीन्स पृथ्वी गतिशील है, आगे हम उसका डिटेल में पढ़ेंगे। लेकिन हमको पृथ्वी के गति का एहसास नहीं होता। हम कार में बैठे हैं तो हमको गति का एहसास होता है, बट हम पृथ्वी में बैठे हैं और पृथ्वी इतनी स्पीड से सूर्य के चारों ओर गति कर रहा है, अपने पोजीशन को चेंज कर रहा है, लेकिन गति का एहसास नहीं होता। That means velocity completely relative है। या आपने देखा होगा कि आप रात को ट्रेन में आप बैठे हैं, सोए हैं, ट्रेन बहुत स्पीड से चल रही है, लेकिन आपको ऐसा लगता है कि आपकी ट्रेन बस ऐसे हिल डुल रहा है, ऐसा लगता है कि बस हम थोड़ा सा हिल रहे हैं, जबकि ट्रेन की स्पीड 100, 120, 130 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से गतिशील है। या आप किसी सीप में मोशन कर रहे हैं तो सीप में मोशन करते समय भी आप सीप के सेंटर में हैं तो आपको गति का एहसास नहीं होगा। फ्लाइट में यदि आप मोशन कर रहे हैं तो फ्लाइट यदि ऊपर है और वो एक फिक्स डायरेक्शन पर गतिशील है तो हाँ, ये सारे एग्जाम्पल ये बताते हैं कि हमको एक रेफरेंस चाहिए जिसके रेस्पेक्ट में हम गति को महसूस कर पाते हैं। पृथ्वी के गति का एहसास इसलिए नहीं होता क्योंकि पृथ्वी के सापेक्ष कोई स्थिर पिंड नहीं है जिसे हम तुलना करके बता सकें कि हमारी पृथ्वी गतिशील है। जब हम कार में बैठे होते हैं तो कार की गति को इसलिए बता पाते हैं क्योंकि बगल के पेड़, बिल्डिंग, इलेक्ट्रिक पोल, ये सब के रेस्पेक्ट में हम बहुत तेज़ी से अपने पोजीशन को चेंज करते रहते हैं। तो कुल मिला के आपको एक बात समझ में आ रही होगी कि मोशन क्या है, एक रिलेटिव कॉन्सेप्ट है, ये सापेक्ष चीज़ है जिसमें हम किसी का तुलना करके ही बता पाते हैं कि वह गतिशील है कि नहीं। दैट मीन्स यहाँ पर हम गतिशील पिंड का, अभी इसको आगे हम डिटेल में और आपको बताएंगे, मैं तो अभी एक जनरल डिस्कस इंट्रोडक्शन का क्लास है आज हमारा, तो मैं आपसे एक जनरल डिस्कस कर रहा हूँ कि समय के सापेक्ष यदि कोई अपनी स्थिति को बदले, जैसे पृथ्वी समय के सापेक्ष अपनी स्थिति को बदला है, सवेरा हुआ, दोपहर हुआ, शाम हुआ, रात हुआ, दैट मीन्स हम समय के सापेक्ष अपने पोजीशन को चेंज कर रहे हैं। ठीक है, जैसे हमारा पोजीशन इस तरह से होता है ना, फिगर में मैं थोड़ा सा आपको बता दूं, मान लो ये ऑर्बिटल है और ये सपोज हमारी पृथ्वी है और सपोज यहाँ पर सन है, तो हम सन के रेस्पेक्ट में अपने पोजीशन को चेंज कर रहे हैं। हम सन के रेस्पेक्ट में अपने पोजीशन को चेंज कर रहे हैं। अभी यहाँ है, फिर यहाँ चले आए, फिर यहाँ चले आए, इस तरह से हम अपने पोजीशन को यहाँ से फिर यहाँ चले आए, फिर यहाँ चले आए, यहाँ चले आए। तो सन के रेस्पेक्ट में हम अपने पोजीशन को चेंज कर रहे हैं, इसलिए हम कह सकते हैं कि हम क्या है, गति अवस्था में है। अभी हमारा पोजीशन ये था, फिर ये था, फिर ये था, फिर यहाँ पर चले आए।
तो टाइम के रेस्पेक्ट में या सन के रेस्पेक्ट में हम अपने पोजीशन को चेंज कर रहे हैं, लेकिन हमको उसका एहसास इसलिए नहीं होता क्योंकि सन हमसे बहुत अधिक दूरी पर है। तो कुल मिला के आपको मैं ये बता रहा हूँ, रेस्ट बॉडी का मतलब होता है, स्थिर पिंड का मतलब होता है ऐसा पिंड जो समय के सापेक्ष अपनी स्थिति को नहीं बदलता, वह क्या कहलाता है, रेस्ट पार्टिकल कहलाता है, स्थिर पिंड कहलाता है। और जो समय के सापेक्ष अपनी स्थिति में परिवर्तन कहलाता है वो गतिशील पिंड कहलाता है। ठीक है, अब यहाँ पर देखो, यहाँ पर गति के हम तीन तरीके से गति का अध्ययन करते हैं। हालांकि हमको आगे चल के अलग-अलग चैप्टर में अलग-अलग तरह का गति का हमको स्टडी करना है, लेकिन यहाँ पर हमने गति के तीनों पोजीशन को आपको बताया हुआ है, एक विमीय गति, द्विविमीय गति और त्रिविमीय गति। यहाँ पर हम थोड़ा आपको एक्सप्लेन कर देते हैं अभी से कि किस प्रकार की गति को हम एक विमीय गति कहेंगे और किस प्रकार की गति को हम द्विविमीय गति कहेंगे और किस प्रकार की गति को हम त्रिविमीय गति कहेंगे, थ्री डायमेंशन मोशन कहेंगे। ये मोशन के थ्री टाइप्स हैं, थ्री कंडीशंस हैं। अब देखो, इस यूनिवर्स में जितना भी ऑब्जेक्ट आपको दिखाई दे रहा है वो सभी ऑब्जेक्ट का थ्री डायमेंशन होता है। या तो उसके पास सिर्फ लंबाई होती है, जब मान लो मेरे पास एक धागा है, एक रस्सी है, तो मैं उसको वन डायमेंशन कह सकता हूं क्योंकि उसकी लंबाई बस है, उसकी चौड़ाई, उसकी मोटाई को हम नेग्लिजिबल मान सकते हैं। लेकिन मान लो मेरे पास अपने बुक का या अपने कॉपी का एक पेज है, वो टू डायमेंशन बॉडी है क्योंकि उसमें लेंथ है और विड्थ है, लंबाई और चौड़ाई है। और मान लो मेरे पास कोई क्यूब है, क्यूबाइड है, सपोज एक ब्रिक्स है, मेरे हाथ में कोई ईंट, ईंट का टुकड़ा है, तो वह ईंट का टुकड़ा थ्री डायमेंशन है क्योंकि उसकी लंबाई, चौड़ाई, मोटाई तीनों चीज है। तो ये आप बचपन से पढ़ते आ रहे हो कि हर ऑब्जेक्ट थ्री टाइप से डिफाइन किया जाता है। वन डायमेंशन जिसके पास लंबाई हो, टू डायमेंशन जिसके पास लंबाई और चौड़ाई हो, और थ्री डायमेंशन मतलब जिसके पास लंबाई, चौड़ाई, मोटाई तीनों हो। लेकिन पिंड के डायमेंशन का यहाँ पर उसके मोशन से कोई रिलेशन नहीं है। मैं ऐसा डिस्कस आपसे इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि कई बार मैंने देखा है कि स्टूडेंट्स के दिमाग में एक मिसकॉन्सेप्शन, एक गलत कॉन्सेप्ट बैठ जाता है। वो समझ लेता है कि वन डायमेंशन बॉडी जो मोशन करता है वो वन डायमेंशन मोशन होता है, या टू डायमेंशन बॉडी जो मोशन करता है वो टू डायमेंशन होता है, थ्री डायमेंशन जो करता है वो थ्री, ऐसा नहीं है। यहाँ पर मोशन का मतलब है कि हमारे जो थ्री एक्सिस होते हैं, जो मैं अभी आपको फ्रेम बताया रेफरेंस, उसके रेस्पेक्ट में आप देखो तो यहाँ पर हम एक कंडीशन आपको समझाते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, बहुत ध्यान से समझना, क्योंकि यदि स्टूडेंट्स इस बात को नहीं समझ पाया तो समझ लो वो मोशन का बेसिक कॉन्सेप्ट उसको क्लियर ही नहीं होगा कभी। ये थ्री एक्सिस हैं। अब यहाँ पर सपोज ये इसका ओरिजिन है, ओ ये इसका एक्स एक्सिस है, ये इसका वाई एक्सिस है, ये इसका जेड एक्सिस है।
यहाँ पर कोई एक पॉइंट P है और इस पॉइंट का कोऑर्डिनेट्स है x, y और z थ्री डायमेंशन में। आप देखो, मैं एक एग्जांपल ऐसा दे रहा हूं, इस एग्जांपल में, एक ही एग्जांपल में मैं आपको तीनों डायमेंशन का को एक्सप्लेन कर दूंगा। देखिए, मान लो यहाँ पर ओरिजिन में, यहाँ सेंटर में कोई पिंड है और वह अपने पोजीशन को सिर्फ एक्स एक्सिस के रेस्पेक्ट में चेंज कर रहा है, ठीक है, सिर्फ एक्स एक्सिस में वो दूरी तय कर रहा है, बाकी दो एक्सिस के रेस्पेक्ट में वह रेस्ट कंडीशन में है। मतलब जैसे मैं यहाँ पर किसी पॉइंट के पोजीशन पर बात करूं तो इस पॉइंट का कोऑर्डिनेट्स हो जाएगा x zero zero. X zero zero का मतलब क्या हुआ, वह पिंड केवल एक्स अक्ष में अपना स्थिति में चेंजेस लाया, क्योंकि उसका एक्स कोऑर्डिनेट्स बस बदल रहा है, केवल उसका एक्स निर्देशांक ही बदल रहा है। दैट मीन्स वह केवल एक्स अक्ष के सापेक्ष अपनी स्थिति में परिवर्तन कर रहा है, वाई और जेड अक्ष के सापेक्ष वह अपनी स्थिति में परिवर्तन नहीं कर रहा है, तो उन दोनों के रेस्पेक्ट वो में वो रेस्ट में है, इसलिए इसका मोशन वन डायमेंशन होगा। लेकिन सपोज यहाँ पर हम कुछ इस तरह का कंडीशन देखें कि कोई पिंड क्या है, दो अक्ष के सापेक्ष अपने स्थिति में परिवर्तन कर रहा है। मान लो वो यहाँ है और ये यहाँ पर है। हम इस पॉइंट पर डिस्कस करें, ये एक पी पॉइंट है सपोज यहाँ पर, या कोई भी एक पॉइंट है, सपोज ए पॉइंट है, इस पॉइंट पर उसका कोऑर्डिनेट सपोज क्या है, x y zero, x y zero. यहाँ पर इसका कोऑर्डिनेट्स का एक्स वाई जीरो होने का मतलब है कि यह एक्स और वाई के रेस्पेक्ट में अपने पोजीशन को चेंज कर रहा है, बट जेड एक्सिस के रेस्पेक्ट में अपने पोजीशन को चेंज नहीं कर रहा है, तब हम इसके मोशन को टू डायमेंशन कहेंगे। और यदि यह पार्टिकल का तीनों एक्सिस मतलब एक्स वाई और जेड तीनों अक्षों के सापेक्ष उसके निर्देशांक बदल रहे हैं, दैट मीन्स तीनों अक्षों के सापेक्ष वह अपनी स्थिति में परिवर्तन कर रहा है, तब हम उसको क्या कहेंगे, थ्री डायमेंशन मोशन कहेंगे। दैट मीन्स इसका सीधा सीधा डेफिनेशन है, पहले आप डेफिनेशन समझ लो, फिर मैं आपको इसका एक एग्जांपल बताऊंगा। यदि कोई पिंड केवल एक अक्ष के सापेक्ष, यदि कोई पिंड केवल एक, एक अक्ष के सापेक्ष अपनी स्थिति में परिवर्तन कर रहा है तो वन डायमेंशन होगा, एक विमीय गति होगा। यदि कोई पिंड किन्हीं दो अक्षों, ऐसा नहीं कि वाई एक्स और वाई, किन्हीं दो, किन्हीं दो अक्षों के सापेक्ष अपने स्थिति में परिवर्तन कर रहा है, तब वह द्विविमीय गति कहलाएगा, टू डायमेंशन मोशन कहलाएगा। और यदि कोई पिंड तीनों अक्षों के सापेक्ष अपने स्थिति में परिवर्तन कर रहा है, एक्स के सापेक्ष भी, वाई के सापेक्ष भी और जेड के सापेक्ष भी, तीनों के सापेक्ष मोशन कर रहा हो, तब वो क्या कहलाएगा, थ्री डायमेंशन मोशन कहलाएगा, त्रिविमीय गति कहलाएगा। अब यहाँ पर मैं आपको एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ, प्रैक्टिकल एग्जाम्पल। इस प्रैक्टिकल एग्जाम्पल को आप बहुत ध्यान से समझना। वो प्रैक्टिकल एग्जाम्पल ये है, देखो सपोज कोई फ्लाइट, एक पायलट, ये बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है क्योंकि मैं एक ही एग्जाम्पल से आपको तीनों डायमेंशन को एक्सप्लेन कर रहा हूं।
तो मान लो कोई पायलट अपने फ्लाइट को रनवे पर या तो लैंड कर रहा है या टेक ऑफ कर रहा है। टेक ऑफ करने के टाइम के हम बारे में बात करें कि वह उड़ान भर रहा है। कोई पायलट अपने फ्लाइट को रनवे पर दौड़ाकर वह उड़ान भर रहा है। तो सपोज इसी फिगर से मैं आपको समझाऊं कि सपोज ये हमारा फ्लाइट है और हम इसको इस तरह से, ये सपोज फ्लाइट है और यह अभी रनवे पर दौड़ रहा है, ये इसके व्हील्स हैं सपोज, और पायलट अभी इसको सीधा इधर दौड़ा रहा है। तो आप समझ सकते हो कि जब रनवे पर वो दौड़ेगा तो मान लो इधर एक बिल्डिंग है, सपोज इस वाई एक्सिस को एक बिल्डिंग मान लो, तो सिर्फ इसी के रेस्पेक्ट में इसका पोजीशन चेंज होगा। जमीन के रेस्पेक्ट में, <coughs> सॉरी, जमीन के रेस्पेक्ट में तो उसका पोजीशन चेंज हो नहीं रहा है, क्योंकि वो जमीन पर ही दौड़ रहा है। चूंकि वो जमीन पर ही दौड़ रहा है तो वो लैंड के रेस्पेक्ट में उसका पोजीशन तो चेंज हो नहीं रहा है। और यहां पर वो चूंकि एक और साइड है, मान लो इधर या पीछे साइड है, उसके रेस्पेक्ट में भी अपने पोजीशन को चेंज नहीं कर रहा है। जब कोई चीज सीधा जा रहा है तो ना तो नीचे से ना तो साइड से अपने पोजीशन चेंज कर रहा है, केवल एक साइड के, मतलब यहां पर मैं बोलूं तो केवल इसके सापेक्ष अपने पोजीशन को चेंज कर रहा है। तो अभी ये वन डायमेंशन मोशन कर रहा है। दैट मीन्स अभी इसके पोजीशन को, इसके मोशन को हम वन डायमेंशन कह देंगे, जबकि फ्लाइट थ्री डायमेंशन बॉडी है। कई बार मैंने बच्चों को क्लास में ये कहते हुए सुना है, या मैंने तो यहाँ तक सुना है कि किसी टीचर ने उसको पढ़ा दिया, या कई बार बुक से पढ़ के स्टूडेंट अपने से सोच लिया, क्या सोच लिया कि एक विमी पिंड जो गति करता है वो एक विमी गति कहलाता है। भैया ऐसा नहीं है, थ्री डायमेंशन बॉडी भी वन डायमेंशन मोशन कर सकता है। यहाँ पर फ्लाइट प्लेन तो थ्री डायमेंशन है, प्लेन का हाइट भी है, लेंथ भी, तो खुद बॉडी के डायमेंशन से यहाँ मतलब नहीं है, उसके साथ आप कंफ्यूज मत होना। पिंड चाहे कितना भी डायमेंशन का हो, वो कोई भी गति कर सकता है, वन भी कर सकता है, टू भी। यहीं पर एग्जांपल में आपको क्लियर हो जाएगा। अब पायलट ने क्या किया, अब उसने अपने फ्लाइट को जमीन से थोड़ा ऊपर उठाया, ये अब ऐसा जाने लगा उसका फ्लाइट। आपने देखा होगा या फ्लाइट में आप बैठे होंगे तो आपने ये चीज़ देखा होगा। अब वो क्या करता है, वो धीरे से ऊपर उठाता है अपने फ्लाइट को, डायरेक्शन वही रहता है लेकिन वो ऊपर उठाता है। अब देखो ये जो फ्लाइट आप अब देख रहे हो यहाँ पर, यह फ्लाइट अब टू डायमेंशन मोशन करने लगा। क्यों टू डायमेंशन करने लगा? क्योंकि अब इसका एक्स अक्ष के रेस्पेक्ट में और वाई अक्ष के रेस्पेक्ट में, दोनों के रेस्पेक्ट में पोजीशन बदल रहा है। देखो एक्स अक्ष के रेस्पेक्ट में ही पोजीशन चेंज हो रहा है और वाई अक्ष दोनों के रेस्पेक्ट में पोजीशन चेंज हो रहा है। अब इसका मोशन क्या हो गया, टू डायमेंशन हो गया। यहां पर इसका मोशन है टू डायमेंशन। जब रनवे पर दौड़ रहा था तो वन डायमेंशन था, जैसे उसने जैसे उसने टेक ऑफ किया, ऊपर उठा, तो वो क्या टू डायमेंशन हो गया। अब पायलट सपोज अपने फ्लाइट को अब वो इस डायरेक्शन पर मोड़ रहा है, सपोज उसको इधर जाना है तो इधर मोड़ दिया वो, ऊपर जाने के बाद वो फिर अपने डायरेक्शन को डिसाइड कर, करता है, जिस एयरपोर्ट की तरफ, जिस शहर के तरफ जाना होता है उधर करता है। तो मान लो अब वो उधर जाने लगा, तो इस कंडीशन में अब इसका मोशन क्या हो जाएगा, थ्री डायमेंशन हो जाएगा, क्योंकि अब यहाँ पर ये अपने तीनों एक्सिस पर चेंजेस ला रहा है। वह जमीन से भी ऊपर जा रहा है, वह जहां से उड़ान भरा था वहां से भी दूर जा रहा है, और ऊपर में तीसरे डायरेक्शन में अपनी गति की दिशा को बदल रहा है, तो थ्री डायमेंशन मोशन। ठीक है, तो यहां से ये बात क्लियर हो जाता है आपको कि कोई भी ऑब्जेक्ट वन, टू और थ्री डायमेंशन में मोशन कब कहलाता है। एक बार मैं रिपीट करता हूं, ध्यान से सुनना। यदि कोई पिंड केवल एक अक्ष के सापेक्ष अपनी स्थिति में परिवर्तन करे तो वह वन डायमेंशन मोशन कहलाता है। जब वह दो अक्षों के सापेक्ष अपने पोजीशन में चेंज करता है तो टू डायमेंशन मोशन कहलाता है, और जब तीनों अक्षों के सापेक्ष अपने पोजीशन को चेंज करता है तो थ्री डायमेंशन मोशन कहलाता है। ये फ्लाइट का एग्जाम्पल इसका सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है। तो मैं समझता हूं आपको समझ में आ गया होगा। कोई प्रॉब्लम किसी को यहां तक? चलिए चलें तो हम नेक्स्ट कॉन्सेप्ट पर चलें, और अगला हमारा कॉन्सेप्ट है दूरी और विस्थापन। वास्तव में ये कुछ ऐसे टॉपिक हैं इस चैप्टर के जिससे आपको पूरा बेस क्लियर होगा और यहीं से आपको पता चलेगा। यहां पर मैं इसको कंपेरेटिवली पढ़ा रहा हूं दो पार्ट में। एक साइड मैंने दूरी लिखा हुआ है और दूसरे साइड मैंने विस्थापन किया हुआ है। ठीक है, वैसे देखो आप लोग को मालूम है कि हम अपने बेसिक फाउंडेशन के क्लास में ही आईआईटी jee और neet के लेवल को लेकर पढ़ाई करा रहे हैं। मैं शुरू से आप लोग को एक बात बोल रहा हूँ कि हमारे लेक्चर का स्टैंडर्ड हम बिगिनिंग से आईआईटी jee और neet को ध्यान में रख के करा रहे हैं, इसलिए हम पढ़ाई आपको बहुत डेप्थ में जाके करा रहे हैं। हर चैप्टर के बाद आपको न्यूमेरिकल्स प्रॉब्लम करा रहे हैं और उसके बाद हम आपको मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन की भी प्रैक्टिस करा रहे हैं। दैट मीन्स हमारा शुरू से फोकस है कि सभी स्टूडेंट्स शुरू से कॉम्पिटिटिव पैटर्न पर पढ़ाई करें ताकि बाद में उनको प्रॉब्लम ना हो। बाकी आप लोग को ध्यान देना है, आप लोग को ध्यान से पढ़ाई करना है। ठीक है, तो पूरा पूरा आप लोग के मेहनत पर डिपेंड करता है। मैं तो पूरी कोशिश कर रहा हूँ कि आपको बेसिक लेवल से ही मैं इतना पढ़ा दूँ कि आपको फ्यूचर में कोई प्रॉब्लम ना हो। चलिए, दूरी और विस्थापन। दूरी और विस्थापन क्या है, नाइन्थ क्लास में भी आप लोग एक बार पढ़े रहते हो। देखो इलेवंथ क्लास का सिलेबस नाइन्थ क्लास का सिलेबस को कोरिलेट करता है, लेकिन नाइन्थ क्लास में आप उसको बहुत ही सरल रूप में बहुत सुपरफिशियल पढ़े रहते हो क्लास के स्टैंडर्ड के हिसाब से। अब आपको ट्वेल्थ सॉरी इलेवंथ क्लास में उसको थोड़ा सा डेप्थ में पढ़ना है, तो थोड़ा सा ध्यान देके समझिए। दूरी क्या है, विस्थापन क्या है। हमको मालूम है कि कोई भी पिंड जब गतिशील होता है, अभी मैंने आपको बार बार बताया कि जब कोई पिंड गति अवस्था में आता है या गतिशील होता है तो वह अपने स्थिति में परिवर्तन करता है। स्थिति में परिवर्तन करेगा तभी वो गति कहलाएगा। तो सपोज यहाँ पर हम एक दो पोजीशन कंसीडर करते हैं। सपोज हमने यहाँ पर एक पोजीशन लिया ए, ए एक पोजीशन है, यहाँ पर कोई ऑब्जेक्ट है, सपोज है कोई कार खड़ी है और इसको हमने इस तरह से कोई रोड है यहाँ गति करते हुए हम यहाँ पर पहुंचा दिए बी। इस प्रकार से यह गति करते हुए बी पर पहुंचा। ए पोजीशन से उसने अब अपना पोजीशन स्टार्ट किया, बी में पहुंचा। एक चीज ध्यान में रखना, हमेशा हम इनिशियल पोजीशन को मतलब प्रारंभिक स्थिति को हम एक्स नाट से प्रदर्शित करते हैं। एक्स नाट मतलब प्रारंभिक स्थिति, और अंतिम स्थिति को हम एक्स टी से प्रदर्शित करते हैं। टी मतलब टी समय पश्चात स्थिति। प्रारंभिक स्थिति जहां से उसने गति स्टार्ट किया उसको हम एक्स नाट कहते हैं, ठीक है। और जहां पर बी पोजीशन है उसको हमने टी कहा, टी समय पश्चात उसकी स्थिति है। तो ये गति करते हुए यहां पर पहुंचा। मैं दूरी को यहां पर कैपिटल डी से रिप्रेजेंट कर रहा हूं, ध्यान रखना दूरी को मैं कैपिटल डी से रिप्रेजेंट करूंगा क्योंकि आगे की चीजों को मैं संकेतों पर लिखूंगा, और विस्थापन को मैं सपोज स्मॉल डी से प्रदर्शित करूंगा, ठीक है। तो यहां पर आप थोड़ा सा संकेतों को ध्यान देना कि दूरी को मैंने कैपिटल डी लिया है और विस्थापन को मैंने स्मॉल डी लिया हुआ है। तो यहां पर जब पिंड ए से गति प्रारंभ करके बी पर पहुंचता है तो वास्तव में दूरी का क्या मतलब होता है, किसी गतिशील पिंड द्वारा तय की गई पथ की लंबाई। पथ मतलब रास्ता, पथ माने रास्ता, पाथ। तो पथ की लंबाई एक शब्द में हम कहें तो दूरी का मतलब होता है पथ की लंबाई। ये दूरी का मतलब होता है पथ की लंबाई। ये जो पूरा रास्ता है इसकी लंबाई को आप मेजर करोगे तो वो क्या कहलाएगा, दूरी कहलाएगा। बट विस्थापन का मतलब क्या होता है, विस्थापन का यहां पर मतलब है ये, ये इसका विस्थापन है। यहां पर आप देख रहे हो कि ए से बी का बीच का यह न्यूनतम दूरी है। तो विस्थापन का मतलब होता है न्यूनतम दूरी, दो बिंदुओं के बीच की न्यूनतम दूरी। यदि कोई पिंड गति प्रारंभ करे तो उसकी प्रारंभिक स्थिति और अंतिम स्थिति के बीच की जो न्यूनतम दूरी होगी उसे हम विस्थापन कहते हैं। तो विस्थापन का मतलब होता है minimum distance between two position of the object. किसी भी गतिशील पिंड के दो पोजीशन के बीच के न्यूनतम दूरी को हम विस्थापन कहते हैं। तो यहां सब बात स्पष्ट हो जाता है कि यहां पर एक निश्चित दिशा होता है, इसमें कोई दिशा नहीं। देखो पिंड इधर जा रहा है, इधर जा रहा है, जैसे जैसे मान लो आप अपने घर से स्कूल जाते हो तो जैसे जैसे रास्ता मुड़ा रहता है, रोड जैसे जैसे मुड़े रहता है, वैसे आप मुड़ते हुए जाते हो। या कहीं भी हम रोड से यात्रा करते हैं तो रोड के टर्निंग के हिसाब से चलते हैं। लेकिन एक पायलट फ्लाइट को जब उड़ाता है तो वो इनिशियल से फाइनल पोजीशन में टेक ऑफ और लैंड करने के टाइम को आप हटा दो तो उसके बाद सीधा स्ट्रेट ले जाता है। इसीलिए एयर डिस्टेंस कम होता है। इसीलिए जब हम फ्लाइट से ट्रेवल करते हैं तो डिस्टेंस बहुत कम होता है। दो कारण से हम जल्दी पहुंचते हैं अपने डेस्टिनेशन पर। एक तो फ्लाइट की स्पीड भी ज़्यादा ज़्यादा होती है और उसको कम से कम दूरी तय करना पड़ता है, क्योंकि वो स्ट्रेट, उसको ऊपर में ऐसा मुड़ना नहीं है कि मोड़ जिधर रास्ता जिधर मुड़ा है भाई उधर हमको मुड़ना है, लेकिन ऐसा पोजीशन उसके साथ में नहीं होता। ठीक है, तो ये होता है। तो यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं, वैसे मैंने अगला चार्ट आपको पूरा दूरी और विस्थापन पर मैंने ये चार्ट दे दिया है, अभी इसके एक एक पॉइंट पर डिस्कस करूंगा, तो ये तो मैं आपको समझाऊंगा, लेकिन उसके पहले मैं यहाँ पर थोड़ा सा उसको आपको प्रैक्टिकल अप्रोच के साथ में पढ़ा रहा हूँ। ठीक है, तो यहाँ से बात एकदम से क्लियर है कि यह एक अदिश राशि है। अदिश राशि मतलब इसकी कोई दिशा नहीं होती, दूरी की कोई दिशा नहीं होती, और विस्थापन क्या है, एक सदिश राशि है। यह एक सदिश राशि है। बाकी नेक्स्ट स्लाइड में मैं आपको सिस्टमेटिक डिफरेंस भी बता दूंगा, लेकिन इसको समझाना पहले जरूरी है आपको। माध्य वेग क्या है निशांत, अभी बताऊंगा ना <laughs> अभी सब बताऊंगा ना, सब चीज बताऊंगा, पेशेंस रखो। अभी तो जस्ट स्टार्ट हुआ है भाई, आज तो इंट्रोडक्शन क्लास है, अभी तो सब कुछ बताना है आप लोग को, है ना। चलिए, तो यह एक अदिश राशि है और यह क्या है, एक सदिश राशि है। तीसरा इंपॉर्टेंट बात यह है कि दूरी का जो मान है, दूरी का जो मान है, यह दूरी हमेशा ग्रेटर देन जीरो या कम से कम ग्रेटर देन जीरो होगा। दूरी कभी भी less than or equal to zero नहीं हो सकता। ये काट दिया मैं ऐसा, मतलब क्या हुआ इसका, दूरी का मान हमेशा शून्य से बड़ा होगा। शून्य से बड़ा होगा कहने का मतलब वो हमेशा पॉजिटिव होगा, दूरी कभी ऋणात्मक नहीं हो सकता और शून्य भी नहीं हो सकता, क्योंकि दूरी शून्य होगा मतलब पिंड स्थिर है, अपने जगह पर है, जहां है वहीं है। तो इसका मान हमेशा क्या होता है, शून्य से बड़ा होता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है इसका। लेकिन विस्थापन के साथ भाई ऐसा नहीं है, विस्थापन शून्य से बड़ा भी हो सकता है, विस्थापन शून्य के बराबर भी हो सकता है, और विस्थापन शून्य से छोटा भी हो सकता है, मतलब निगेटिव हो सकता है।
यह निगेटिव भी हो सकता है। इस तरह से आप समझ सकते हो कि दूरी, सॉरी, विस्थापन धनात्मक भी हो सकता है, विस्थापन शून्य के बराबर भी हो सकता है और विस्थापन निगेटिव मतलब ऋणात्मक भी हो सकता है। आप भले हिंदी मीडियम स्टूडेंट हो लेकिन इंग्लिश टर्मिनोलॉजी को ध्यान रखना, ठीक है, नहीं उसके बिना आपका फ्यूचर में काम नहीं चलेगा। अब हम इसका एग्जाम्पल देखते हैं कि सदिश मतलब ये धनात्मक कब होता है। तो धनात्मक तो सीधी सी बात है, ये देखो ये धनात्मक विस्थापन है। हम यहाँ पर उदाहरण देते हैं किसका, शून्य का, जीरो डिस्प्लेसमेंट। जीरो डिस्प्लेसमेंट के कई एग्जाम्पल हैं। देखो फॉर एग्जाम्पल मान लो कोई पिंड इस प्रकार से त्रिभुजाकार पथ पर गति किया, जीरो डिस्प्लेसमेंट का हम आपको एग्जाम्पल दे रहे हैं। ये पिंड सपोज यहां से ए पोजीशन से गति किया और ए पोजीशन से गति करके बी पर आ गया और बी से गति करके सी पर आ गया और सी से ये फिर ए पर आ गया, तो यहाँ पर इसका डिस्प्लेसमेंट जीरो हो जाएगा। क्योंकि कोई भी पिंड, कोई भी पिंड जब अपने प्रारंभिक स्थिति को रिपीट कर देता है, मतलब जहां से उसने दूरी प्रारंभ किया था वहीं पर पहुंच जाता है, तो उसका विस्थापन शून्य हो जाता है। लेकिन यहाँ पर दूरी शून्य नहीं होगा, दूरी तो इसके परिमाप के बराबर होगा। यदि इसी पर हम दूरी की बात करें तो इसका दूरी कितना हो जाएगा, A B plus B C plus C A, ये इसका दूरी होगा, लेकिन विस्थापन क्या होगा, शून्य होगा। तो ये डिफरेंस है दूरी और विस्थापन में। एक एग्जांपल मैं आपको और दे देता हूं। सपोज कोई पिंड वृत्ताकार पथ पर गतिशील है, सपोज कोई पिंड वृत्तीय पथ पर गतिशील है, ये अब वृत्ताकार पथ पर गतिशील कोई पिंड मान लो यहां से गति स्टार्ट करता है ए से, और ए से गति करते करते ये पुनः यहां पर आ जाता है वापस, तो यहां पर भी डिस्प्लेसमेंट क्या होगा, जीरो होगा, ये शून्य होगा। लेकिन इस केस में इसका जो दूरी है वह टू पाई आर के बराबर होगा। यदि इसकी त्रिज्या आर है तो इसका दूरी टू पाई आर होगा। क्यों? क्योंकि इसने यहाँ से गति प्रारंभ किया और यहाँ से गति प्रारंभ करके जब यहाँ पहुंचा तो वह वृत्त की परिधि के बराबर दूरी तय करेगा। तो ये सब एग्जाम्पल, एक चीज आप ध्यान में रखना, जब तक फिजिक्स में एक कॉमन प्रॉब्लम क्या है मालूम है, अभी तो आप लोग टेंथ क्लास के बाद इलेवंथ क्लास में फिजिक्स पढ़ना आपने स्टार्ट किया है। जब आप इलेवन ट्वेल्थ का फिजिक्स पढ़ लोगे या पढ़ने के दौरान या दोनों क्लास का सिलेबस कंप्लीट करने के बाद आप आईआईटी neet वगैरह का तैयारी में लगोगे, तो आपका सबसे कॉमन प्रॉब्लम रहेगा सर न्यूमेरिकल्स नहीं बनते। अभी तक हमको फिजिक्स में सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम बताने वाला जो बात रहा है, बच्चों से जो बात हमको सुनने को मिला, वो सर न्यूमेरिकल्स नहीं बनते, सर न्यूमेरिकल्स समझ में नहीं आता। ये सुनते सुनते हमारा पूरा टाइम बीत रहा है एज ए फिजिक्स टीचर।
तो मैं हमेशा से सोचता हूँ कि भाई न्यूमेरिकल्स आपसे क्यों नहीं बनते हैं। न्यूमेरिकल्स नहीं बनने के सिर्फ दो वजह है, ओनली टू रीजन, और कोई तीसरा कारण नहीं। पहला ये कि आपको चैप्टर का कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है। अब जब आपको चैप्टर का कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है तो आप क्वेश्चन का स्टेटमेंट कैसे समझोगे? भाई कोई कथन दिया रहेगा, क्योंकि मालूम है कि फिजिक्स के न्यूमेरिकल में आपको सिचुएशन दिया रहता है, एक व्यक्ति ऐसा किया, इतना किलोमीटर चला, ऐसा किया, वो किया, ये किया, एक, एक स्टोरी दिया रहता है आपको। और आप जब कथन को पढ़ोगे तो कथन को पढ़ के आपको समझ ही नहीं आ रहा है कि वो बोल क्या रहा है, तो काम खत्म वहां। तो पहला प्रॉब्लम है वो है कथन समझ में नहीं आना, जिसका वजह है कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है। दूसरा कारण क्या है कि हमको फार्मूला नहीं पता है, हमको कैलकुलेशन, मतलब कैलकुलेशन नहीं बनता, दैट मीन्स हमारा बेसिक मैथमेटिक्स पुअर है। हमको इंटीग्रेशन नहीं आता, हमको डिफरेंशिएशन नहीं आता, हमको वेक्टर नहीं आता, तो बेसिक मैथमेटिकल कॉन्सेप्ट पुअर है, ये भी इसका एक बड़ा वजह होता है। ओके, तीसरा काम तो सिंप्लीफिकेशन है, वो भी नहीं आया तो फिर तो बनेगा कैसे। तो यहां पर ध्यान देना, जब इस तरह का क्लास चलता है जिसको हम बेसिक फाउंडेशन क्लास कहते हैं, इलेवेंथ क्लास का बेसिक क्लास है ये, यहाँ कॉन्सेप्ट पर बात किया जाता है, कॉन्सेप्ट पर डीपली डिस्कस किया जाता है, तो उन चीज़ों को बहुत ही ध्यान से आप छोटी-छोटी बातों पर मैं डिस्कस कर रहा हूँ, उनको ध्यान से समझो। ये होते बहुत सरल हैं, बट ये क्लियर ना हो तो आगे बड़ा प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं। ओके, तो मैंने आपको यहाँ पर बताया ये दो एग्जाम्पल वो शून्य विस्थापन का एग्जाम्पल है। अब हम देखते हैं निगेटिव डिस्प्लेसमेंट। अब निगेटिव डिस्प्लेसमेंट में भी बहुत से स्टूडेंट को प्रॉब्लम रहता है कि सर डिस्प्लेसमेंट निगेटिव कैसे होता होगा, न्यूमेरिकल में बहुत जरूरत पड़ता है निगेटिव डिस्प्लेसमेंट का। तो यहाँ पर मैं एक सिचुएशन क्रिएट कर रहा हूँ। सपोज ये कोई टावर है, यहाँ पर ये हमने एक टावर बना दिया सपोज, और इस टावर से मैंने सपोज एक बॉल को ऊपर थ्रो किया। सपोज यहाँ पर कोई एक बॉल है, इस बॉल को मैंने ऊपर थ्रो किया, टावर में मैं खड़ा हूं, टावर से बॉल को ऊपर थ्रो कर दिया। सपोज यहाँ पर ये टावर का जो ऊंचाई है ये सपोज टेन मीटर है, टेन मीटर ऊंचा टावर है, और टेन मीटर ऊंचे टावर से मैंने एक बॉल को ऊपर फेंक दिया। अब ये बॉल टावर से सपोज फाइव मीटर ऊपर गया, पाँच मीटर ऊपर गया, पाँच मीटर ऊपर जाने के बाद ये बॉल रेस्ट हो गया और दोबारा वो जब गिरा तो अब वो जमीन पर गिरा, अब वो जमीन पर गिरा।
अब यहां पर मैं बोलूं कि इसका विस्थापन कितना है, तो इसका विस्थापन कितना हो जाएगा, ध्यान से समझना, ये न्यूमेरिकल में इसी तरह का प्रॉब्लम आएगा आपको। विस्थापन कितना होगा, यहां से पांच ऊपर गया और फिर पांच नीचे आया, तो जब ये अपने प्रारंभिक स्थिति के पास, मतलब प्रारंभिक स्थिति को रिपीट किया, जैसे मैं अपने हाथ से फेंका और बाल ऊपर जाके जैसे मेरे हाथ के पास आया तो विस्थापन शून्य हो गया। लेकिन अब बाल यहाँ पर रुका नहीं, सपोज मैं बाल को कैच करना चाहता था, मैं कैच नहीं कर पाया, तो बाल फिर नीचे जाने लगा। तो अब ये अपोजिट डायरेक्शन में जाने लगा और अपोजिट डायरेक्शन में टेन मीटर नीचे गया, अपोजिट डायरेक्शन में ये टेन मीटर नीचे गया, मतलब उसने अपने डायरेक्शन को चेंज कर दिया। तो यहां पर इसका डिस्प्लेसमेंट माइनस टेन मीटर होगा, माइनस टेन मीटर होगा। लेकिन यहीं पर कोई हमको यदि दूरी पूछ दे कि भाई दूरी कितना होगा बता दो, ये दूरी को मैं कैपिटल डी से रिप्रेजेंट कर रहा हूं, ध्यान रखना। तो यदि हम कोई बोले हमको कि दूरी बता दो, तो दूरी बताने में हम क्या करेंगे, देखो यहां से यहां गया पांच मीटर गया, फिर यहां से यहां आया पांच मीटर, पांच पांच दस सब जुड़ेंगे, और फिर नीचे भी दस मीटर आया तो कितना हो जाएगा ये ट्वेंटी मीटर हो जाएगा। बीस मीटर का दूरी तय किया और माइनस टेन मीटर का उसने डिस्प्लेसमेंट किया। मैं समझता हूं कि दूरी और विस्थापन आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो जब तक आपको दूरी और विस्थापन का कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होगा, क्या पढ़ेंगे आगे अपन, है ना, आगे क्या पढ़ेंगे। तो बहुत आराम से देखो, मैं बहुत आराम से आपको एक एक चीज को समझा रहा हूं, कोई हड़बड़ी नहीं है और किसी तरह का आपको डाउट नहीं रहना चाहिए, आराम से पढ़ो, कोई डाउट है तो मुझसे पूछो। तो ये मैं दूरी और विस्थापन का कंप्लीट कॉन्सेप्ट आपको क्लियर कर दिया। अब इसके बाद हमको इसके डिफरेंस पर एक बार और सिस्टमेटिक डिस्कस करना है। आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। दूरी और विस्थापन का अंतर, इस पॉइंट्स को एक बार आप रीड करो। सभी पॉइंट्स मैंने आपको क्लियर कर दिया है, लेकिन मैं आपको एक बार अगेन उसको पढ़ाता हूं। देखो, पहला, यह दिए गए समय अंतराल में वस्तु के स्थिति, स्थिति निर्देशांकों के अंतर के तुल्य होता है विस्थापन। हमने लेफ्ट, लेफ्ट साइड में विस्थापन लिखा है ना, यहाँ पर पहले मैं लेफ्ट में दूरी लिखा था, उतना खराब समझ सकते हो। और दूरी क्या है, दिए गए समय अंतराल में वस्तु द्वारा तय किए गए पथ की लंबाई, ठीक है। ये यह एक सदिश राशि है, विस्थापन एक सदिश राशि है और दूरी एक अदिश राशि है। ये सब मैं समझाया हूं, लेकिन सिस्टमेटिक मैं भी उसको चार्ट फॉर्म में भी आपको दे रहा हूं। बिल्कुल बिहार बोर्ड का इलेवेंथ होगा, यूपी बोर्ड, सभी बोर्ड का इलेवेंथ क्लास होगा।
आपका सभी बोर्ड का इलेवेंथ क्लास होगा, हंड्रेड परसेंट सिलेबस हम आपको कवर कराएंगे, चाहे आप जो भी बोर्ड के स्टूडेंट रहो, ठीक है। विस्थापन जो है धनात्मक, ऋणात्मक या शून्य हो सकता है। दूरी सदैव धनात्मक होता है। देखो ये बात अभी मैंने आपको एक्सप्लेन किया कि दूरी सदैव क्या होता है, धनात्मक होता है। सदिश राशि, अदिश राशि, धनात्मक, ऋणात्मक या शून्य, दूरी सदैव धनात्मक। विस्थापन वस्तु के पथ की आकृति पर निर्भर नहीं करता, बल्कि पथ की प्रारंभिक और अंतिम स्थिति पर निर्भर करता है। मतलब ये सिर्फ प्रारंभिक स्थिति और अंतिम स्थिति पर निर्भर करता है, जबकि दूरी जो है, दूरी वस्तु की पथ की आकृति पर निर्भर करता है, पथ की आकृति पर निर्भर करता है कि पथ कितना बड़ा है, ठीक है। आईआईटी कैसे निकालें बताऊंगा लता, बताऊंगा मैं, उसके लिए एक अलग से क्लास लूंगा, आईआईटी कैसे निकालें। इसका परिमाण दूरी के बराबर या उससे छोटा होता है। इसका जो परिमाण है वह दूरी के बराबर या उससे छोटा होता है। एक पॉइंट यहां पर मुझे और आपको एक्सप्लेन करना था कि इसका जो मान है विस्थापन, यहां पर मैं लिख देता हूं कहीं पर भी, विस्थापन का जो मान है वो हमेशा छोटा या बराबर होता है किससे, दूरी से। विस्थापन हमेशा दूरी से छोटा होगा या कम से कम उसके बराबर हो सकता है, वह कभी उससे अधिक नहीं हो सकता। ये मैंने यहाँ पर पॉइंट में लिख दिया है, तो ये ध्यान में रखना। यह विस्थापन के परिमाण के बराबर या उससे अधिक होता है। कौन, दूरी। तो ये पॉइंट्स का आप स्क्रीनशॉट ले लो, ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट हमारा टॉपिक जो अब आज हम स्टार्ट करने वाले हैं वो हमारा टॉपिक है एक छोटा सा क्वेश्चन। यदि वस्तु सात मीटर त्रिज्या वाले अर्धवृत्ताकार पथ में गति करता है तो वस्तु द्वारा चली गई दूरी तथा विस्थापन ज्ञात कीजिए। इससे पहले वाले क्लास में मैं आप लोगों को दूरी और विस्थापन, ठीक है, दूरी और विस्थापन पर डिस्कस किया था। एक मिनट है, एक मिनट वेट करना। अब आवाज आ रही है? आवाज आ रही है अब? चलिए देखिए, ये क्वेश्चन रीड करिए और आंसर दीजिए। यदि वस्तु सात मीटर त्रिज्या वाले अर्धवृत्ताकार पथ में गति करता है तो वस्तु द्वारा चली गई दूरी तथा विस्थापन ज्ञात कीजिए। इसके द्वारा चली गई दूरी और विस्थापन ज्ञात कीजिए। चलिए इसको सॉल्व करिए आप। दूरी और विस्थापन आपको बताना है। प्रीवियस क्लास में हमने दूरी और विस्थापन का कॉन्सेप्ट क्लियर कर दिया था। अब यहां पर आप दूरी और विस्थापन बताओ।
बिल्कुल आईआईटी का प्रिपरेशन आपको करना है तो आईआईटी का बेस तो जीरो से स्टार्ट होगा ना। <laughs> सीधा आईआईटी का तैयारी नहीं करते, आईआईटी के प्रिपरेशन के लिए पहले फाउंडेशन तैयार करना पड़ता है। ये क्लास वही है। क्वेश्चन में देखो, क्वेश्चन में यूनिट मीटर में दिया हुआ है सेवन मीटर त्रिज्या, इसका रेडियस है सेवन मीटर, यहां से यहां तक इसका रेडियस सेवन मीटर है। Pooja distance 22 centimetre and displacement, देखो हमको निकालना है दूरी। सबसे पहले दूरी तो मैं क्या बोला था, ये सपोज ये ऑब्जेक्ट ए से स्टार्ट करता है और बी तक ये पहुंचता है, तो ये इसके द्वारा चले चली गई पथ की जो लंबाई है वो दूरी कहलाएगा। तो यहाँ पर जब आप दूरी निकालोगे तो दूरी बराबर क्या हो जाएगा, चूंकि अर्धवृत्त है तो परिधि का आधा, तो परिधि होता है टू पाई आर, तो कितना हो जाएगा इसका परिधि का आधा, मतलब two pi r upon two that equal ये हो जाएगा pi into r, pi into r होगा। आसानी से सॉल्व हो करके रेडियस को सेवन मीटर दिया हुआ है, तो पाई का वैल्यू रखो ट्वेंटी टू बाई सेवन और into seven that equal twenty two metre. ये इसके द्वारा चली गई दूरी। बहुत आसान क्वेश्चन है ना, ये कोई ऐसा डिफिकल्ट क्वेश्चन थोड़ी है। ये क्वेश्चन तो सिर्फ दूरी और विस्थापन के कंसेप्ट को क्लियर करने के लिए है, ठीक है। अब यदि हम निकालें विस्थापन, यदि हम यहाँ पर विस्थापन निकालें तो विस्थापन यहाँ से देखो ये विस्थापन होगा, यहाँ से यहाँ तक जो डायरेक्ट डिस्टेंस है, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस, मतलब दो स्थिति के बीच का न्यूनतम दूरी विस्थापन कहलाता है। तो यहाँ पर देखो ये इसका विस्थापन होगा, तो इसके विस्थापन होने पर ये इसके व्यास के बराबर होगा, तो विस्थापन कितना हो जाएगा टू आर, तो ये हो जाएगा टू इंटू आर का वैल्यू कितना दिया हुआ है सेवन, तो ये सेवन that means fourteen metre, ये इसका आंसर होगा। तो बहुत आसान क्वेश्चन है ये, यहाँ से आपको क्लियर हो जाता है कि दूरी कैसे निकालते हैं, विस्थापन कैसे निकालते हैं। और मैंने इसके पहले वाले क्लास में कंप्लीट आपको दूरी और विस्थापन का कॉन्सेप्ट एक्सप्लेन किया था, ठीक है। तो यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। चलिए अब आज हम न्यू कॉन्सेप्ट पर चलते हैं, वो है चाल और वेग। जिस तरह से हमने दूरी और विस्थापन पर डिस्कस किया, उसी प्रकार से आज हम डिस्कस करेंगे चाल और वेग पर। तो ये दोनों में अंतर उतना ही है जितना दूरी और विस्थापन में है। जो संबंध दूरी का विस्थापन के साथ है, उसी तरह का संबंध वेग और चाल के साथ में। देखो एक्चुअल में चाल बराबर क्या होता है, <clears throat> चाल का जो फार्मूला होता है वो है चाल बराबर दूरी बटे समय। आप बचपन से पढ़ते आ रहे हो कि दूरी बटे समय क्या कहलाता है, चाल कहलाता है। मतलब किसी निश्चित समय में चली गई दूरी जितना वो दूरी तय करता है और जितने समय में तय करता है, यदि हम उसको उसमें भाग दे देते हैं तब हमको उसका क्या मिल जाता है, चाल मिल जाता है। और इसका यूनिट हो जाएगा मीटर सेकंड इनवर्स, ये होता है। तो दूरी बटे समय चाल कहलाता है। अब यहां से आप समझ सकते हैं कि यह एक अदिश राशि है, माने वास्तव में चाल में दिशा निर्धारित नहीं होता। अदिश राशि क्यों है? क्योंकि दूरी बटे समय है। तो इस तरह से चाल, जब भी चाल का चाल बोला जाएगा, किसी पिंड का चाल इतना किलोमीटर प्रति घंटा है, मीटर प्रति सेकंड है, तो समझ जाना उसमें दिशा निर्धारित नहीं है, वो किसी भी दिशा में गति कर रहा है। ओके, लेकिन जब हम किसकी बात करें, वेग की बात करें, तो वेग ऐसा नहीं होता। वेग बराबर क्या होता है, विस्थापन बटे समय होता है। वेग बराबर विस्थापन बटे समय, वेग बराबर विस्थापन बटे समय। मतलब किसी भी पिंड में एक निश्चित दूरी पर, एक निश्चित दिशा पर चली गई दूरी बटे समय, या स्थिति परिवर्तन की दर भी कहते हैं हम इसको, हम वेग कहते हैं। अब देखो यहाँ पर वेग निकालने के डिफरेंट डिफरेंट फॉर्म में डिफरेंट डिफरेंट फार्मूला है। इसका तो एक ही फार्मूला है, लेकिन इसके कई फार्मूले हैं और ये फार्मूला आपको बहुत ध्यान से समझना है। सबसे पहले सामान्य रूप से हम v बराबर s अपान टी लिख सकते हैं, जहां पर s विस्थापन है। सामान्य रूप से संकेतों के रूप में वेग बराबर s अपान टी लिख सकते हैं। इसके बाद हम इसको क्या लिख सकते हैं, देखो दूसरा v इक्वल टू, यदि हम इसको वेक्टर फॉर्म में लिखें, यदि हम इसको सदिश के रूप में लिखें, तो विस्थापन को हम कैसे लिखेंगे, फाइनल पोजीशन, जिसको हम लिखेंगे एक्स टी। ये संकेतों को समझते जाना स्टार्टिंग से, बिल्कुल बेसिक लेवल से संकेत को समझते जाना, अदरवाइज बाद में आपको प्रॉब्लम होगा। एक्स टी का मतलब क्या होता है, टी समय पर किसी पिंड की स्थिति। एक्स टी का मतलब होता है टी समय पर किसी पिंड की स्थिति, और टी समय पर स्थिति मतलब क्या होगा, वो फाइनल पोजीशन होगा। टी समय पर पोजीशन को हम क्या कहेंगे, फाइनल पोजीशन कहेंगे। और minus x naught, x naught का मतलब होता है इनिशियल पोजीशन, मतलब प्रारंभिक स्थिति। तो अंतिम स्थिति और प्रारंभिक स्थिति का जो अंतर होगा, फाइनल पोजीशन और इनिशियल पोजीशन का जो डिफरेंस होगा वो विस्थापन कहलाएगा, और बटे समय। तो हम इस तरह से भी लिख सकते हैं वेग को, इस फार्मूला के रूप में भी लिख सकते हैं। तीसरा, यदि हम वेग को कैलकुलस के फॉर्म में लिखना चाहें तो v equal to D S upon D T. D S upon D T कहने का मतलब क्या हुआ, यदि विस्थापन का समय के साथ अवकलन किया जाए, यदि विस्थापन का समय के सापेक्ष अवकलन किया जाए तब भी वेग ज्ञात होता है। ठीक है, विस्थापन का समय के सापेक्ष अवकलन किया जाए तब भी वेग ज्ञात होता है। जैसे यहाँ पर मैं एक छोटा सा आपको एग्जाम्पल, इससे रिलेवेंट एक एग्जाम्पल मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ। ये बॉक्स में छोटा सा एग्जाम्पल देखो किस तरह से।
मान लो कहीं पर आपको दिया होगा कि किसी पिंड का विस्थापन s equal to suppose two t plus five है, टू टी प्लस फाइव है। एक काम करता हूँ, यहाँ कंजस्टेड हो जाएगा, मैं इसको नेक्स्ट स्लाइड में ही आपको समझा देता हूँ। देखो यदि आपको वेग निकालना हो तो किस तरह से, इसका बहुत ज़्यादा यूज होगा, इसलिए मैं आपको इसको स्पेशली समझा रहा हूँ। देखो फॉर एग्जाम्पल, यदि किसी पिंड की स्थिति, यदि s equal two t square plus four t plus five metre metre हो तो दो सेकंड पश्चात, तो दो सेकंड पश्चात पिंड का वेग होगा। यदि इस तरह से आपको कहीं पर जरूरत पड़े, बहुत स्टार्टिंग लेवल का ये क्वेश्चन है, तो अभी मैं आपको फार्मूला बताया कैलकुलस के फॉर्म में कि v equal to होता है ds upon D T, मतलब जब हम विस्थापन का समय के सापेक्ष अवकलन कर देते हैं तो हमको वेग प्राप्त हो जाता है। इस प्रकार से मान लो ऐसा क्वेश्चन है अपने पास कि यदि किसी पिंड का विस्थापन s equal to two t square plus four t plus five metre हो तो दो सेकंड पश्चात पिंड का वेग क्या होगा। तब हम उसको इसी फार्मूला की सहायता से सॉल्व करेंगे। चूंकि हमको पता है v equal to होता है ds by D T, ये होता है। इस तरह से इसको क्या लिखा जा सकता है, d by D T. अब यहाँ पर s का मान भर दें तो s का मान है two t square plus four t plus five, तो ये हो जाएगा two t square plus four t plus five, ये होगा। अब यदि इसका अवकलन किया जाए तो टू सामने आके मल्टीप्लाई हो जाएगा, ये हो जाएगा फोर टी और फोर टी का कितना हो जाएगा फोर, और फाइव कांस्टेंट है जीरो हो जाएगा। अवकलन तो आप लोग को आता होगा, यदि आप लोग को अवकलन समाकलन नहीं आता, एक बार और ध्यान से सुन लो, ये, ये बात तो मैं तुमको रोज याद दिलाते रहूंगा या आगे भी मैं आपको ये बात हमेशा याद दिलाते रहूंगा। यदि गणितीय अवधारणा पुअर है, अच्छे से नहीं बनता, तो फिजिक्स आप अच्छे से नहीं पढ़ सकते। इसलिए सबसे पहले, अभी समय है, अभी फिजिक्स शुरुआत हो रहा है आपका, तो आप सबसे पहले गणितीय अवधारणा अच्छे से रिवाइज कर लो। हमने वन शॉट वीडियो पर पूरे नियर अबाउट सिक्स आवर का हमने पूरे मैथमेटिक्स पर वीडियो अपलोड किया है, बीज गणित से लेके पूरे कैलकुलस तक, ज्यामिति तक। तो वीडियो बहुत अच्छे से देख लो और साथ में, साथ में आप उसको प्रैक्टिस भी करो अच्छे से, तभी फिर आपको फ्यूचर में ढंग से हो पाएगा, अदरवाइज प्रॉब्लम रोज का प्रॉब्लम है फिर वो। तो यहाँ पर अवकलन इस तरह से होगा, अवकलन आप समझ गए होंगे। अब बोला है दो सेकंड पश्चात, तो t बराबर दो सेकंड पर, तो अब t बराबर दो सेकंड पर कहने का मतलब यह है कि अब हम इसमें t के जगह में दो सेकंड पुट करेंगे। जैसे हम t के जगह में दो सेकंड पुट करेंगे तो v बराबर क्या हो जाएगा, यहाँ पर टू पुट कर देंगे तो हो जाएगा फोर इंटू टू और प्लस फोर, तो हो जाएगा एट प्लस फोर मतलब ट्वेल्व मीटर पर सेकंड। ये इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट टॉपिक है त्वरण और मंदन। अब हम डिस्कस करते हैं त्वरण पर और मंदन पर कि भाई त्वरण क्या है और मंदन क्या है। देखो सबसे पहले हम देखें त्वरण, एक्सेलरेशन क्या है। तो त्वरण का मतलब होता है वेग परिवर्तन की दर। वेग परिवर्तन की दर को हम त्वरण कहते हैं। वेग में परिवर्तन की दर, किसी भी पिंड के वेग में यदि परिवर्तन हो रहा है, और दर मतलब होता है समय के सापेक्ष, कोई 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 भी परिवर्तन को हम किसी भी प्रकार के परिवर्तन को, किसी भी प्रकार के चेंज को हम टाइम के रेस्पेक्ट में काउंट करते हैं। That means यदि किसी भी पिंड के टाइम के रेस्पेक्ट में कोई चेंजेस हो रहा है, उसके वेलोसिटी में जो चेंजेस हो रहा है वो क्या कहलाता है, त्वरण कहलाता है। जैसे मान लो किसी पिंड का वेग 10 मीटर प्रति सेकंड है, लेकिन कुछ देर बाद वो 12 मीटर प्रति सेकंड हो गया। That means अब उसमें त्वरण हो रहा है क्योंकि उसके वेग में परिवर्तन हो रहा है। और यह परिवर्तन यदि वृद्धि के रूप में हो तो हम उसको हम त्वरण कहते हैं, और यह परिवर्तन यदि कमी के रूप में हो तब हम उसे क्या कहते हैं, मंदन कहते हैं। उस कंडीशन में हम उसका नाम लेते हैं रिटार्डेशन या मंदन कहते हैं। मतलब यदि वेग में वृद्धि हो तो त्वरण है और वेग में कमी हो तो मंदन है। तो दोनों को अलग अलग नाम से जाना जाता है और दोनों है वेग परिवर्तन की दर। तो समय के सापेक्ष वेग में परिवर्तन की दर को हम त्वरण कहते हैं। आगे मंदन पर हम और डिस्कस करेंगे। अब इसके फार्मूले क्या क्या लिखे जा सकते हैं देखो, तो सामान्य रूप से इसका जो फार्मूला है वो लिखा जा सकता है, पहला फार्मूला त्वरण ए बराबर वेग परिवर्तन माना v minus U upon T. यहाँ पर v क्या है, अंतिम वेग है। यहाँ ध्यान रखना, यहाँ पर मैं लिख भी देता हूँ, v कहलाता है अंतिम वेग। देखो अभी आपका इलेवेंथ क्लास का बिल्कुल स्टार्टिंग है, हर चीज को हर छोटी से छोटी बात पर मैं डिस्कस करते हुए आगे बढ़ रहा हूँ और इन चीज़ों को आपको ध्यान से समझते जाना है, तो आगे कोई प्रॉब्लम नहीं होगा आपको। V का संकेत बिल्कुल फिक्स है फाइनल वेलोसिटी के लिए, अंतिम वेग के लिए, और U संकेत होता है किसके लिए, प्रारंभिक वेग के लिए। क्योंकि इन चीज़ों को आपको आगे नहीं बताया जाएगा, आप तुरंत समझ जाओगे कि V लिखा हूं मतलब अंतिम वेग है और U लिखा हूं मतलब प्रारंभिक वेग है। तो इनके संकेतों को आपको शुरुआत से ही समझना है, ठीक है। V अंतिम वेग है, U प्रारंभिक वेग है, मतलब अंतिम वेग ऋण प्रारंभिक वेग, अंतिम वेग ऋण प्रारंभिक वेग मतलब वेग में परिवर्तन। हमने परिभाषा में लिखा है वेग परिवर्तन की दर, और दर निकालने के लिए हम क्या करते हैं, उसमें समय का भाग देते हैं, ठीक है।
तो यहाँ पर हो गया v minus U upon T, ये इसका फार्मूला होता है। यदि हम इसको और दूसरे रूप में लिखें वेक्टर फॉर्म में, तो वेक्टर a इक्वल टू जो अंतिम वेग होता है, अंतिम वेग का मतलब होता है टी टाइम पर वेलोसिटी। तो v को हम ऐसा भी लिख सकते हैं, देखो अभी से आप संकेत को नहीं समझोगे आगे कुछ समझ में नहीं आएगा। और इसको लिख सकते हैं v नाट, माने u को हम v नाट भी लिखते हैं, हम u को v नाट भी लिखते हैं। U मतलब प्रारंभिक वेग। मैं बताऊं आगे क्या हाल होता है, अभी आप लोग को कुछ पता नहीं, आप तो पढ़ना स्टार्ट कर रहे हो, हम इतने साल से पढ़ा रहे हैं, हमको पता है। स्टार्टिंग के दो चार लेक्चर मिस किए या स्टार्टिंग के दो चार लेक्चर को लापरवाही से पढ़े तो आगे फिर वहीं से प्रॉब्लम शुरू हो जाता है और वो प्रॉब्लम फिर फोबिया में कन्वर्ट हो जाता है, डर में फिर, और उन्हीं लोग फिर चिल्लाते रहते हैं फिजिक्स बहुत कठिन है, समझ नहीं आता, न्यूमेरिकल नहीं बनता, या नहीं बनता। अरे जब आपका समय था उन चीज़ों को समझने का, तब आपने उसमें ध्यान नहीं दिया, तो आगे वो चीज़ होना ही है, फिर आगे वो चीज़ होना ही है, उससे आपको कोई नहीं बचा सकता। इसलिए जब भी बेसिक स्टार्टिंग होता है जीरो लेवल से, तो आपको बहुत ही ज़्यादा ध्यान देके फोकस्ड स्टडी करना चाहिए, तो आगे आपका प्रॉब्लम नहीं होगा। नहीं तो आगे फिर संकेत भी समझ में नहीं आते। अब मैं कहीं पर यू लिखा हो और उसको मैं वी नाट लिख दूं, अभी देखो कितनी छोटी छोटी बात पर डिस्कस कर रहा हूं। आगे कहीं पर यू लिखा है उसको वी नाट लिख दूं और बोलूं प्रारंभिक वेग है, तो फिर कई लोग सोचने लगे किसी न्यूमेरिकल में, अरे वी नाट कैसे हो गया ये, ऐसा सोचने लगे, तब तो प्रॉब्लम हो जाएगा ना। तो ध्यान दो उसको। क्लियर यहाँ तक? तो ये इस तरह से लिखा जा सकता है दूसरा फार्मूला। तीसरा फार्मूला कैलकुलस के रूप में उसको लिख सकते हैं a इक्वल टू, इसमें वेक्टर लगाने की जरूरत नहीं है, a इक्वल टू हम लिख सकते हैं d v by d t. मतलब यदि हम समय के सापेक्ष, यदि हम समय के सापेक्ष क्या करें, वेग का अवकलन करें, तो समय के सापेक्ष वेग का अवकलन करने पर भी क्या बनता है, वो त्वरण बनता है। और सबसे महत्वपूर्ण बात ध्यान रखना कि त्वरण सदिश राशि है। त्वरण क्या है, सदिश राशि है। अब किसी ने बार बार यह क्वेश्चन किया था कि सर चाल में परिवर्तन की दर को हम क्या कहेंगे, तो चाल में परिवर्तन की दर का कोई नाम नहीं है, चाल में परिवर्तन तो होता ही रहता है, जो परिवर्तित हो रहा है वही तो चाल है। क्या परिवर्तित होते रहता है उसमें, दिशा। चाल में सदैव दिशा परिवर्तित होते रहता है, कभी इधर कभी उधर कभी उधर, तो चाल में परिवर्तन तो हमेशा होते रहता है। तो चाल में परिवर्तन की दर को हम किसी स्पेशल नाम से नहीं जानते। चाल में परिवर्तन, चाल में परिवर्तन है सामान्य रूप से। यदि वह निश्चित दिशा में गति करते हुए वेग में परिवर्तन करे तभी वो त्वरण होता है, ठीक है, तभी वो क्या होता है, त्वरण होता है। तो त्वरण एक सदिश राशि है। चाल में परिवर्तन की दर को हम त्वरण नहीं कह सकते क्योंकि वो अदिश राशि है, उसमें कोई दिशा नहीं है। तो त्वरण में दिशा का होना अनिवार्य है। जब तक किसी पिंड के त्वरण में दिशा ना हो, जब तक किसी पिंड के गति में दिशा ना हो, तब तक हम उसको त्वरण नहीं कह सकते। तो त्वरण क्या है? एक सदिश राशि है। इसलिए देखो हम यहाँ पर उसको वेक्टर से रिप्रेजेंट करते हैं। अब बात करें मंदन की, तो अभी मैंने आपको बताया कि जब किसी पिंड के वेग में परिवर्तन कमी के रूप में हो तब हम उसे मंदन कहते हैं। कुल मिला के इसको बहुत आसान शब्द में ऐसा बोलते हैं, ऋणात्मक, ऋणात्मक त्वरण को, ऋणात्मक त्वरण को मंदन कहते हैं। जैसे आपने कहीं पर त्वरण निकाला, आपने कहीं पर त्वरण निकाला और त्वरण का मान क्या हो जाए, निगेटिव रूप में आ जाए। यदि त्वरण का मान निगेटिव रूप में आ जाए, ऋणात्मक रूप में आ जाए, तब आप उसको मंदन कहोगे। तो ऋणात्मक त्वरण को हम मंदन कहते हैं। इसको हम माइनस ए से प्रदर्शित कर देते हैं इस प्रकार से। जैसे मान लो मैं कहीं पर त्वरण की गणना किया और त्वरण का मान आया मान लो minus twenty metre per second square, तब वो त्वरण मंदन कहलाएगा क्योंकि उसमें वैल्यू ऋणात्मक आ रहा है। ठीक है, अब यहाँ पर ध्यान रखना, इसका जो यूनिट होता है, इसका जो यूनिट होता है वो होता है metre second inverse square. Metre प्रति सेकंड स्क्वायर लिखेंगे या मीटर सेकंड इनवर्स स्क्वायर लिखेंगे। ठीक है, तो ये है त्वरण और मंदन का डेफिनेशन। माध्य वेग क्या होता है ये भी आगे बता रहा हूं। त्वरण निकाल के बताएं, कैलकुलस के लैंग्वेज में आपको त्वरण निकाल के बताएं। चलो त्वरण निकाल के बताते हैं हम एक एग्जाम्पल से। कैलकुलस में हम डिफरेंशिएशन से त्वरण कैसे निकालेंगे, सुनो ध्यान से। यदि किसी पिंड का विस्थापन, यदि किसी पिंड का विस्थापन, चलो विस्थापन दिया है इसमें, विस्थापन s equal three T cube plus two T square plus five T plus seven, seven metre, विस्थापन है तो मीटर। यदि किसी पिंड का विस्थापन इतना मीटर है तो दो सेकंड पश्चात, दो सेकंड पश्चात पिंड का त्वरण होगा। चलिए पहले तो मैं आप लोग को समय दे रहा हूं, आप लोग मुझे सबसे पहले बताओ। चलो सॉल्व करके बताओ कौन इसका आंसर बता पाता है। चलिए दो मिनट का टाइम दूंगा, दो मिनट में जो बता लेगा बता लेगा, अदरवाइज फिर मैं बताऊंगा आपको। ओनली टू मिनट्स, क्योंकि दो मिनट से ज़्यादा का क्वेश्चन नहीं है ये।
पिंड का विस्थापन दिया है s equal to three t cube plus two t square plus five t plus seven metre, और आपको पूछा है दो सेकंड पश्चात पिंड का त्वरण। चलो फोर्टी टू आएगा। S इक्वल टू क्या दिया हुआ है, three t cube plus two t square plus five t plus seven, ये हमको दिया है। सबसे पहले हम वेग निकालेंगे, तो चूंकि वेग v बराबर होता है d s upon d t, that equal to d by d t. अब इसका वैल्यू हम यहाँ पर पुट कर दें तो three t cube plus two t square plus five t plus seven that equal, अब देखो तीन तिया नौ हो जाएगा और ये नाइन टी स्क्वायर हो जाएगा प्लस टू सामने आके मल्टीप्लाई होगा तो हो जाएगा फोर टी, ये होगा, और प्लस ये हो जाएगा फाइव, टी का वन हो गया सेवन जीरो हो गया, ये हो गया। क्लियर यहाँ तक? और कोई अपना आंसर करेक्ट किया? चलिए अब यहाँ पर हम इसको त्वरण में बदलें। A इक्वल टू होता है d v by d t, तो d by d t of v, हम्म, ये v का वैल्यू है nine t square, nine t square plus four t that equal, अब इसको हम डिफ्रेंशिएट करें तो कितना हो जाएगा, नाइन टू जा एट्टीन, नौ दूनी अट्ठारह, ये हो जाएगा एट्टीन टी और प्लस फोर, टी का वन हो गया। अब दो सेकंड पश्चात बोला है तो टी बराबर दो सेकंड पर, टी बराबर दो सेकंड पर, तो टी बराबर दो सेकंड पर त्वरण ए बराबर इसका वैल्यू पुट कर दो तो eighteen into two plus four, अट्ठारह दूनी छत्तीस और चार चालीस, forty metre second inverse square. ये आंसर तो किसी का नहीं आया, ये आंसर किसी का नहीं आया, ज्यादातर स्टूडेंट का फोर्टी टू आया। चलिए आगे बढ़े फिर। अब हम डिस्कस करते हैं एक समान गति असमान गति। देखो एक एक करके हम सभी कॉन्सेप्ट को क्लियर करते जा रहे हैं, समझते जा रहे हैं, और ये लैंग्वेज आपको प्रॉपर याद रखना है। हर टॉपिक पर आपको एक ही बात बोल रहा हूं कि बेसिक पुअर हुआ तो पूरा आगे फिजिक्स का काम ही खत्म। एक समान गति और असमान गति, uniform motion and non uniform motion. हम किसे यूनिफॉर्म मोशन कहते हैं और किसे नॉन यूनिफॉर्म मोशन करते हैं, ये हमको समझना है। एक समान, यूनिफॉर्म का मतलब ही होता है समान। आप स्कूल में यूनिफॉर्म पहन के जाते हो, उसका मतलब क्या होता है, सब एक समान दिखें। तो यूनिफॉर्म कोई ऐसा अद्भुत वर्ड नहीं है कि फिजिक्स में दूसरा हो जाएगा। यूनिफॉर्म मतलब एक जैसा। तो एक जैसा कैसे होगा वो, जब हम वेग को एक समान कराएंगे। किस प्रकार से एक समान कराएंगे, देखो यहां पर आप ध्यान से समझना। एक रे डायग्राम के हेल्प से मैं आपको उसको समझा रहा हूं। ये मान लो कोई पथ है, कोई रास्ता है और इस पथ पर कोई पिंड गतिशील है। मान लो इस रास्ते को मैं विभाजित कर देता हूं ए से बी, ये मान लो दो किलोमीटर है। अब बी से सी ये भी मान लो दो किलोमीटर है। सी से मैंने डी लिया, ये भी मान लो दो किलोमीटर है। तो ये मैंने इक्वल डिस्टेंस यहां पर लिया। जब इक्वल डिस्टेंस हम इसका लेंगे यहां पर, तो उसके बाद इक्वल डिस्टेंस लेने के बाद सपोज ए से बी तक कोई पिंड जब गति स्टार्ट करता है तो ए से बी तक पहुंचने में मान लो वह मान लो वह एक घंटे का समय लेता है। मान लो ए से बी तक पहुंचते में वो एक घंटे का समय लेता है। फिर जब वो बी से सी जाता है तब भी एक घंटे का समय लेता है, और जब सी से डी जाता है तब भी वो एक घंटे का समय लेता है। मतलब यहां पर आप क्या देख रहे हो कि एक गतिशील पिंड जब समान समय अंतराल में, एक गतिशील पिंड जब समान समय अंतराल में समान दूरी तय करता है तब उसके वेग को हम क्या कहते हैं, एक समान वेग कहते हैं। यदि कोई पिंड समान समय अंतराल में समान दूरी तय करे तब उस पिंड के वेग को एक समान वेग कहते हैं। और यहां पर कुछ महत्वपूर्ण बात है, उसको आप ध्यान रखना। वो महत्वपूर्ण बात यह है कि जब भी कोई पिंड एक समान वेग में गति करता है तो उस पिंड का त्वरण शून्य होता है, v नियत होता है। एक समान वेग में v नियत होता है और जब भी v नियत होगा तो त्वरण शून्य होगा, क्योंकि वेग परिवर्तन को हम वेग परिवर्तन को हम त्वरण कहते हैं और वेग में परिवर्तन ही नहीं हो रहा है भाई, वेग तो नियत बना हुआ है। शुरू से आखिरी तक वेग मान लो 20 मीटर प्रति सेकंड है तो 20 मीटर प्रति सेकंड ही बना हुआ है, that means वेग में परिवर्तन ही नहीं हो रहा है। तो जब वेग में परिवर्तन नहीं होगा तो त्वरण क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा। तो इस कंडीशन में त्वरण शून्य होता है। लेकिन यहाँ पर एक स्पेशल केस है, ये बात बहुत ध्यान से रखना, जिसको मैं यहाँ पर बॉक्स में लिख के आपको समझा रहा हूँ। ये बहुत हाई लेवल कॉन्सेप्ट है और इसको कहीं भी आपको किसी बड़े कॉम्पिटिटिव एग्जाम में यूज करना पड़ सकता है। और वो ये है कि यहाँ पर मैं आपको बताया कि जब भी किसी पिंड का वेग नियत होता है तो त्वरण शून्य होता है, लेकिन दो केस ऐसे हैं जिसमें वेग नियत होने के बाद भी त्वरण शून्य नहीं होता। बता सकता है आप में से कोई? दो केस ऐसा है जिसमें वेग नियत होने पर भी त्वरण शून्य नहीं होता। चलिए कोई बता सकता है इसका उदाहरण? स्पेशल केस, दो कंडीशन ऐसा है जिसमें वेग नियत है बट त्वरण शून्य नहीं है।
पहला है वृत्तीय गति। वृत्तीय गति के चैप्टर में मैं इसको आपको और स्पेशली समझाऊंगा। अभी तो मैं सिर्फ नाम बता रहा हूं आपको, लेकिन अभी मैं पूरा रीजन एक्सप्लेन नहीं करूंगा, क्योंकि रीजन एक्सप्लेन करूंगा तो बिल्कुल मैं अलग मोड में चले जाऊंगा। तो वृत्तीय गति में मैं आपको समझाऊंगा कि क्यों ऐसा होता है। तो वृत्तीय गति और दूसरा होता है स्वतंत्रता पूर्वक गिरता हुआ पिंड। इसमें ये दोनों में वेग नियत होने के बावजूद, ये दोनों में वेग नियत होने के बाद भी त्वरण नॉट इक्वल टू जीरो, त्वरण शून्य के बराबर नहीं होता। ये दोनों का हमेशा ध्यान रखना। कारण मैं वृत्तीय गति में और अच्छे से एक्सप्लेन करूंगा, लेकिन मैं थोड़ा सा यहाँ पर आपको बता दूं, कई लोग के मन में जिज्ञासा होगा कि सर अभी आप बता देते तो अच्छा है, तो अभी मैं बता देता हूं, लेकिन मैं डिटेल डिस्कस वृत्तीय गति के चैप्टर में करूंगा, मुझे याद रहेगा। क्या होता है कि जब कोई पिंड वृत्तीय गति करता है तो वृत्तीय गति करते समय लगातार उसकी गति की दिशा बदलते रहती है, क्योंकि किसी भी पॉइंट पर जब उसकी गति की दिशा निकालना होता है तो वहां पर स्पर्श रेखा खींचते हैं। अब मेरा को उधर पूरा एक्सप्लेनेशन में जाना पड़ेगा, तो मैं टू दी पॉइंट अभी आपको बता देता हूं कि वृत्तीय गति करते हुए पिंड का क्या होता है, लगातार गति की दिशा बदलते रहता है। अब गति की दिशा बदलने पर वेग को नियत आप नहीं कह सकते, क्योंकि वेग सदिश राशि है और उसके नियत होने का मतलब है परिमाण भी नियत होना चाहिए और दिशा भी नियत होना चाहिए। तो जब तक परिमाण और दिशा दोनों नियत नहीं होंगे तब तक आप उसके वेग को नियत नहीं कह सकते। एक कारण वो हो गया वृत्तीय गति का। स्वतंत्रता पूर्वक गिरते हुए पिंड का क्या है, यदि स्वतंत्रता पूर्वक कोई पिंड गिर रहा है तो उसका वेग भले ही नियत है। मान लो कोई पिंड 40 मीटर प्रति सेकंड के वेग से ऊपर से नीचे स्वतंत्रता पूर्वक फ्री फॉल हो रहा है, लेकिन उसमें गुरुत्वीय त्वरण तो कार्य कर रहा है, उसमें ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन काम करते रहता है, इसलिए उस कंडीशन में भी उसका त्वरण शून्य नहीं होता। ओके, तो ये दो कंडीशन को आप ध्यान रखोगे, पहला वृत्तीय गति और दूसरा स्वतंत्रता पूर्वक गिरते पिंड का वेग नियत होने के बाद भी उसका त्वरण शून्य नहीं होता। ओके, क्लियर यहां तक? चलिए अब हम देखते हैं असमान गति। असमान गति, अब आपको कुछ कुछ समझ में आने लगा होगा कि असमान गति में क्या होता है। ये मान लो कोई पथ है, ये कोई रास्ता है, और यहाँ पर भी मैंने इक्वल डिस्टेंस बना लिया। मान लो ए से बी तक, वही एग्जांपल को रिपीट करता हूँ। ए से बी मान लो टू किलोमीटर है, फिर बी से सी मान लो ये भी टू किलोमीटर है, फिर सी टू डी यह भी मान लो टू किलोमीटर है, एंड सो ऑन। ये दो दो किलो, दो दो किलोमीटर में मैंने रास्ते को विभाजित कर दिया। अब कोई पिंड यहाँ गति स्टार्ट करता है तो जब ये गति स्टार्ट करता है तो ए से बी तक, जब वह ए से बी तक जाता है तो मान लो वह एक घंटे का समय लेता है, लेकिन जब वो बी से सी तक जाता है तो दो घंटे का समय ले लेता है। अब जब वो सी से डी जाता है तो केवल आधे घंटे में उसको पार कर देता है।
तो यहाँ पर आप क्या देख रहे हो, समान दूरी को असमान समय में तय कर रहा है। जैसे जनरली हम लोग जो गति करते हैं, मान लो हम कार से बाइक से कहीं जा रहे हैं तो रोड अच्छा हो, ट्रैफिक ना हो, तो हम अपनी स्पीड को बढ़ा देते हैं, अपने व्हीकल के स्पीड को बढ़ा देते हैं, तो हम कम समय में ज़्यादा दूरी तय कर लेते हैं। उसके बाद रोड खराब हो जाए या शहर आ जाए, ट्रैफिक आ जाए, तो हम अपने व्हीकल की स्पीड को कम कर देते हैं और ऐसे कंडीशन में हम उस दूरी को ज़्यादा समय में तय करते हैं। That means अलग अलग दूरी को हम अलग अलग समय में तय करते हैं। उस समय हमारा जो वेलोसिटी है वो नॉन यूनिफॉर्म कहलाता है। इसको हम वेरिएबल वेलोसिटी भी कहते हैं, इसको हम परिवर्ती गति भी कहते हैं। जो असमान गति है इसको परिवर्ती गति भी कहते हैं और इसमें त्वरण होता है क्योंकि वेग में परिवर्तन हो रहा है। तो परिवर्ती गति में एवरेज स्पीड पर तो आगे हम और बहुत डिटेल डिस्कस करने वाले हैं, लेकिन यहाँ पर हम आपको एवरेज स्पीड बस डेफिनेशन के फॉर्म में समझा रहे हैं। बाकी औसत चाल निकालने का बहुत सा फार्मूला होता है जिसको आगे हम पढ़ेंगे और इस पर बेस्ड न्यूमेरिकल भी करेंगे, क्योंकि इस चैप्टर में एवरेज स्पीड से क्वेश्चन बहुत आता है, औसत चाल निकालने का बहुत सा कंडीशन होता है। तो जब हम रिलेटिव वेलोसिटी पढ़ाएंगे उस समय आपको और एवरेज स्पीड के बारे में बताएंगे, ठीक है। चलिए, तो औसत चाल क्या होता है? कुल तय की गई दूरी बटे कुल लगा समय। जैसे कोई पिंड किसी पथ पर गति कर रहा है तो कुल जितना दूरी चला और उसमें कुल कितना समय लिया, वो दोनों का जो अनुपात होता है वह क्या कहलाता है? औसत चाल कहलाता है। माने औसत चाल को यदि हम वी एवरेज लिखें, V A V G average मतलब होता है कुल चली गई दूरी बटे कुल समय। इसको हम संकेत में लिखें तो S one plus S two plus S three plus and so on upon क्या लिख सकते हैं हम, T one plus T two plus T three plus and so on. यदि दूरी के बजाय हम उसको वेग के रूप में लिखना चाहें तो v equal to S upon T होता है, v equal to S upon T होता है, तो S equal to V into T होता है। तब हम इसको क्या लिख सकते हैं, ऐसा भी लिख सकते हैं v one T one plus V two T two plus and so on upon T one plus T two plus and so on, ऐसा भी लिख सकते हैं। बाकी औसत चाल निकालने का जब हम आपको न्यूमेरिकल्स कराएंगे तो उस समय आपको और अच्छे से समझाएंगे कि औसत चाल और कितने तरीके से निकाल सकते हैं। जैसे आधी दूरी को we one वेग से, आधी दूरी को we to को, एक तिहाई को, उसके बहुत सारे कंडीशन हैं, वो मैं आपको चैप्टर के एंड में पढ़ाऊंगा, लास्ट में पढ़ाऊंगा कि औसत चाल कितने तरीके से निकाल सकते हैं। यहाँ पर केवल मैं आपको डेफिनेशन बताया औसत चाल का क्या मतलब होता है, ठीक है। और नेक्स्ट नेक्स्ट टॉपिक है हमारा तात्क्षणिक चाल, इंस्टेंटेनियस स्पीड।
तात्क्षणिक चाल का कोई फार्मूला नहीं, इसको आप इस तरह से समझ लो। तात्क्षणिक चाल का मतलब होता है एट प्रेजेंट, किसी इंस्टेंट पर, किसी समय पर किसी पिंड की गति, मतलब तुरंत की कोई गति होती है। जैसे मान लो हम कार से जा रहे हैं, हमारी बगल के सीट पर बैठा हुआ कोई आदमी हमसे पूछा कि भाई अभी कार की स्पीड क्या है, तो हम स्पीडोमीटर देखे और बोले कि कार अभी 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चल रहा है, that is in instantaneous velocity. तात्क्षणिक चाल मतलब किसी भी गतिशील पिंड का किसी पर्टिकुलर टाइम पर, किसी गतिशील पिंड का किसी पर्टिकुलर टाइम पर, किसी निश्चित समय पर जो वेग होता है वो क्या कहलाता है, <clears throat> उसका तात्क्षणिक चाल, ठीक है, ओके। तो ये कहलाता है तात्क्षणिक चाल। तो यहां पर हमारा कंप्लीट होता है बेसिक कॉन्सेप्ट। अब यहां तक आपको कोई प्रॉब्लम हो तो एक बार आप मेरे से पूछ लो। नेक्स्ट क्लास में हम लोग स्टार्ट करेंगे इसके ग्राफ। सबसे पहले हम इसके ग्राफ पढ़ेंगे। इसका ग्राफ बहुत इंपॉर्टेंट होता है, जिसमें वेग समय ग्राफ, स्थिति समय ग्राफ, ये सब हम ग्राफ पढ़ेंगे, ठीक है। और ग्राफ बहुत इंपॉर्टेंट है। हर लेक्चर हमारा एक स्पेशल टॉपिक को लेके होगा। हम अपने क्लास में पहले से ही डिक्लेयर कर देते हैं कि नेक्स्ट क्लास किस पर बेस्ड होगा। जैसे हमने सरल रेखा में गति पर दो क्लास लिया सिर्फ बेसिक कॉन्सेप्ट के लिए, बेसिक फंडामेंटल के लिए, क्योंकि मैंने पहले दिन ही आपसे डिस्कस किया था कि भाई बेसिक कॉन्सेप्ट इस चैप्टर का बहुत इंपॉर्टेंट है। जब तक आप इसकी टर्मिनोलॉजी नहीं समझोगे, वेग क्या है, चाल क्या है, विस्थापन क्या है, दूरी क्या है, त्वरण क्या है, औसत चाल क्या है, एक समान चाल क्या है, असमान चाल क्या है, इन चीज़ों को जब आप भाषा ही नहीं समझोगे, किसी सब्जेक्ट का जब आप लैंग्वेज ही नहीं सब्जेक्ट समझोगे, तो फिर वो आपको सब्जेक्ट ही समझ में नहीं आएगा। एक समान गति का ग्राफी निरूपण, graphical representation of uniform motion. देखो पहला ग्राफ जो हम पढ़ेंगे, यह पहला ग्राफ यूनिफॉर्म मोशन के लिए है, एक समान गति का ग्राफी निरूपण, graphical representation of uniform motion. तो मैं आपको पहले एक समान गति पढ़ा चुका हूं। बेसिक कॉन्सेप्ट पढ़ाते समय मैं आपको बताया था कि एक समान गति का मतलब क्या होता है। यूनिफॉर्म मोशन का मतलब होता है कि जब वेलोसिटी कांस्टेंट होता है, वेग नियत होता है और त्वरण शून्य होता है, तब हम उस कंडीशन को क्या कहते हैं, एक समान गति कहते हैं। तो वहां पर हमको दो ग्राफ पढ़ना होता है, जिसमें पहला ग्राफ अपने को पढ़ना है वेग समय graph, velocity time graph. Short form में हम इसको वीटी ग्राफ भी बोलते हैं, शॉर्ट फॉर्म में हम इसको वीटी ग्राफ भी बोलते हैं। वीटी ग्राफ मतलब वेलोसिटी टाइम ग्राफ। तो नेचुरली आप समझ सकते हैं कि इसमें हमको वेलोसिटी और टाइम के बीच में ग्राफ ड्रा करना है। तो चलो सबसे पहले हम ग्राफ ड्रा करें और ग्राफ के अकॉर्डिंग फिर हम इसको एक्सप्लेन करेंगे।
यहां पर आप एक ग्राफ देख रहे हो जिसमें एक्स एक्सिस में लिया गया है, ये हमारा एक्स एक्सिस है और इस एक्सिस में लिया गया है टाइम को। टाइम को हमेशा हम एक्स एक्सिस में लेंगे और वाई एक्सिस में लिया गया है वेलोसिटी को। वाई एक्सिस में वेलोसिटी को लिया गया है v को। तो सपोज किसी टाइम t पर, ये सपोज कोई टाइम t है और इस t time पर किसी ऑब्जेक्ट का जो वेलोसिटी है वो v है। मैं प्रॉपर डिस्टेंस पर बनाता हूं उसको। ये सपोज इसका वेलोसिटी है, ये इतना इसका v है। तो t time पर वेलोसिटी यह है, ये वाला पॉइंट मिलेगा। अब टाइम इंक्रीज होके, टाइम आगे बढ़ के सपोज t dash हो गया, क्योंकि टाइम रेस्ट नहीं हो सकता, टाइम तो कंटिन्यूअस इंक्रीज ही होता है, टाइम पास्ट में भी नहीं जा सकता, टाइम रेस्ट भी नहीं हो सकता, टाइम हमेशा आगे ही जाता है। तो टाइम हमने ले लिया यहाँ पर टी डैश, और टी डैश कंडीशन पर भी वेलोसिटी भी ही रहेगा। अब यहाँ पर इंपॉर्टेंट बात आपको नोटिस यह करना है कि यहाँ पर जो वेलोसिटी है वह भी ही रहेगा। क्यों भी रहेगा? क्योंकि वह नियत है, एक समान गति है। एक समान गति का मतलब वेलोसिटी कांस्टेंट है, नियत है। तो वेलोसिटी कांस्टेंट होने का मतलब यह है कि टी टाइम पर भी उसका वेलोसिटी भी था, टी टाइम पर भी उसका वेलोसिटी भी था और टी डैश टाइम पर भी उसका वेलोसिटी भी ही रहेगा। ठीक है, तो यहाँ पर टी टाइम पर भी उसका वेलोसिटी भी हो गया। अब हम इस लाइन को भी मिला देते हैं आपस में, तो हमको यहाँ पर इस तरह से एक आयत मिल जाएगा। ये हमको एक आयत यहाँ पर मिलेगा। अब इस आयत का हम नाम ले लिख देते हैं। सपोज ये पॉइंट ए है और सपोज ये पॉइंट ए डैश है, ये सपोज बी है और ये पॉइंट सपोज बी डैश है, इस प्रकार से। अब यहाँ पर हम इसके डिस्प्लेसमेंट का मतलब इसके विस्थापन का हम गणना करें तो हमको मालूम है कि वेग बराबर, इसका हम गणना करें तो चूंकि वेग बराबर विस्थापन बटे समय, ये होता है वेग बराबर विस्थापन बटे समय। इस प्रकार से यदि हम इसको विस्थापन के लिए सॉल्व करें तो विस्थापन बराबर क्या हो जाएगा, विस्थापन बराबर वेग गुणित समय, विस्थापन बराबर वेग गुणित समय। अब इस ग्राफ पर हम देखें कि वेग क्या है, समय क्या है। तो वेग को हम यहाँ पर लिख सकते हैं v और इनटू समय कितना है, तो समय का दो कंडीशन है, एक फाइनल और एक इनिशियल, मतलब अंतिम और प्रारंभिक। तो अंतिम समय t डैश है और प्रारंभिक समय t है, तो समयांतर, समय अंतराल, समय अंतराल कितना हो जाएगा, t डैश माइनस टी, मतलब बाद का समय ऋण प्रारंभिक समय। अब यहाँ पर आप ग्राफ में देखो तो ग्राफ में यहाँ पर ये जो v है, ये जो v का मान है यहाँ से यहाँ तक है, जो कि ए ए डैश के बराबर है। ये v है और ये ए ए डैश या बी बी डैश के बराबर है। तो ग्राफ में हम v को लिख सकते हैं ए ए डैश, ग्राफ में हम v को लिख सकते हैं ए ए डैश। क्लियर। अब यहाँ पर देखो टी डैश माइनस टी, तो टी डैश माइनस टी क्या है, ये v हुआ और टी डैश माइनस टी, तो ग्राफ में देखो ये टी डैश है और ये माइनस टी, तो टी डैश में जब टी को माइनस करेंगे तो ये डिस्टेंस मिलेगा क्या अपने को, ए बी। तो यहाँ पर हमको ये मिल जाएगा ए बी। ग्राफ में आप देखो ये जो डिस्टेंस है टी डैश माइनस टी वह ए बी के बराबर है। इस तरह से ये जो विस्थापन है वह A A dash into A B के बराबर हुआ। तो A A dash into A B मतलब इस आयत का क्षेत्रफल, मतलब यहाँ पर जो भी आकृति बनेगा उसका क्षेत्रफल। इस तरह से हम इसको क्या लिख सकते हैं, आयत A A dash B dash B का क्षेत्रफल, का क्षेत्रफल। इस प्रकार से हम यहां से क्या कह सकते हैं कि किसी भी पिंड का जो विस्थापन होता है, जब हम वेग और समय के बीच में ग्राफ ड्रा करते हैं, वेग और समय के बीच में ग्राफ ड्रा करते हैं, करते हैं एक समान वेग के लिए, तो वहां पर पिंड का जो विस्थापन होता है वह ग्राफ में जो क्षेत्रफल बनता है, यहाँ पर आयत होना जरूरी नहीं है, यहाँ पर कोई जरूरी नहीं कि आयत ही बने, मतलब वहां पर जो भी क्षेत्रफल, वहां पर भी जो भी एरिया इनक्लोज होता है वह एरिया क्या होता है, इसके बराबर होता है। ठीक है, तो पिंड का जो विस्थापन होता है, देखो पढ़ाई का ब्रेक, फ्लो पर ब्रेक लगता है तो मुझे भी खराब लगता है और जो सिंसियर स्टूडेंट क्लास में पढ़ रहे हैं उनको भी खराब लगता है। तो किसी भी पिंड का जो विस्थापन होता है, ध्यान से सुनो, जब हम एक समान गति में वेग और समय के बीच में ग्राफ ड्रा करते हैं तो ग्राफ में जो एरिया अपने को मिलता है, जो भी एरिया अपने को मिलेगा वह एरिया उस पिंड के विस्थापन के बराबर होता है। ठीक है, यहां पर मैं एक एग्जांपल आपको करा रहा हूं ग्राफ पर। इस अकेले एग्जांपल से आपका पूरा कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा कि किस तरह से इस पर क्वेश्चन पूछा जाता है। ये जो मैं कंसेप्ट अभी आपको बताया, इसको पहले आप स्क्रीनशॉट ले लो और इस पर बेस्ड फिर मैं आपको एक क्वेश्चन कराता हूं, तो उससे पूरा क्लियर हो जाएगा। बायोलॉजी का क्लास तभी स्टार्ट होगा जब मेरे को बायोलॉजी के बहुत अच्छे फैकल्टी मिल जाएंगे।
कोई भी आके पढ़ाएंगे ऐसा नहीं है। जैसे केमिस्ट्री का चल रहा है तो आप लोग को समझ में आ रहा होगा। चलिए एक क्वेश्चन देखें हम। <coughs> ये ग्राफ आप लोग अपने नोटबुक पर ड्रा करो, ये ग्राफ आप लोग अपने नोटबुक पर ड्रा करो। यहाँ पर जो स्केल हम यहाँ पर मेज़र कर रहे हैं वो स्केल भी मैं डॉटेड लाइन से आपको बता देता हूँ। ये ओरिजिन है, जीरो है, ये वन है, ये टू है। इस डायरेक्शन में वेलोसिटी को रिप्रेजेंट किया गया है और इस वाई एक्सिस में टाइम को रिप्रेजेंट किया गया है, ये ध्यान रखना। और यहाँ पर ये वाला पॉइंट माइनस वन है, ये वाला पॉइंट माइनस टू है, ये वन है और ये वाला पॉइंट ये थ्री है, ये पॉइंट फोर है, ये पॉइंट फाइव है और ये सिक्स है। ये ग्राफ आपको दिया गया है, ये ग्राफ हमारे क्वेश्चन में दिया गया है। इस तरह के ग्राफ neet के एग्जाम में, आईआईटी के एग्जाम में भी पूछे जाते हैं। ग्राफ का कंडीशन थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड हो सकता है, ग्राफ में चीज़ों को और घुमा के पूछा जा सकता है, लेकिन आपको पूछेगा इसी तरह से। कॉन्सेप्ट यही है। ये कॉन्सेप्ट क्लियर होने के बाद आपको ये पूरा समझ में आ जाएगा, ठीक है। बिल्कुल पुराने मैथ्स के वीडियो से पढ़ सकते हो, मैथमेटिक्स का सिलेबस कभी चेंज नहीं होता है। जो डिफरेंशिएशन है वही है, जो इंटीग्रेशन है वही है। आप लोग पुराने वीडियो से भी पढ़ सकते हो। बस इस सेशन में हम नए नए क्वेश्चन की प्रैक्टिस आपको कराएंगे, बाकी कॉन्सेप्ट तो वही है। लेकिन अभी हम क्लास स्टार्ट करेंगे, अभी फिलहाल आप लोग उस क्लास से पढ़ सकते हो। अब इस क्वेश्चन में हमको क्या कैलकुलेट करना है, इस क्वेश्चन में दो चीज़ कैलकुलेट करना है। पहले हमको निकालना है दूरी, कि पिंड के द्वारा चली गई दूरी कितना होगा, और दूसरा निकालना है अपने को विस्थापन, कि पिंड का विस्थापन कितना होगा। ये दोनों हमको निकालना है, दूरी निकालना है और विस्थापन निकालना है। चलिए मैं आपको दो तीन मिनट का टाइम देता हूं, इस टाइम पर आप निकालने का कोशिश करो। चलिए ट्राई करिए इसको, दूरी कितना होगा और विस्थापन कितना होगा। जो ब्लू कलर से ड्रा किया गया है वही ग्राफ है और उसी पर आपको दूरी और विस्थापन निकालना है। चलिए चलिए काउंट करिए। ओके चलिए चलिए फिर हम कैलकुलेट करते हैं इसको। देखो सबसे पहले अभी आपको मैं कॉन्सेप्ट क्या बताया कि दूरी या विस्थापन निकालना है तो सबसे पहले जो ग्राफ में जो एरिया है वो एरिया आप कैलकुलेट करोगे। तो यहाँ पर कौन कौन सा एरिया है, यहाँ पर मैं एरो लगा के लिखते जाता हूँ, ध्यान से समझना। पहला एरिया ये है, जो कि एक त्रिभुज है। यहाँ पर एक त्रिभुज देख रहे हो, जीरो से यहाँ तक और यहाँ तक। तो सबसे पहले हम इसका एरिया फाइंड करेंगे। तो त्रिभुज का एरिया हो जाएगा एक बटे दो आधार गुणित ऊंचाई। आधार जीरो से थ्री तक है तो तीन हो जाएगा, और गुणित यहाँ से दो तक इसका ऊंचाई है तो दो टू टू कटेगा तो आ जाएगा थ्री। इस प्रकार से इस त्रिभुज का क्षेत्रफल कितना आ जाएगा, थ्री आएगा। उसके बाद यहाँ पर एक आयत देख रहे हो, इसका हमको क्षेत्रफल निकालना है। तो आयत का क्षेत्रफल लंबाई गुणित चौड़ाई होगा। तो यहाँ पर देखो लंबाई छः से चार तक, चार से छः तक, तो चार से छः तक मतलब कितना होगा, टू। तो लंबाई हो गया टू और गुणित चौड़ाई, चौड़ाई यहाँ से यहाँ तक है वन तक, यहाँ से यहाँ तक वन है तो वन होगा, that means ये कितना हो गया, टू हो गया। तो ये चौड़ाई दो आ गया। अब यहाँ पर त्रिभुज है, इसका क्षेत्रफल निकालें तो एक बटे दो आधार, आधार है ये चार से तीन मतलब वह एक होगा, और बटे ऊंचाई, यहाँ तक ऊंचाई है टू, तो टू टू कैंसिल आउट हो जाएगा और बचेगा वन। अभी इसको माइनस नहीं लेना है, माइनस है करके उसको क्षेत्रफल में हम माइनस करेंगे। इस प्रकार से तीन क्षेत्रफल मिलेगा, ये क्षेत्रफल मिलेगा तीन, ये वाला आयत का क्षेत्रफल दो मिलेगा और नीचे का त्रिभुज का क्षेत्रफल वन मिलेगा। जब हमको दूरी निकालना होगा तो दूरी अदिश राशि है तो दूरी में सभी को जोड़ा जाएगा, तो तीन धन दो धन एक, three plus two plus one that equal six. इस प्रकार से दूरी कितना निकल जाएगा, सिक्स निकल जाएगा। लेकिन जब हम विस्थापन निकालेंगे तो विस्थापन निकालेंगे तो चूंकि यह ऋणात्मक दिशा में है, वन को देखो, यह वन क्या है, मूल बिंदु से नीचे निगेटिव डायरेक्शन पर है, तो मूल बिंदु से नीचे निगेटिव डायरेक्शन में होने के कारण इसको हम क्या करेंगे, माइनस करेंगे। तो माइनस करेंगे तो कितना अपने को वैल्यू मिल जाएगा, ऊपर का मिल गया थ्री, इसके बाद फिर ये प्लस टू, तो थ्री प्लस टू और नीचे में कितना हो जाएगा, ये माइनस वन हो जाएगा। तो माइनस वन हो जाएगा, फाइव माइनस वन मतलब फोर होगा, ये फोर, ये इसका आंसर होगा। देखो आप लोग क्या क्या निकाल रहे थे, क्या क्या आप लोग निकाल रहे थे। तो इस तरह से दूरी और विस्थापन निकाला जाता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसी तरह के क्वेश्चन हमको कॉम्पिटिटिव में पूछे जाते हैं। इसी तरह का क्वेश्चन हमको कॉम्पिटिटिव में पूछा जाता है और बहुत तरह का क्वेश्चन इससे कवर होता है, बहुत ही तरह का क्वेश्चन इसमें से और कवर होता है। ठीक है, डिस्टेंस निकालने के लिए सबको जोड़ेंगे, ये वाला एरिया, ये वाला एरिया, ये वाला एरिया, इसको सबको हम जोड़ेंगे। क्यों? क्योंकि दूरी अदिश राशि है, तो अदिश राशि होने के कारण ये जो निगेटिव है उसको हम उसमें ऐड नहीं करेंगे। लेकिन जब विस्थापन निकालेंगे तो विस्थापन निकालने के लिए क्या करेंगे, हम विस्थापन के निगेटिव डायरेक्शन के एरिया को माइनस करेंगे। ऑफलाइन बैच ज्वाइन करने के लिए हमारे कोचिंग में आना पड़ेगा, ऑफलाइन बैच ज्वाइन करने के लिए कोचिंग में आना पड़ेगा, है ना।
क्लास ट्वेल्थ का क्लास इस क्लास के बाद तुरंत आठ बजे स्टार्ट होता है। सात बजे शाम को सात बजे हम इलेवन का क्लास लेते हैं और आठ बजे फिर हम ट्वेल्थ का क्लास लेते हैं। चलिए नेक्स्ट ग्राफ पढ़ें। फिर हमारा अगला ग्राफ है स्थिति समय graph, position time graph. Position time graph, ये ग्राफ थोड़ा बड़ा है, इसको थोड़ा ध्यान समझना। तो पहले हम ग्राफ ड्रा कर लें। नाम से क्लियर है कि पोजीशन और टाइम के बीच में ग्राफ ड्रा किया जाता है, इसलिए इसको स्थिति समय ग्राफ कहते हैं। तो एक ग्राफ सबसे पहले ड्रा करो आप। अब पोजीशन और टाइम के बीच में हमको ग्राफ ड्रा करना है। देखो यहाँ पर कौन कौन सा वैल्यू क्या है, ध्यान से समझो। ये एक्स एक्सिस में हम टाइम को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, एक्स अक्ष में हम टाइम ले रहे हैं, और ये वाई अक्ष है, इस वाई अक्ष में अब हम पोजीशन को ले रहे हैं। वेग नियत है, वेलोसिटी कांस्टेंट है, क्यों भी ये भी यूनिफॉर्म मोशन के लिए ग्राफ है, ठीक है। तो पोजीशन को हम ये देखो, यहाँ पर ये जो पोजीशन है ये टी टाइम पर पोजीशन है, ये तो मूल बिंदु है जीरो, तो टी टाइम पर इसका जो पोजीशन है वह क्या है, एक्स टी है। टी टाइम पर पोजीशन इसका एक्स टी है, और ये टी डैश, ये टी डैश है, तो टी डैश पर इसका जो पोजीशन है वह है X T dash. T time पर पोजीशन एक्स टी है और टी डैश टाइम पर इसका पोजीशन क्या है, एक्स टी डैश है। ये दो पोजीशन हमको मिले, भले ही वे कांस्टेंट है लेकिन पोजीशन कांस्टेंट नहीं हो सकता। ध्यान से सुनना, कभी-कभी स्टूडेंट समझते हैं ये दोनों ग्राफ को जब कंपेयर करते हैं तो बोलते हैं सर यहाँ तो स्ट्रेट लाइन था, जबकि ये भी क्या है, एक समान गति के लिए है। तो वेग नियत है, वेग बढ़ नहीं रहा है, लेकिन वेग नियत होने पर स्थिति कांस्टेंट नहीं हो सकता, पोजीशन कांस्टेंट हो नहीं सकता। यदि कोई पिंड गतिशील है तो पोजीशन तो बदलेगा, भले उसका वेग नियत हो चाहे उसका वेग परिवर्ती हो, दोनों कंडीशन में बॉडी अपना पोजीशन तो चेंज करेगा। तो टी टाइम पर, टी टाइम पर इसका पोजीशन एक्स टी है और टी डैश टाइम पर इसका पोजीशन क्या है, एक्स टी डैश है। अब हमने क्या किया है, यहां से अब इसका हम नाम दे देते हैं। ये सपोज ए पॉइंट है, ये सपोज ए डैश पॉइंट है, ये सपोज बी पॉइंट है, ये सपोज बी डैश पॉइंट है, और ये हमने सी पॉइंट लिया। तो ए डैश सी हमने यहाँ पर परपेंडिकुलर ड्रा किया है और इस एंगल को हमने थीटा लिया है। इस तरह से यहाँ पर हमने एक समकोण त्रिभुज बनाया है। क्यों बनाया है आगे हमको कैलकुलेशन में समझ में आएगा। इसके बाद इस ग्राफ को ड्रा करने के बाद हमारा सबसे पहला काम है कि हम ग्राफ के सभी दूरी को यहाँ पर रिप्रेजेंट करेंगे कि यहाँ पर कौन कौन सा वैल्यू क्या है। तो यहाँ पर मैं लिखता हूँ कि कौन कौन सा डिस्टेंस क्या है यहाँ करके, मैंने ग्राफ में हमको दिखाना है, तो ध्यान से समझना यहाँ पर कौन कौन सा डिस्टेंस क्या है। ये जो ए बी डिस्टेंस है, यहाँ पर जो ए बी डिस्टेंस है आप ग्राफ में देख रहे हो ए से बी तक, वह ए डैश सी के भी बराबर है।
वह ए डैश सी के बराबर है। और आप समझ सकते हो कि A B distance T dash minus T होगा, क्योंकि बाद का समय टी डैश है और प्रारंभिक समय टी है, तो टी डैश माइनस टी होगा। तो यहाँ करके आपको सबसे पहले इसको यहाँ रिप्रेजेंट करना है, ठीक है। ग्राफ में वैल्यू को रिप्रेजेंट करना सबसे इंपॉर्टेंट काम है। जब ऐसा सिस्टमेटिक आप इसको रिप्रेजेंट करोगे तभी आपको समझ में आएगा आगे का कैलकुलेशन, अदरवाइज आपको प्रॉब्लम होगा। तो मैं दूरियों को लिख रहा हूँ, ध्यान से समझना। ए बी हमने लिख लिया और A B A dash C के बराबर भी है। अब ए ए डैश किसके बराबर है, बी सी के बराबर है। तो ए ए डैश बी सी के बराबर है, A A dash B C के भी बराबर है। और यह क्या है, एक्स टी, मतलब यह टी टाइम पर पोजीशन को शो करता है एक्स टी। उसके बाद आप देखो नेक्स्ट कंडीशन क्या है, B B dash, B B dash. तो यहाँ पर जो बी बी डैश का वैल्यू है, बी से लेके बी डैश का, वो कितना है, एक्स टी डैश है। तो यह एक्स टी डैश के बराबर है। अब यदि हम यहाँ पर बी डैश सी का वैल्यू निकालना चाहें, यदि हम बी डैश सी का वैल्यू निकालना चाहें तो बी डैश सी क्या हो जाएगा, B B dash minus B C के बराबर होगा। ये हो जाएगा B B dash minus B C के, क्योंकि यहाँ से यहाँ तक का जो डिस्टेंस है उसमें इतने को हम माइनस करेंगे तो ये निकलेगा। तो बी बी डैश का वैल्यू क्या है, एक्स टी डैश है, ये एक्स टी डैश और माइनस बी सी का वैल्यू यहाँ से क्या है, एक्स टी है। इस प्रकार से हमने सभी दूरियों को यहाँ पर निकाला। कौन कौन सा दूरी निकाला एक बार रिपीट करता हूँ, ध्यान से सुनो। A B distance T dash minus T के बराबर है, A A dash distance X T के बराबर है, B B dash distance X T के बराबर है और B dash C distance X T dash minus X T के बराबर है। यहाँ ग्राफ में आप इसको समझ सकते हो। क्लियर। इस प्रकार से ग्राफ ड्रा करने के बाद, ग्राफ ड्रा करने के बाद सबसे पहला काम है हमारा ग्राफ में पूरी दूरियों को रिप्रेजेंट करना। अब हम इसका करें गणना। अब हम इसकी गणना करें तो गणना करने के लिए सबसे पहले क्या करेंगे हम, यहाँ पर चूंकि हमको वेलोसिटी पोजीशन और टाइम के बीच में ग्राफ ड्रा किया है तो हम यहाँ पर निकालेंगे वेग। तो हम यहाँ पर गणना करेंगे वेग का, और वेग बराबर हो जाएगा विस्थापन बटे समय। तो वेग बराबर विस्थापन बटे समय, विस्थापन बटे समय, दैट इक्वल विस्थापन क्या होगा, अंतिम स्थिति ऋण प्रारंभिक स्थिति। तो अंतिम स्थिति होगा एक्स टी डैश माइनस प्रारंभिक स्थिति होगा एक्स टी, तो X T dash minus X T, बाद की स्थिति ऋण प्रारंभिक स्थिति। इसके बाद समय, तो समय बाद का समय टी डैश और माइनस प्रारंभिक समय टी, तो टी डैश माइनस टी होगा, दैट इक्वल आगे हम इसको सॉल्व करें तो X T dash minus X T, X T dash minus X T, यहाँ पर हमने दूरी में क्या निकाला है, बी डैश सी के बराबर निकाला है। तो इसको हम लिख सकते हैं बी डैश सी बटे टी डैश माइनस टी, तो टी डैश माइनस टी का जो वैल्यू है वह ए बी के बराबर है। तो बी डैश सी अपान क्या होगा, ए बी होगा, तो B dash C upon A B हो जाएगा। अब यहाँ पर आप फिगर में देखो कि इसलिए ये जो वेलोसिटी है, अब ध्यान देना इस चित्र में आओ, ये जो बी डैश सी है, ये बी डैश सी है और ये क्या है ए बी, और ए बी को हम क्या लिख सकते हैं, ए डैश सी के बराबर भी लिख सकते हैं। मतलब आगे हम इसको क्या लिख सकते हैं, B dash C upon A C, क्योंकि दोनों आपस में बराबर है। देखो मैंने यहीं पर शो कर दिया है कि ए बी जो है वह ए डैश सी के बराबर है, तो उसको हम ए डैश सी भी लिख सकते हैं, ए डैश सी। अब यहाँ पर इस त्रिभुज को देखो, इस त्रिभुज में बी डैश सी बटे ए डैश सी मतलब लंब बटे आधार, उस त्रिभुज में लंब बटे आधार, और लंब बटे आधार क्या होता है, टेन थीटा होता है। इस प्रकार से हम इसको क्या लिख सकते हैं, टेन थीटा। तो v बराबर हो जाएगा टेन थीटा। ये इस ग्राफ से रिजल्ट निकलता है और इस टेन थीटा को हम ग्राफ की प्रवणता कहते हैं या ढाल कहते हैं। इसको हम यदि सामान्य बोलचाल की भाषा में बोले तो ढाल बोला जाता है, लेकिन हम इसको साइंटिफिक लैंग्वेज में प्रवणता कहते हैं। प्रवणता इंग्लिश में ग्रेडियंट, इसका बोला जाता है gradient. V equal to tan theta, ये ढाल या प्रवणता कहलाता है जिसको हम ग्रेडियंट कहते हैं। तो v बराबर टेन थीटा, ठीक है। हाँ, अब हम देखते हैं नेक्स्ट ग्राफ, वो है एक समान त्वरित गति के लिए। अब यहां पर जो ग्राफ है उसमें कॉन्सेप्ट चेंज हो रहा है। क्या हो रहा है, एक समान त्वरित गति, ये मैं हाईलाइट किया, त्वरित गति मतलब यहां पर क्या हो रहा है, त्वरण हो रहा है। यहां पर पिंड में त्वरण हो रहा है और यहां पर हमको ग्राफ ड्रा करना है, किसके किसके बीच में, वेग और समय के बीच में ग्राफ ड्रा करना है। एक समान त्वरित गति के लिए हमको वेग और समय में ग्राफ ड्रा करना है, ठीक है। चलिए, तो ये ग्राफ पहले हम बना लें और उसके बाद फिर हम इसको, ग्राफ लगभग अभी वैसे ही बनेगा जैसे मैंने अभी आपको बताया था, बस इसमें त्वरित गति है, वेलोसिटी चेंज होगा। हम्म, यहां पर देखो, इस एक्स एक्सिस में टाइम को रिप्रेजेंट किया गया है, एक्स एक्सिस में टाइम, और ये जो वाई एक्सिस है इसमें यहां पर वेलोसिटी को रिप्रेजेंट किया गया है, यहां पर वेलोसिटी को रिप्रेजेंट किया गया है v को। ये ओरिजिन है टी टाइम पर, ये टी टाइम है, टी टाइम पर इसका वेलोसिटी क्या है, वी टी है, टी टाइम पर इसका वेलोसिटी v है, और टाइम जब टी डैश हो जाता है तो टी डैश टाइम पर इसका वेलोसिटी हो जाता है वी टी डैश। ये आप समझते जाओ कि किस टाइम पर क्या हो रहा है। तो टी टाइम पर V T, T dash time पर वी टी डैश।
इस पॉइंट का नाम हमने ए दिया, इस पॉइंट का नाम हमने ए डैश दिया, इस पॉइंट का नाम बी दिया, इसका हमने बी डैश दिया, और यह पॉइंट क्या है, सी है। इस तरह से ये सी पॉइंट है। अब यहाँ पर देखो, ये कोण को हमने थीटा ले लिया, तो इससे पहले आपने जो ग्राफ पढ़ा है 90% यह उसी तरह है, बस इसमें डिफरेंस ये है कि चूंकि ये त्वरित गति है, मतलब इसमें वेग परिवर्तन हो रहा है, वेग में परिवर्तन हो रहा है, यहाँ वेग नियत नहीं है, इसलिए इसका टी टाइम पर वेग वी टी है और टी डैश टाइम पर वेग वी टी डैश है, और यहाँ पर वेलोसिटी और टाइम। देखो सब ग्राफ एक जैसे लगने लगते हैं जब आप उसको ध्यान से नहीं पढ़ोगे। ग्राफ को हल्के में मत लेना, ग्राफ को हल्के में मत लेना, नहीं तो आपको बाद में पता चलेगा कि आपने क्या मिस कर दिया, आपको बाद में पता चलेगा कि आपने क्या मिस कर दिया, अभी पता नहीं चलेगा। तो अब यहाँ लिखो, सभी वैल्यू को लिखो यहाँ करके, यहाँ पर जो जो भी वैल्यू है वो सब वैल्यू यहाँ पर लिखो। तो जैसे मैं अभी बताया सब वही है, A B A dash C के बराबर है, तो यहाँ पर जो ए बी है वह ए डैश सी के बराबर है, जो कि टी डैश माइनस टी है, ये होगा। उसके बाद ए ए डैश क्या है यहाँ पर, ए ए डैश यहाँ पर वी टी है। फिर बी बी डैश क्या है, B B dash V T dash के बराबर है। इसके बाद देखो ये जो बी बी डैश है इसमें हम निकाल लें फिर क्या, B dash C, B dash C निकालें तो वह B B dash minus B B dash minus B dash C के बराबर होगा, जिसको हम क्या लिख सकते हैं, V T dash minus V T, V T dash minus V T, ऐसा लिखते हैं। तो ये हमने वही काम किया जो अभी हमने इससे पहले किया था। वहां पर हम वेग निकाले थे, यहां पर हम त्वरण निकालेंगे। तो गणना करते हैं त्वरण का, गणना करेंगे त्वरण। तो त्वरण बराबर क्या होता है, वेग परिवर्तन बटे समय, वेग परिवर्तन बटे समय। तो वेग परिवर्तन बटे समय, तो हम यहां पर लिखें v इक्वल टू वेग, सॉरी त्वरण a, त्वरण a बराबर वेग परिवर्तन मतलब अंतिम वेग v t डैश माइनस प्रारंभिक वेग v t और बटे t डैश माइनस टी, ऐसा होगा। That implies a equal V T dash minus V T. यहाँ पर देखो V T dash minus V T किसके बराबर है, बी डैश सी के बराबर है, बी डैश सी के बराबर है और बटे टी डैश माइनस टी। तो टी डैश माइनस टी किसके बराबर है, मैं डायरेक्ट लिख रहा हूं ए डैश सी के बराबर है।
ए डैश सी के बराबर है। अब आप इस त्रिभुज में देखो, जैसे हमने अभी तो रिपीट है उसका पूरा वही वही चल रहा है, तो B dash C upon A dash C क्या होगा, टेन थीटा के बराबर होगा। तो देयरफॉर यहां से मिल जाएगा A equal to tan theta. मतलब इस ग्राफ में त्वरण जो है वह प्रवणता के, ग्राफ के प्रवणता के बराबर होता है या ग्राफ के ढाल के बराबर होता है। इस केस में वेग जो है प्रवणता के बराबर होता है और इस केस में त्वरण जो है वह प्रवणता के बरा-, प्रवणता के बराबर होता है, क्योंकि यहां पर क्या हो रहा है, त्वरित गति हो रहा है, प्रवणता या ग्राफ की ढाल। यह है A equal to tan theta. लेकिन इसमें एक और कैलकुलेशन है और वो कैलकुलेशन है विस्थापन का। तो यहां पर हम एक और कैलकुलेशन करेंगे विस्थापन के लिए। पहले यहां तक आप लिखो या इसका स्क्रीनशॉट लो, फिर नेक्स्ट कैलकुलेशन हम स्टार्ट करते हैं। ये स्क्रीनशॉट ले लो आप एक बार। अब हम देखें यहां पर इस चित्र में आप देखो, यहां पर जो आकृति बनी है कंप्लीट, वह क्या है, एक ट्रेपेजियम है। ट्रेपेजियम मतलब समलंब चतुर्भुज, और उसका नाम है A, A dash, B dash, B. यह एक समलंब चतुर्भुज है। इसका कैलकुलेशन अलग-अलग तरीके से भी निकाल सकते हैं। हम ट्राइंगल का एरिया और यहाँ पर नीचे में उसके नीचे जो आयत है रेक्टेंगल उसका एरिया, दोनों एरिया निकाल के भी लिख सकते हैं। लेकिन हम यहाँ पर निकाल रहे हैं समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल। तो समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल हम कैसे निकालेंगे, देखो कैलकुलेशन नंबर टू, दूसरा नंबर का कैलकुलेशन, समलंब चतुर्भुज ए, क्या नाम है, A, A dash B dash B, A, A dash B dash B का क्षेत्रफल, इसका हम निकाल लेते हैं क्षेत्रफल। तो हम समलंब चतुर्भुज A, A dash B dash B का क्षेत्रफल क्या होगा, हम जानते हैं कि समलंब चतुर्भुज का जो क्षेत्रफल होता है वह एक बटे दो दोनों समांतर भुजाओं की लंबाइयों का योग, ये फार्मूला है। तो दोनों समांतर भुजा है ए ए डैश और बी बी डैश, तो दोनों समांतर भुजाओं के लंबाइयों का योग मतलब A A dash plus B B dash, A A dash plus B B dash into, into होता है क्या, उनके बीच की दूरी। तो उनके बीच की दूरी कितना हो जाएगा, यहां से यहां तक, जो कि ए डैश सी के बराबर है। ये जो दूरी है वह ए डैश सी के बराबर है, ठीक है, या ए बी के बराबर है, एक ही मतलब है। तो दोनों के बीच की दूरी को हम क्या कह सकते हैं, ए बी।
इसको हम क्या कर सकते हैं, ए बी, ये हमने मान भर दिया। दैट इक्वल, अब इसका वैल्यू को हम पुटअप करें तो one upon two A A dash, यहाँ पर ए ए डैश का वैल्यू क्या होगा, ए ए डैश देखो ये क्या है, वी टी है, तो ए ए डैश का वैल्यू हम यहाँ पर पुटअप कर देते हैं क्या, वी टी और plus B B dash, B B dash का वैल्यू क्या है, वी टी डैश, ये है वी टी डैश, ये वैल्यू हमने पुट कर दिया। और ए बी क्या है देखो, ए बी ग्राफ से देखो, ग्राफ में लिखा है A B T dash minus T के बराबर है, तो ये हो जाएगा टी डैश माइनस टी, ये होगा। That equal one upon two. अब इसको हम क्या लिख सकते हैं, देखो ये अंतिम वेग है, ये वी टी डैश क्या है, वो अंतिम वेग है, और हमको सूत्र पता है कि अंतिम वेग v बराबर होता है u plus A T, v equal to u plus A T, मतलब इसको हम चाहें तो क्या लिख सकते हैं, अंतिम वेग को हम लिख सकते हैं वी टी और प्रारंभिक वेग को लिख सकते हैं v A, V T dash, इसको लिख सकते हैं वी टी, और त्वरण तो ए होगा और इसको लिख सकते हैं टी डैश माइनस टी, ऐसा लिखा जा सकता है गति के प्रथम समीकरण से, क्योंकि अंतिम वेग को वी टी डैश कहेंगे, यहाँ पर अंतिम वेग वी टी डैश है और प्रारंभिक वेग वी टी है, टी प्रारंभिक समय है और त्वरण तो त्वरण होगा और समय है टी डैश माइनस टी। तो यहाँ पर ये जो वी टी डैश है उसको उतना लिखा जा सकता है। तो अगला स्टेप हमारा क्या हो जाएगा, ये होगा वी टी प्लस, इसको हम वहां से लिखें तो ये हो जाएगा V T plus A into T dash minus T, ये, और यहाँ पर ये हो जाएगा टी डैश माइनस टी, ऐसा होगा। दैट इक्वल, आगे हम इसको मल्टीप्लाई करें तो इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो वन अपॉइंट टू ये क्या हो जाएगा वी टी और into T dash minus T, ये होगा। आगे हम इसको, सॉरी पहले हम दोनों को ऐड कर लेते हैं, ये वी टी ये भी वी टी, तो V T plus V T two V T हो जाएगा, टू वी टी इसके साथ में कटेगा तो ये हो जाएगा वी टी और into T dash minus T, ऐसा होगा, और प्लस इसके साथ में गुणा होगा तो वन अपॉइंट टू ए और इसका इसके साथ मल्टीप्लाई होकर टी डैश माइनस टी का होल स्क्वायर हो जाएगा। अब यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट बात आप ध्यान देना, वो ये है कि देखो एक बात तो मैंने आपको ये बताया, दूसरी बात यहाँ पर मैं बता रहा हूँ, जैसे एस इक्वल टू अपने पास होता है U T plus half A T square, ये है गति का द्वितीय समीकरण। तो गति के द्वितीय समीकरण को यहाँ पर जब हम यूज करेंगे तो एस जो होता है वह यू मतलब प्रारंभिक वेग, तो ये हो जाएगा वी टी और into T dash minus T ये होगा, और plus one upon two A और टाइम है टी डैश माइनस टी का होल स्क्वायर। दैट मीन्स यहाँ पर जो आया है इसको गौर करना, ये V T into T dash minus T, ये V two V T into T dash minus T plus half A T dash minus T का होल स्क्वायर, तो half A T dash minus T का होल स्क्वायर ये होगा। कुल मिला के इतने पूरे को, इतने पूरे को हम क्या लिख सकते हैं, विस्थापन लिख सकते हैं।
तो हो जाएगा बराबर विस्थापन, यह विस्थापन s के बराबर हो जाएगा। इसका मतलब क्या हुआ कि इस ग्राफ में, इस ग्राफ में जो समलंब चतुर्भुज बना है या जो भी एरिया है उसका जो क्षेत्रफल है वह विस्थापन के बराबर होता है। जैसे आपको एग्जाम में पूछे कि सिद्ध करो एक समान त्वरित गति के लिए वेग प्रवणता के बराबर होता है, तो यहां तक प्रूफ करोगे। लेकिन आपको यदि यह पूछे कि एक समान त्वरित गति के लिए यदि विस्थापन कितना होता है, तो उसमें बने समलंब चतुर्भुज के क्षेत्रफल या समलंब चतुर्भुज ना भी हो तो जो भी एरिया वहां पर इनक्लोज हुआ है उसके क्षेत्रफल के बराबर होता है। ओके, तो यह है हमारा। लेकिन वहां पर हम सिर्फ समीकरण पढ़ते हैं और यहां पर हमको क्या करना है, पूरा समीकरण को डिराइव भी करना है। गति के समीकरण, इक्वेशन ऑफ मोशन। गति के तीन समीकरण होते हैं। गति के तीनों समीकरण का पहले हम आपको बेसिक इंट्रोडक्शन दे दें, उसके बाद हम वन बाय वन उनको प्रूफ करेंगे। तो गति के तीन समीकरण जो कि पांच वेरिएबल से मिलकर बनते हैं, किन पांच वेरिएबल से? वास्तव में गति का समीकरण u, v, a, s, t और d, एक दो तीन चार पाँच छः, छह वेरिएबल को मिला के गति का समीकरण बनता है। यहाँ पर इन छह वेरिएबल का आपस में संबंध जो होता है वो गति का समीकरण बनता है। अभी मैं बताता हूँ कि कौन कौन सा वैल्यू क्या है, जिसमें गति का पहला समीकरण होता है v equal to u plus a into t। V equal to u plus a into t गति का प्रथम समीकरण होता है। गति का द्वितीय समीकरण है s equal u t plus one upon two a t square. ये d नहीं ना, d को हमने s लिख दिया है, d को हमने s लिख दिया है। जनरली हम डिस्टेंस को d से या s से रिप्रेजेंट करते हैं, यहाँ से s से किया है तो पांच वेरिएबल से मिलकर बनता है, सॉरी सिक्स नहीं पांच, वन टू थ्री फोर फाइव। इसके बाद गति का जो तीसरा समीकरण होता है वो होता है v square equal to u square plus two a s. ये गति के तीन समीकरण होते हैं और गति के इन तीन समीकरणों में कौन कौन सा वेरिएबल क्या है ये हम एक बार यहाँ पर लिख देते हैं। यहाँ पर u मतलब होता है प्रारंभिक वेग, u मतलब प्रारंभिक, ओके। तो यहाँ पर देखो u प्रारंभिक वेग होता है और इसको हम इंग्लिश में बोलते हैं इनिशियल वेलोसिटी, इसको इनिशियल वेलोसिटी कहते हैं। U प्रारंभिक वेग होता है यहाँ पर। इसके बाद v होता है अंतिम वेग, ये होता है अंतिम वेग, इसको बोलते हैं फाइनल वेलोसिटी, ये फाइनल वेलोसिटी है। इसके बाद a होता है त्वरण, a त्वरण होता है, इसको इंग्लिश में बोलते हैं एक्सेलरेशन, ये एक्सेलरेशन है। और t क्या होता है, समय, मतलब टाइम, और एस होता है विस्थापन, विस्थापन मतलब डिस्प्लेसमेंट। ये गति के तीन समीकरण होते हैं। इस प्रकार से देखो, ये जो गति के तीन समीकरण होते हैं, इन तीन समीकरणों की विशेषता क्या है, बहुत गौर से आप ध्यान से समझना। जो पांच वेरिएबल्स मैंने ऊपर में लिखा है, यू, वी, ए, एस और टी, ये फाइव वेरिएबल्स हमने ऊपर में जो लिखा हुआ है, ये फाइव वेरिएबल्स में हर समीकरण चार वेरिएबल से मिलके बना है। यहां पर आप देख रहे होंगे एक, दो, तीन, चार, पांच हैं, लेकिन हर समीकरण चार से मिलके बना हुआ है। वन, टू, थ्री, फोर, इसमें कौन गायब है? पहले समीकरण में एस गायब है, दूसरा समीकरण देखो, दूसरे समीकरण में वी गायब है, और तीसरे समीकरण में देखो यहां पर टी गायब है। इस प्रकार से आप देखो कि गति का प्रथम समीकरण में दूरी नहीं है, गति के द्वितीय समीकरण में अंतिम वेग नहीं है, और गति के तृतीय समीकरण में टी नहीं है। और एक फैक्टर ऐसा है जो सब में कॉमन है, एक फैक्टर ऐसा है जो सब में कॉमन है, वो क्या है? ए। यहां पर आप देखो ए सब में कॉमन है, यहां भी ए है, यहां भी ए है और यहां भी ए है, ठीक है। और यू सब में कॉमन है, यू यहां भी है, यहां भी है और यहां भी है, तीनों समीकरण में यू है। देखो गति के समीकरण को रट लेने बस से काम नहीं चलेगा कि गति का समीकरण तो मुझे याद है बस, ऐसा नहीं। बहुत बार स्टूडेंट मुझसे पूछते हैं कि सर गति के समीकरण पर बेस्ड जब हम न्यूमेरिकल लगाते हैं तो हमको ये समझ में नहीं आता कि कहाँ पर कौन सा समीकरण उपयोग करें। ये अभी तक मुझसे बहुत से स्टूडेंट्स ने पूछा है। तो उसका वजह यह है कि आप समीकरण को याद कर लेते हो, समझते नहीं, उस पर डिस्कशन नहीं करते। तो यहाँ पर मैं उस पर थोड़ा डिस्कशन कर रहा हूँ, उसके बाद हमको सबको डिराइव तो करना ही है अभी, लेकिन हम उस पर थोड़ा सा डिस्कशन कर ले। पहले डिस्कशन ये है कि आपको उस कंडीशन में कौन सा गति का समीकरण लगाना है न्यूमेरिकल में, ये जानने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि क्या क्या आपके इक्वेशन में दिया है। बाय the way आपके इक्वेशन में दूरी नहीं दिया है, बाय the way आपके इक्वेशन में दूरी नहीं दिया है तो आप निश्चित रूप से समझ लो कि आपको पहला समीकरण लगाना है। यदि आपके इक्वेशन में अंतिम वेग नहीं दिया है तो आपको द्वितीय लगाना है, और समय नहीं दिया है तो आपको तृतीय समीकरण लगाना है। इस बात को आपको ध्यान में रखना है। और उसके बाद ए और यू तो सब में कॉमन होता है, बाकी न्यूमेरिकल कराते समय आपको बताऊंगा। और ये इस वेरिएबल्स के नाम हैं, इतना आप ध्यान में रखोगे। अब हम इसको वन बाय वन प्रूफ करेंगे। तो इसको प्रूफ करने के तीन तरीके हैं। एक तो बहुत साधारण से तरीका है जो इसके बेसिक फार्मूला पर डिपेंडेंट है। और दूसरा है ग्राफिकल मेथड, जो ग्राफ की सहायता से प्रूफ किया जाता है। और तीसरा है कैलकुलस का मेथड, जो कि अवकलन समाकलन के सहायता से प्रूफ किया जाता है। तो कभी आपको एग्जाम में टीचर यदि गति का समीकरण को सिद्ध करो बोले तो आप इसमें से किसी भी विधि से प्रूफ कर सकते हो। लेकिन यदि एग्जाम में टीचर आपसे ये पूछे कि गति के समीकरण को ग्राफी विधि से सिद्ध करो तो आपको ग्राफी विधि से सिद्ध करना पड़ेगा। और यदि वो बोले कि आप उसको समाकलन विधि से या कैलकुलस की विधि से प्रूफ करो तो आपको वैसे ही करना होगा। दैट मीन्स यदि क्वेश्चन में मेथड डिक्लेयर है तो आपको उसी मेथड से करना चाहिए, और मेथड डिक्लेयर नहीं है तो आप वहां पर फ्री हो, जो मेथड आपको अच्छा लगता है उससे आप कर सकते हो। ठीक है, चलिए तो यहाँ पर हम इसका प्रूफ देखते हैं और वन बाय वन। सबसे पहले मेथड फर्स्ट। मेथड फर्स्ट का कोई नाम नहीं है, इसको मैं मेथड फर्स्ट ही कह देता हूं, जो इसके बेसिक फार्मूला पर है। वास्तव में मेथड फर्स्ट को मैं कहूं तो किस पर बेस्ड है ये, इसके बेसिक फार्मूला पर। बेसिक फार्मूला पर। तो सबसे पहले हम प्रूफ करते हैं फर्स्ट इक्वेशन। सबसे पहले हम गति का प्रथम समीकरण जो कि है v equal u plus A T, इसको हम करते हैं प्रूफ। तो बहुत छोटा सा दो लाइन का इसका प्रूफ है, दो लाइन का इसका प्रूफ है, कुछ नहीं। सबसे पहले माना कि लिख लेंगे, माना कि में अपन वेरिएबल्स को बता देंगे कि u क्या है, v क्या है, f क्या है, t क्या है, सब हम समझा देंगे। उसके बाद सीधा सीधा हम इसका फार्मूला यूज करेंगे। कौन सा फार्मूला यूज करेंगे, त्वरण का। तो चूंकि हमको मालूम है कि त्वरण हमने इसके पहले वाले क्लास में पढ़ा है, त्वरण a बराबर होता है वेग परिवर्तन बटे समय। तो वेग परिवर्तन क्या होगा, अंतिम वेग ऋण प्रारंभिक वेग बटे t, ये होगा। दैट इंप्लाइज अब हम क्या करें, t को इधर ट्रांसफर कर दें तो a इंटू टी हो जाएगा और इस साइड में हो जाएगा v minus u। That implies यहां से देखो, इसको यदि हम इधर ट्रांसफर करें u को तो यहां पर हो जाएगा v equal u plus a into t। तो v equal to u, u plus A T, ये क्या हो जाएगा, इसका गति का प्रथम समीकरण होगा, गति का प्रथम समीकरण होगा। ये है first equation of motion. Clear, कोई प्रॉब्लम यहां तक? तो पहला इक्वेशन तो बहुत आसान है, आप ऐसे ही समझ सकते हो। पहला इक्वेशन बिल्कुल दो लाइन का है। सेकंड इक्वेशन ऑफ मोशन, गति का द्वितीय समीकरण क्या होता है, s equal U T plus half A T square, ये गति का द्वितीय समीकरण होता है। अब इसको हम प्रूफ करें गति के द्वितीय समीकरण को, तो इसको किस प्रकार से प्रूफ करते हैं देखो। गति के द्वितीय समीकरण को प्रूफ करने के लिए हम वेलोसिटी का फार्मूला लगाते हैं, वेग का फार्मूला लगाते हैं। तो वेग का फार्मूला क्या होता है, चूंकि हमको पता है कि v equal to होता है ds upon d t, v equal to d s upon d t. अब हम इसको s के लिए सॉल्व कर लें तो dt को इधर ट्रांसफर करेंगे तो दैट इम्प्लाइज, अच्छा एक मिनट, अभी तो मैं आपको जनरल मेथड समझा रहा हूँ, मैं कैलकुलस में चला गया था, सॉरी <laughs> मैं कैलकुलस के मेथड पर चला गया तो मुझे बाद में बताना है इसको। अभी तो हम जनरल मेथड पर चल रहे हैं ना। ये मैंने लिखा है बेसिक फार्मूला पर बेस्ड या जनरल मेथड, ये जनरल मेथड है, ठीक है। चलिए, तो उसके लिए हमको क्या करना है, सबसे पहले हमको निकालना है यहाँ पर औसत वेग। सबसे पहले अपने को औसत वेग निकालना है, इसको मैं कह दिया v एवरेज। औसत वेग क्यों निकालना है, क्योंकि यहाँ पर हमको दो वेलोसिटी के अंतिम वेग और प्रारंभिक वेग के बेस पर हमको फार्मूला फाइंड करना है, क्योंकि कभी भी हमको विस्थापन निकालना है तो दो उसमें वेग होगा, फाइनल वेलोसिटी होगा और इनिशियल वेलोसिटी होगा। तो यहाँ पर औसत वेग इक्वल टू कितना हो जाएगा, u plus v upon two, अंतिम वेग धन प्रारंभिक वेग बटे दो, ये होगा। अब इसकी सहायता से औसत वेग को यदि हम दूरी में चेंज करें विस्थापन में, तो चूंकि अपने को पता है कि दूरी बराबर या वेग बराबर हम लिख सकते हैं, या सीधा दूरी बटे वेग भी इसको लिख सकते हैं। तो औसत वेग को हम क्या लिख सकते हैं, वेग बराबर दूरी बटे समय है तो s अपान टी लिख सकते हैं। तो s upon t equal to ये हो जाएगा u plus v upon two, क्योंकि हमने वेग को क्या लिख लिया, s अपान टी लिख लिया, क्योंकि वेग बराबर दूरी बटे समय होता है। दैट इंप्लाइज, अब इसको आगे हम सॉल्व करें तो s इक्वल टी को उधर ट्रांसफर कर दें, और टी को उधर ट्रांसफर करने के साथ साथ यहाँ पर जो ये v का मान है, जो कि गति के प्रथम समीकरण से v बराबर u प्लस ए टी लिख सकते हैं। ऐसा हम क्यों कर रहे हैं, क्योंकि हमको जो प्रूफ करना है उसमें केवल u है, v नहीं है, तो v को हमको यहाँ से एलिमिनेट करना पड़ेगा, मतलब उसको प्रतिस्थापित करना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पर हमने क्या कर दिया, ये तो u का u रहने दिया और v को लिख दिया u प्लस ए टी, ये v को अपान टू और इस t को ट्रांसफर करके इधर लिख दिया। इस तरह से हमने उसको पक्षांतर कर दिया। अब आगे इसको हम सरल करें तो सरल करें तो क्या होगा, देखो यहाँ पर, यहाँ पर u प्लस यू क्या होगा, टू you, तो ये हो जाएगा s equal to u plus a into t upon two into t. That implies, आगे सॉल्व करें s इक्वल टू का दोनों में भाग दे दो तो टू कट जाएगा और u प्लस ये हो जाएगा one upon two A T, और ब्रैकेट के बाहर में क्या है t। अब ब्रैकेट के बाहर में t है उसको अंदर मल्टीप्लाई कर देते हैं, तब हमको क्या मिल जाएगा, that implies s equal to u into t plus one upon two A T square. ये हो जाएगा गति का द्वितीय समीकरण।
गति का द्वितीय समीकरण s equal to U T plus half A T square. Clear? Third equation of motion, गति का तृतीय समीकरण, और ये होता है v square equal to U square plus two A S. ये गति का तृतीय समीकरण होता है और इसको हम कैसे प्रूफ कर सकते हैं ये देखो। इसको प्रूफ करने के लिए हम क्या करते हैं, गति के प्रथम समीकरण को लेते हैं सबसे पहले। तो गति के प्रथम समीकरण से, गति के प्रथम समीकरण से, गति के प्रथम समीकरण को ले लो और ये होता है v equal to U plus A into T. अब इसके दोनों पक्षों का वर्ग कर दो, तो दोनों पक्षों का वर्ग करेंगे तो v स्क्वायर इक्वल टू हो जाएगा u plus A into T का होल स्क्वायर, ये होगा। दैट इंप्लाइज, अब इसका यदि पूर्ण वर्ग करें तो ये हो जाएगा v स्क्वायर, इसका पूर्ण करें तो u square plus two A B होता है, तो हो जाएगा two U A into T और प्लस इसका स्क्वायर मतलब ए स्क्वायर टी स्क्वायर, ये हो जाएगा। इस तरह से आप देखो v square equal to U square plus two U A T plus A square T square. आगे इसको हम सिंप्लीफाई करें तो दैट इंप्लाइज ये हो जाएगा v square equal to U square. अब यहाँ पर बहुत ध्यान से समझना आप, ये दोनों पार्ट को देखो, इसमें टू यू टू ए दोनों में हम टू ए कॉमन कर लेते हैं, ए तो दोनों में है, टू दोनों में नहीं है तो उसमें भाग हो जाएगा। तो यहाँ से यदि हम टू ए कॉमन कर लें तो बचेगा क्या, ये थोड़ा ध्यान से समझना। मैंने कॉमन कर लिया टू ए, ओके सॉरी, तो टू ए जब मैं कॉमन कर लूंगा तो टू ए कॉमन करने से यहां से क्या बचेगा, यू टी, ये बचेगा यू टी और प्लस आगे क्या बचेगा देखो, यहां से एक ए कॉमन हो गया है और टू को हमने कॉमन किया, तो जब भी हम किसी चीज को कॉमन करते हैं तो उसका डिवाइड होता है, क्योंकि वहां टू तो है नहीं, तो टू का वहां पर डिवाइड होगा, तो टू डिवाइड होने से वन अपॉइंट टू और हो जाएगा ए टी स्क्वायर, ये हो गया। अब आप बताइए इसको, ये जो लिखा हूं मैं U T plus half A T square, इसको क्या लिखा जा सकता है, एस। वेरी गुड, बहुत अच्छा, क्या लिखा जा सकता है उसको, एस लिखा जा सकता है। तो दैट इंप्लाइज अब हमारा नेक्स्ट स्टेप हो जाएगा v square equal to U square plus two A S और ये प्रूव्ड हो जाएगा, एक गति का तृतीय समीकरण प्रूफ हो जाएगा। इस प्रकार से आप देखो गति का तृतीय समीकरण ये प्रूफ हो जाएगा। मैं इसका क्लास स्टार्ट करूंगा, आप लोग परेशान मत होइए, बस अभी मेरे को दो तीन दिन के लिए बाहर जाना है, वहां से आके मैं तुरंत स्टार्ट करूंगा। शुरुआत से मैं इसको एक्सरसाइज कराऊंगा, आप चिंता मत करो। अभी मैंने क्लास स्टार्ट किया था, लेकिन अब मैं शुरू से उसके पूरे एक्सरसाइज को कराऊंगा आपको एनसीईआरटी का बुक का।
कोई प्रॉब्लम यहाँ तक? बिल्कुल स्क्रीनशॉट ले लीजिए, आप लोग को स्क्रीनशॉट लेना है तो। तो ये हमने गति के तीनों समीकरण को इसके बेसिक कॉन्सेप्ट वाले मेथड से या जनरल मेथड से हमने इसको प्रूफ किया। अब हम देखते हैं ग्राफी विधि। सेकंड है ग्राफिकल मेथड। यदि एग्जाम में आपके टीचर ग्राफी विधि से सिद्ध करने के लिए बोले तो आपको इस क्वेश्चन को ग्राफी विधि से सिद्ध करना पड़ेगा, तभी आपको इसमें मार्क्स मिलेंगे, अदरवाइज आपको इसमें मार्क्स नहीं मिलेंगे। क्योंकि जब मेथड डिक्लेयर हो जाता है तो मेथड वही यूज करना पड़ता है जो पूछा गया है। ठीक है, तो यहाँ पर देखो ग्राफी विधि, ग्राफी विधि से तीनों समीकरण को प्रूफ करने के लिए सबसे पहले हमें ग्राफ बनाएंगे और ये ग्राफ तीनों को प्रूफ करने में काम आएगा। ऐसा नहीं कि तीनों के लिए तीन अलग अलग ग्राफ बनाना पड़ेगा। इसमें सबसे अच्छी बात यह है कि एक ही ग्राफ से तीनों प्रूफ होंगे, तो ग्राफ एक रहेगा और उस एक ग्राफ से आप तीनों को प्रूफ कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले हमें ग्राफ बना लें। ये क्योंकि सब चीज़ ग्राफ पर ही बेस्ड है तो ग्राफ तो आपको ध्यान से समझना पड़ेगा। यहाँ से हम परपेंडिकुलर ड्रा करेंगे। ये जो मैं पिछले क्लास में ग्राफ पढ़ाया था वही है वेलोसिटी टाइम ग्राफ। ये वीटी ग्राफ है, मतलब इसमें एक्स एक्सिस में टाइम को रिप्रेजेंट किया गया है और ये जो वाई एक्सिस है इसमें वेलोसिटी को। तो दो वेलोसिटी को रिप्रेजेंट किया गया है, एक इनिशियल वेलोसिटी ये यू है और दूसरा वेलोसिटी जो है उसको भी मैं यहाँ पर डॉटेड लाइन से शो कर दूं। ग्राफ को ध्यान से समझना ना। ये एक वेलोसिटी ये है जो कि अंतिम वेग है v, ये अंतिम वेग मान लो v है। ये मूल बिंदु है O, इस पॉइंट का नाम हमने दे दिया सपोज, इस पॉइंट का नाम दे दिया A, इस पॉइंट का नाम हमने सपोज B दे दिया, इस पॉइंट का नाम हमने C दे दिया और ये कोण सपोज क्या है, थीटा है। ये प्रारंभिक वेग है, ये अंतिम वेग है और यहाँ से यहाँ तक का जो समय है वो मान लो स्मॉल टी है। इस प्रकार से हम एक ग्राफ ड्रा कर लेते हैं जो कि वेलोसिटी टाइम ग्राफ है। क्लियर? तो वेलोसिटी टाइम ग्राफ ड्रा करने के बाद और बिंदुओं का नाम दे देते हैं। मान लो इस बिंदु का नाम डी दे देते हैं, इस बिंदु का भी जरूरत पड़ेगा, इसका नाम डी दे दिया, ये तो ऑलरेडी ओ है, तो सारे पॉइंट्स का मैंने नाम दे दिया। अब इसमें हम एक एक करके प्रूफ करते जाते हैं, पहला, दूसरा, तीसरा। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात है आपको ग्राफ ड्रा करना। तो एक ग्राफ में कोई प्रॉब्लम किसी को, एक बार किसी को ग्राफ में कोई प्रॉब्लम हो तो बता दीजिए, क्योंकि जब तक आप ग्राफ नहीं समझेंगे। एक बार और बताता हूँ, ध्यान से सुनो। कुछ स्टूडेंट के कहना है कि एक बार और बता दीजिए सर। एक्स एक्सिस में हमने टाइम को लिया है, वाई एक्सिस में अपने हमने वेग को लिया है।
जिसमें ए बिंदु पर प्रारंभिक वेग u है, बी बिंदु पर पिंड का जो वेग है, अंतिम वेग v है, यहाँ से यहाँ तक समय t है, ए बी इसका ग्राफ है जिसको हम ग्राफ का ढाल कहते हैं, पिछले क्लास में आपने पढ़ा है। इसलिए मैं बोलता हूँ कि हर क्लास को आप अच्छे से पढ़ के आओ। और यहाँ से ये ए से सी पर लंब डाला है तो यहाँ पर जो कोण बना है बी ए सी, ये थीटा है, ठीक है। ये ग्राफ का एक्सप्लेनेशन है। अब हम देखते हैं प्रूफ फर्स्ट, प्रथम समीकरण। इसी ग्राफ से अब हम सभी समीकरण को प्रूफ करते हैं। तो सबसे पहले हम प्रथम समीकरण को प्रूफ करते हैं, फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन को। प्रथम समीकरण को प्रूफ करने के लिए हम ग्राफ का हेल्प लेंगे। तो यहाँ पर देखो ग्राफ का ढाल, ये जो ग्राफ का ढाल है जिसको हम टेन थीटा कहते हैं, तो कौन सा त्रिभुज में, त्रिभुज ए बी सी में, समकोण त्रिभुज ए बी सी में, इस समकोण त्रिभुज ए बी सी को यदि हम लें और इसमें यदि हम टेन थीटा निकालें तो टेन थीटा बराबर क्या होता है, लंब बटे आधार। समकोण त्रिभुज ए बी सी में टेन थीटा बराबर लंब बटे आधार, तो लंब क्या है, बी सी, बी सी यहाँ पर लंब है तो ये हो जाएगा बी सी, और आधार क्या है, ए सी, तो आधार यहाँ पर ए सी हो जाएगा। दैट इंप्लाइज, आगे हम सॉल्व करें तो आपको मालूम है कि कल के क्लास में मैंने आपको पढ़ाया था, क्या पढ़ाया था कि ए बराबर टेन थीटा होता है। परिवर्ती गति के लिए त्वरण क्या होता है, टेन थीटा के बराबर होता है। आप याद करो कल हम ग्राफ पढ़े थे तो ए बराबर टेन थीटा हमने प्रूफ किया था। तो यहाँ पर टेन थीटा को हम क्या लिख सकते हैं, टेन थीटा को ए लिख सकते हैं इससे। इसके बाद बी सी देखो, ये जो बी सी है वह क्या है, यहाँ से यहाँ तक वी है और यहाँ से यहाँ तक यू है, तो बी सी उसका अंतर है, मतलब वास्तव में बी सी क्या है, वी माइनस यू के बराबर है। तो वी, बी सी को लिख सकते हैं वी माइनस यू लिख सकते हैं ग्राफ से, और माइनस ए सी, ये जो ए सी है वो वास्तव में ओ डी के बराबर है, जो कि किसके बराबर है, स्मॉल टी के बराबर है, तो इसको हम स्मॉल टी लिख सकते हैं इस तरह से। दैट इंप्लाइज, आगे हम इसको सॉल्व करें तो टी को इधर ट्रांसफर कर दो तो ए टी इक्वल टू हो जाएगा v minus u, therefore v equal to u plus a into t, और इस प्रकार से गति का प्रथम समीकरण ग्राफी विधि से प्रूफ हो जाएगा। तो यदि आपको एग्जाम में ग्राफी विधि बोले तो आप इस विधि से प्रूफ करोगे। ओके, क्लियर। तो क्या होता है कि हमको गति के समीकरण को एक्चुअल में तीन मेथड से प्रूफ करना है और तीनों मेथड्स मैं आपको बता रहा हूं। ये दूसरा जो है ग्राफी विधि, ये सेकंड नंबर का मेथड है, ये सेकंड मेथड है ग्राफी विधि। तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका। अब इसके बाद इसके द्वितीय समीकरण को प्रूफ करेंगे, ग्राफ यही रहेगा। द्वितीय समीकरण, Second equation of motion, second equation of motion को प्रूफ करने के लिए हमको मालूम है कि विस्थापन जो होता है वह क्या होता है, ग्राफ में घिरे हुए क्षेत्रफल के बराबर होता है। ठीक है, तो हम यहां से लिख सकते हैं विस्थापन, विस्थापन जिसको हम s से प्रदर्शित करते हैं, तो विस्थापन s बराबर क्या होगा, किसका क्षेत्रफल होगा, यहां से देखो ये क्षेत्रफल होगा किसका, A B D O, A B D O, जो कि एक समलंब चतुर्भुज है। तो क्या लिखेंगे, विस्थापन s बराबर समलंब चतुर्भुज, समलंब चतुर्भुज ए बी डी ओ का क्षेत्रफल, इसका हम क्षेत्रफल निकालेंगे। दैट इंप्लाइज एस बराबर समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल कल मैंने आपको बताया था एक बटे दो समांतर भुजाओं की लंबाइयों का योग गुणित दोनों के बीच की दूरी होता है। तो ये हो जाएगा वन अपॉइंट टू और समांतर भुजाओं की लंबाइयों का योग, तो समांतर भुजा ये है और ये है, तो यहाँ से यहाँ तक समांतर भुजा क्या है, यू है, और यहाँ से यहाँ तक समांतर भुजा क्या है, v। या एक बार नाम में लिख देता हूँ O A plus B D, O A plus B D, O A plus D B भी लिख सकते हैं, बी डी भी लिख सकते हैं, ये बी डी, और इनटू उनके बीच की दूरी, तो इन दोनों के बीच की दूरी क्या है, ए सी या ओ डी कह सकते हैं, एक ही मतलब है। तो ये सब कल मैं आपको पढ़ा चुका हूँ, ए सी हो जाएगा। दैट इंप्लाइज, अब इसके वैल्यू पुट करें तो S equal to one upon two, graph में देखो ये यू है, यह वी है और ये क्या है, टी है, इस तरह से। अब आगे हमको पता है कि v equal to U plus A T होता है, आगे हमको पता है कि v equal to U plus A T होता है, तो दैट इंप्लाइज यहाँ से लिखा जा सकता है s equal one upon two U plus, ये जो v का मान है उसको u प्लस ए टी लिख सकते हैं प्रथम समीकरण से, ये हो जाएगा into t, that implies s equal one upon two और ये दोनों जुड़ के two U plus A T into T. अब जब अंदर इसका मल्टीप्लिकेशन करें, इसका और इसका अंदर मल्टीप्लिकेशन करें तो s इक्वल टू एक बटे दो के साथ गुणा होके कट जाएगा और t इसके साथ मल्टीप्लाई होके यू टी और प्लस यहाँ पर हो जाएगा one upon two A T square, इस तरह से। तो ये देखो ये है क्या, गति का द्वितीय समीकरण ग्राफी विधि से। मतलब आपको यहाँ पर ग्राफ को यूज करना है और ग्राफ को यूज करके फिर उसको डिराइव करना है। ओके, तो यह है गति का द्वितीय समीकरण ग्राफी विधि से। वही वही चीज प्रूफ हो रहा है, आपको मेथड चेंज हो रहा है बस। नेक्स्ट है तृतीय समीकरण, गति का तृतीय समीकरण।
तृतीय समीकरण का भी जो प्रूफ है वो 50% तो यही है जो अभी हमने पीछे पढ़ा है। तो ग-, तृतीय समीकरण का प्रूफ, इसके लिए भी हम क्या करते हैं, विस्थापन का समीकरण लगाते हैं जो भी हमने आपको बताया। S इक्वल टू होता है समलंब चतुर्भुज, आधा काम वही है, समलंब चतुर्भुज ए बी डी ओ का क्षेत्रफल जो अभी यूज किया है। तो S इक्वल टू क्या हो जाएगा, वन अपॉइंट टू, ये जो अभी यूज किया है वही यूज करोगे, O A plus B D into A C, O A plus B D, O A plus B D into A C, that implies S equal one upon two, O A का वैल्यू क्या है यू, और इसका वैल्यू वी और इसका वैल्यू टी। बस यहाँ पर अब थोड़ा सा चेंज करना है, चूंकि हमको सेकंड इक्वेशन ऑफ मोशन में, सेकंड इक्वेशन ऑफ मोशन में v equal to U square plus two A S, मतलब वहाँ पर टाइम नहीं होता, तो टाइम को यहाँ से रिप्लेस करना है, यहाँ से टाइम को रिप्लेस करना है, मतलब टी को यहाँ से हटाना है। तो टी को हटाने के लिए हम क्या करेंगे, देखो that implies S equal one upon two U plus V, और ध्यान देना गति के प्रथम समीकरण से v equal to U plus A T होता है, मतलब t equal to v minus U upon A लिख सकते हैं, t का value v minus U upon A लिख सकते हैं, ठीक है। तो इसको हम लिख देंगे इस प्रकार से v minus U upon A, ये किसका वैल्यू हो गया, टाइम का वैल्यू हो गया। आगे हम इसको सॉल्व करें तो that implies S equal to one upon two, एक काम करो ये टू को ए को इधर ट्रांसफर कर दो तो टू ए एस हो जाएगा, और ये क्या है v प्लस यू या v माइनस यू, तो हो जाएगा v square minus U square, that implies इसको इधर ट्रांसफर करें तो v square equal to U square plus two A S. इस प्रकार से ये इसका गति का तृतीय समीकरण प्रूफ हो जाएगा ग्राफी विधि से। तो बहुत आसान है, इसमें कुछ भी नहीं है, इसमें कुछ भी नहीं है, बहुत ही आसान है। तो आपको एग्जाम में जो पूछे, एग्जाम में यदि आपको पूछता है सामान्य मेथड से वैसी बना लोगे, ग्राफी विधि बोले तो ग्राफी विधि से बना लोगे। और इसके बाद हम पढ़ेंगे कैलकुलस का मेथड। कैलकुलस का मेथड सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उसका कारण यह है कि आप ये दोनों मेथड तो नाइन्थ वगैरह में भी पढ़ लेते हो, लेकिन कैलकुलस आप ट्वेल्थ क्लास में पहली बार पढ़ते हो। कभी भी कोई भी टीचर ये क्वेश्चन जब इलेवेंथ क्लास में देता है तो मेरा जहाँ तक एक्सपीरियंस है कि वो कैलकुलस का मेथड ही देता है, कैलकुलस के मेथड से ज़्यादा पूछा जाता है। चलिए तो हम स्टार्ट करते हैं थर्ड मेथड कैलकुलस, अवकलन विधि, कैलकुलस मेथड। और इस मेथड को बहुत ध्यान से समझना।
वैसे तो आपने सभी को ध्यान से समझा होगा, लेकिन इसको और स्पेशली केयर करना, क्योंकि कैलकुलस का मेथड आपके लिए नया है और इम्पॉर्टेंट भी है। तो यहाँ पर इंटीग्रेशन के बेस पर ये प्रूफ होता है। एक एक करके हम प्रूफ करते जाते हैं और जहाँ पर हम समाकलन करेंगे, आपको पहले ही हम बता दिए हैं कि गणितीय अवधारणा को आप अच्छे से पढ़ो। तो प्रथम समीकरण, फर्स्ट इक्वेशन, प्रथम समीकरण, प्रथम समीकरण का प्रूफ। प्रथम समीकरण को प्रूफ करने के लिए हम सबसे पहले त्वरण का जो हमारे पास फार्मूला होता है, क्योंकि v equal to u plus A T proof करना है, तो हमको मालूम है कि a equal to, सीधा सीधा हम लिखेंगे, चूंकि त्वरण a equal to होता है dv बटे dt। हम जानते हैं कि त्वरण का जो वैल्यू है वो differentiation of velocity with respect to time होता है। जब हम वेग का समय के सापेक्ष अवकलन करते हैं तो वह त्वरण कहलाता है। ये मैं बेसिक इंट्रोडक्शन क्लास में आपको पढ़ा चुका हूं। आगे हम इसको सॉल्व करें तो that implies इसको इधर ट्रांसफर कर दें तो हो जाएगा dv equal to A into D T. ये अब इस स्टेप के बाद इसका सीधा समाकलन करेंगे। देखो समाकलन करते समय हमको लिमिट लगाना होता है, तो ये हो जाएगा dv equal to integration of A into D T. तो जब हम इसमें लिमिट लगाते हैं तो लिमिट कैसे लगाते हैं, जिसके सापेक्ष समाकलन होता है उसके अकॉर्डिंग हम इसमें लिमिट लगाते हैं। तो यहाँ पर v के सापेक्ष समाकलन होगा तो v का लिमिट लगेगा, तो लोअर लिमिट u माने निम्न सीमा क्या होगा, प्रारंभिक वेग, ये हो गया u, और उच्च सीमा कितना हो जाएगा v, अंतिम वेग v हो जाएगा। टाइम का लिमिट लगाएं तो इनिशियल टाइम जीरो है और फाइनल टाइम क्या है, t है, इस तरह से। तो ये इसके साथ में हो जाएगा। ये आप देखो, अब आगे जब हम सॉल्व करें तो आगे सॉल्व करने पर क्या हो जाएगा, that implies इसका इंटीग्रेशन ऑफ डी वी, कौन बताएगा भाई इंटीग्रेशन ऑफ डी वी क्या होगा? आप मेरा को ये बता दो, इंटीग्रेशन ऑफ डी एक्स क्या होता है ये बता दो। फार्मूला में मैंने इंटीग्रेशन ऑफ डी एक्स समझाया था, क्या होगा इंटीग्रेशन ऑफ डी एक्स क्या होगा, चलिए बताइए। सबसे पहले पढ़ाई का शुरुआत गणितीय अवधारणा से करो। Integration of d x x होता है, कुछ लोगों ने एक्स प्लस सी आंसर दिया, वो सही है, लेकिन यहाँ पर सी लिखना जरूरी नहीं होता, एक्स प्लस सी इसका सही आंसर है, खाली एक्स भी लिख सकते हो, ठीक है। तो integration of d x x होता है, तो यहाँ पर इंटीग्रेशन ऑफ डी भी क्या होगा, भी। देखो मैं आप लोग को समाकलन विधि से पढ़ा रहा हूँ और आप लोग को समाकलन विधि नहीं आएगा तो नेचुरल सा बात है, आपको कैसे समझ में आएगा बताओ। जब तक आप लोग को समाकलन नहीं आएगा तो कैसे समझ में आएगा। इसलिए आज ही मैं आपको बोल रहा हूँ कि दो तीन दिन में आप मूलभूत गणितीय अवधारणा को अच्छा कर लो, यदि आपको फिजिक्स आगे अच्छा समझना है तो।
अब आगे क्या होगा, ए कांस्टेंट है वो बाहर हो जाएगा और इंटीग्रेशन ऑफ डी टी क्या होता है, t, integration of d t t होता है। इसका लोअर लिमिट जीरो है और अपर लिमिट टी है। अब जब हम इसमें लिमिट पुट करेंगे तो upper limit minus lower limit, मतलब v माइनस यू ऐसा होगा, that equal to a into upper limit t minus lower limit zero ऐसा होगा, that implies v minus u equal to a into t ये हो जाएगा। अब u को हम उधर ट्रांसफर कर दें तो देयरफॉर ये हो जाएगा v equal to u plus a into t, v equal to u plus a into t, ये प्रथम समीकरण हो जाएगा अवकलन विधि से। तो एग्जाम में यदि आपको अवकलन विधि बोला जाए तो आपको ऐसे ही सॉल्व करना पड़ेगा। द्वितीय समीकरण कैलकुलस के विधि से सेकंड इक्वेशन को हम प्रूफ करते हैं बाय कैलकुलस मेथड। सॉरी, चलिए तो कैलकुलस मेथड से प्रूफ करने के लिए चूंकि सेकंड में विस्थापन आता है तो s से स्टार्ट करो, मतलब v से स्टार्ट करो। V इक्वल टू होता है ds by D T, क्योंकि हमको इसमें विस्थापन चाहिए तो v equal to d s by d t हमने लिख लिया। दैट इंप्लाइज, अब ध्यान से समझते जाना, dt को इधर ट्रांसफर करूंगा तो ds इक्वल टू हो जाएगा v into d t. That implies ds equal to, अब यहाँ पर v का गति का प्रथम समीकरण पुट कर देते हैं, u plus a t into d t. That implies, अब आगे इसको सॉल्व करें तो ds equal to d t का इसके साथ मल्टीप्लाई कर दें, u into d t plus इसके साथ मल्टीप्लाई कर दें तो a t into d t ये हो जाएगा। अब इस कंडीशन में आने के बाद हम यहाँ पर क्या करेंगे, समाकलन। जैसे हम इस कंडीशन में आएंगे तो यहाँ पर हम इसका समाकलन करेंगे, तो दोनों साइड का समाकलन करेंगे तो समाकलन करने पर क्या मिलेगा अपने को, देखो दोनों साइड का समाकलन करें तो integration of d s equal to ये हो जाएगा integration of u into d t plus integration of a t into d t, ये होगा। अब यहाँ पर यदि हम लिमिट पुट करें तो चूंकि यहाँ पर तो दो वेग है नहीं, अंतिम और प्रारंभिक वेग है नहीं इस, इस, इस इक्वेशन में, तो यहाँ पर दो वेग पुट करने की जरूरत नहीं, फिर भी हम इसके वैल्यू को इस प्रकार पुट कर सकते हैं। विस्थापन तो जीरो टू एस, प्रारंभिक विस्थापन जीरो होगा, अंतिम विस्थापन एस होगा, न लिखें तो भी चलेगा। टी प्रारंभिक वेग शून्य, अंतिम वेग टी, यहाँ पर भी टी के सापेक्ष तो प्रारंभिक समय टी है, सॉरी ना, सब प्रारंभिक समय टी और अंतिम समय टी, मतलब समय का हम वहां पर लिमिट पुट करेंगे। इनिशियल टाइम जीरो है, फाइनल टाइम टी है।
अब इसका समाकलन करें तो integration of d s s होता है, ये हो जाएगा एस और जीरो टू एस ये हो गया, that equal to u constant है उसको बाहर कर लिए तो integration of d t t होगा और ये हो जाएगा जीरो टू टी प्लस, यहाँ पर हम ए को कॉमन कर लें इस तरह से तो टी का पावर वन है, इसका समाकलन हो जाएगा टी स्क्वायर अपॉइंट टू और ये जीरो टू टी ये होगा। That implies upper limit minus lower limit, तो एस माइनस जीरो ये होगा, that equal to u into upper limit minus lower limit t minus zero होगा और प्लस टू को बाहर कर दें तो ए अपॉइंट टू और ये upper limit t square minus lower limit zero ऐसा होगा। अब इस तरह से एस माइनस जीरो तो एस होगा, दैट इम्प्लाइज एस हो गया एस, यहाँ पर अंदर मल्टीप्लाई करें तो ये यू टी होगा, प्लस इसमें अंदर मल्टीप्लाई करें इसका तो one upon two a t square, तो ये हो जाएगा s equal to u t plus half a t square, s equal to u t plus half a t square, ये होता है द्वितीय समीकरण समाकलन विधि से। तृतीय समीकरण को प्रूफ करें तो तृतीय समीकरण प्रूफ करेंगे कहाँ से, देखो पहला स्टेप आपको सबको याद रखना चाहिए, नहीं तो गड़बड़ हो जाएगा। यहाँ पर फिर हम त्वरण का फार्मूला लगाएंगे और इसको थोड़ा एडजस्ट करेंगे, तो a इक्वल टू होता है d v by d t. अब यहाँ पर थोड़ा ध्यान देना, इसका एडजस्टमेंट यदि कोई भूल गया तो उसको बड़ा प्रॉब्लम हो जाएगा। तो एडजस्टमेंट यहाँ पर क्या करना है, डी एस का मल्टीप्लाई करो और डी एस का डिवाइड करो। ऐसा क्यों किया गया है? ऐसा इसलिए किया गया क्योंकि यहाँ पर हमको वेग क्रिएट करना है। वेग मतलब D S by D T हमको यहाँ पर क्रिएट करना है। तो कैसे क्रिएट होगा, यहाँ पर मैं आपको पेयरिंग बता रहा हूँ डी एस का डी टी के साथ में, ये जो होगा D S by D T ये वेलोसिटी होगा। तो इस तरह से हम क्या लिख सकते हैं, that implies a equal to D S by D T velocity हो जाएगा, तो उसको हमने v लिख दिया और डी वी बटे डी एस को अलग से लिख दिया, डी वी बटे डी एस अलग से लिख दिया इस तरह से। अब डी एस को इधर ट्रांसफर कर दिया जाए तो दैट इम्प्लाइज इसको इधर ट्रांसफर करने से क्या हो जाएगा, a into D S equal to v into d v, इस प्रकार से। तो ये एडजस्टमेंट वाला लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ पर, यदि इस लाइन को आप भूले तो आपको ये फार्मूला डिराइव नहीं होगा। तो एडजस्टमेंट वाला स्टेप आपको बहुत ध्यान से याद करके रखना है, ठीक है। और मैंने बता दिया कि क्यों रखना है। अब इसके बाद हम करते हैं इसका समाकलन। अब इसका यदि हम समाकलन करें तो समाकलन करने पर समाकलन करने पर दोनों साइड का हम समाकलन करें यदि, तो a into D S equal ये हो जाएगा v into d v, that implies एक कांस्टेंट है उसको बाहर करो तो ये हो जाएगा a और इंटीग्रेशन ऑफ डी एस क्या होगा s, तो s लिख लेंगे उसको, v का इंटीग्रेशन हो जाएगा v स्क्वायर अपॉन टू। एक मिनट इसको थोड़ा सा V square equal to U square plus two S, sorry यहाँ पर हमको लिमिट पुट करना पड़ेगा। लिमिट तो पुट करना पड़ेगा क्योंकि दो वेलोसिटी है, प्रारंभिक और अंतिम, तो एक कांस्टेंट है बाहर कर लो, और इंटीग्रेशन ऑफ डी एस ये जीरो टू एस होगा, लेकिन यहाँ पर integration of v into d v तो initial minus initial up to final होगा, क्योंकि वेग दो हैं, प्रारंभिक वेग और अंतिम वेग। दैट इंप्लाइज इसको सॉल्व करें तो ए और एस का इंटीग्रेशन एस होगा zero to S, that equal यहाँ से इसका इंटीग्रेशन करें तो वी स्क्वायर अपॉन टू होगा, ये लोअर लिमिट ये अपर लिमिट। अब क्या करें हम, इसको A upper limit minus lower limit, तो एस माइनस जीरो होगा, दैट इक्वल टू को बाहर कर दिए तो वन अपॉइंट टू और upper limit minus lower limit माने V square minus U square ऐसा होगा। इस तरह से आप देखो, अब इसको यदि हम टू को इधर ट्रांसफर कर दें, मैं साइड में ही लिख दूं इसको, जगह तो है मेरे पास, यही साइड में लिखने से कंपेरेटिवली समझ में आता है नेक्स्ट स्लाइड के बजाय। चलो अब क्या करें, टू को इधर पक्षांतर कर दें, तो टू को इधर पक्षांतर कर दें तो दैट इंप्लाइज ये हो जाएगा टू ए एस और दैट इक्वल इधर हो जाएगा V square minus U square, तो ये हो जाएगा V square minus U square, that implies अब इसको इधर ट्रांसफर कर दें तो V square equal to U square plus two A S, ये हो जाएगा गति का तृतीय समीकरण, गति का तीसरा समीकरण। तो इस प्रकार से आप देखो कि हम इक्वेशन ऑफ मोशन को तीन विधि से आपको आज हमने समझाया है। एक बार मैं रिपीट करता हूं शुरू से, ध्यान देना। देखो सबसे पहले हमने आपको क्या बताया, ये गति का समीकरण, गति का समीकरण ये तीन होता है, कौन कौन सा वेरिएबल क्या है यहाँ एक्सप्लेन कर दिया। इसके बाद method number first basic formula से, मतलब जनरल मेथड, ये हमने गति के तीनों समीकरण को प्रूफ किया। इसके बाद हमने देखा ग्राफी विधि, तो ग्राफिकल मेथड से हमने गति के प्रथम समीकरण को, फिर द्वितीय समीकरण को, फिर तृतीय समीकरण को प्रूफ किया। इसके बाद फिर देखो ये है अवकलन विधि, तो कैलकुलस की विधि से फिर गति का प्रथम समीकरण, गति का द्वितीय समीकरण और गति के तृतीय समीकरण को प्रूफ किया। इस प्रकार से आप देखो कि ये गति का तृतीय समीकरण भी प्रूफ हो गया दो मेथड से। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में आपको जिस मेथड से पूछा जाएगा उस मेथड से आप सॉल्व करना तो ज़्यादा बेहतर होगा। Okay, clear. रिलेटिव वेलोसिटी आपको मालूम है, प्रिंसिपल ऑफ रिलेटिविटी का बहुत फेमस कॉन्सेप्ट अल्बर्ट आइंस्टाइन ने दिया। रिलेटिविटी का मतलब ही होता है तुलना करना, एक का किसी दूसरे के सापेक्ष तुलना करना क्या कहलाता है, रिलेटिविटी कहलाता है। आपको याद होगा कि जब मैंने मोशन को स्टार्ट किया, जब मैंने आपको मोशन पढ़ाना स्टार्ट किया, तो सबसे पहले लेक्चर में मैं आपको यही समझाया था कि किसी भी पिंड के गति अवस्था को हम किसी दूसरे पिंड के सापेक्ष तुलना करके ही बता पाते हैं। मैंने आपको बताया था कि पृथ्वी की गति का एहसास हमको इसलिए नहीं होता क्योंकि उसके पास में कोई स्थिर पिंड नहीं है जिससे हम तुलना करें और उसके गति के बारे में हम उसको बताएं।
तो इस तरह से वास्तव में गति अपने आप में सापेक्ष ही है, आपेक्षिक ही है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, दो पिंडों के, किसी भी दो पिंड के आपेक्षिक वेग को एक के सापेक्ष दूसरे के साथ उसका गति किस प्रकार से, ये पढ़ेंगे। इसके, इसके बहुत सारे कंडीशन हैं, वन बाय वन एक एक करके हमको समझते जाना है। तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे इसका वन डायमेंशन रिलेटिव वेलोसिटी, ठीक है, वन डायमेंशन, क्योंकि इसमें दो होते हैं, वन डायमेंशन टू डायमेंशन। तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे वन डायमेंशन, एक विमी। एक विमी शॉर्टकट में मैं लिख दूं वन डी, मतलब वन डायमेंशन। वन डायमेंशन को समझने के लिए हम किसी भी दो गतिशील पिंड का हम एक एग्जांपल ले लेते हैं। यहाँ पर हम एग्जांपल ले लेते हैं दो कार, दो कार का हम यहाँ पर एग्जांपल ले लेते हैं, दो ट्रेन का, किसी प्रकार से दो गतिशील पिंड का हम यहाँ पर एग्जांपल ले लेते हैं और दोनों को, को हम तुलनात्मक रूप से फिर देखते हैं कि किस प्रकार से उसके गति में चेंजेस होता है। चलिए, तो यहाँ पर हम ले लें दो कार, दोनों के पथ को मैं इस प्रकार से रिप्रेजेंट कर रहा हूँ। एक का पथ यह है मान लो और दूसरे का पथ ये है। दोनों अलग-अलग जगह से गति स्टार्ट करते हैं, अलग-अलग जगह में जाकर रुकते हैं। मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ वन बाय वन आपको। देखो, मान लो ये, ये ए पोजीशन है किसी पिंड का, या पहले कार के बारे में बात करें हम, मान लो यहाँ पर एक कार है, उस कार का नाम मैंने दिया कार ए। यहाँ पर एक दूसरी कार है या दूसरी ट्रेन है, जो भी समझ लो आप, उसका नाम है बी। अब इसने यहाँ से गति स्टार्ट किया वी ए वेलोसिटी से। मान लो कार ए ने अपना गति वी ए वेलोसिटी से स्टार्ट किया, उसी तरह से इस कार बी ने वी बी वेलोसिटी से अपना गति स्टार्ट किया। ये इसका इनिशियल पोजीशन है, मतलब प्रारंभिक स्थिति है, जिसको हम एक्स वन not कहेंगे। एक्स वन not का मतलब होता है उसका प्रारंभिक, मतलब जीरो समय पर स्थिति। मान लो आप इमेजिन करो कि आपके शहर के आसपास कोई दो आसपास के रेलवे स्टेशन है, एक में एक ट्रेन खड़ी है, दूसरे में दूसरे ट्रेन खड़ी है। जब दोनों ट्रेन खड़े हैं तो जीरो टाइम में हम उसके पोजीशन को हम एक्स वन not मान रहे हैं, क्योंकि वो अभी रेस्ट कंडीशन में है। और इसको हम मान लेते हैं सपोज एक्स टू not इस कंडीशन पर यह है। अब इसने गति स्टार्ट किया और इसने सपोज टी समय तक गति किया, इसने गति किया टी समय तक और इसने भी टी समय तक गति किया, दोनों ने टी टाइम तक मोशन किया और टी समय तक गति करने के बाद ये सपोज इस पोजीशन पर पहुंच गया। ये कार का, पहले कार का टी समय पश्चात स्थिति है X one T. X one T मतलब टी समय पश्चात कार की स्थिति, ठीक है, ये है X one T. Okay, clear यहाँ तक। और ये दूसरे कार का जो पोजीशन है, सेकंड नंबर बी कार का, उसका पोजीशन सपोज यहाँ पर पहुंच गया, उसका पोजीशन है सपोज एक्स टू टी, मतलब टी समय पर सेकंड कार का पोजीशन। ओके, क्लियर यहाँ तक। अब यहाँ पर हमको इसके रिलेटिव वेलोसिटी को जानना है। तो रिलेटिव वेलोसिटी को जानने के लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले दोनों का हम अलग-अलग वेलोसिटी निकालेंगे। पहले हम यहाँ पर निकाल लेते हैं इसका वेलोसिटी वी ए। तो वी ए का वेलोसिटी क्या होगा, वेग बराबर होता है विस्थापन बटे समय, डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम। तो final position minus initial position upon time, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, पहले ट्रेन के लिए फाइनल पोजीशन क्या है, एक्स वन टी, तो ये हम लिख सकते हैं X one T final position minus X one naught initial position प्रारंभिक स्थिति और बटे टी अंतिम स्थिति ऋण प्रारंभिक स्थिति बटे समय, अंतिम स्थिति ऋण प्रारंभिक स्थिति बटे समय, ये हो जाएगा वी ए। और इसी प्रकार से वी बी इक्वल टू क्या हो जाएगा, इसके लिए अंतिम स्थिति मतलब X two T minus X two naught, X two T minus X two naught और अपॉन टी, ये हो जाएगा। तो इस तरह से देखो ये हमारे वी ए और वी बी का वेलोसिटी हो जाएगा। अब रिलेटिव वेलोसिटी निकालना है ए का बी के सापेक्ष, या हम बी का ए के सापेक्ष भी निकाल सकते हैं। तो जब एक पिंड का दूसरे पिंड के सापेक्ष जब हम रिलेटिव वेलोसिटी निकालते हैं तो जिसके सापेक्ष दूसरा वेलोसिटी निकालना होता है उसको हम उसमें क्या करते हैं, माइनस करते हैं, ठीक है। तो पिंड ए का ये कहलाएगा आपेक्षिक वेग, इस तरह से। तो पिंड ए का, यहां पर इस बात को आप स्पेशली नोटिस करना कि हम किसका निकाल रहे हैं, ए का निकाल रहे हैं। हमको चाहिए ए का आपेक्षिक वेग, लेकिन सापेक्ष कौन होगा जिसे हमको तुलना करना है, वो क्या होगा, बी होगा। इस प्रकार से जब हम ए का बी के सापेक्ष आपेक्षिक वेग निकालेंगे तो उसको हम प्रदर्शित करेंगे वी ए बी से। V A B, V A B का मतलब ही होगा पिंड ए का बी के सापेक्ष वेग, पिंड ए का बी के सापेक्ष वेग जिसको हम वी ए बी कहेंगे, और इसका वैल्यू होगा V A minus V B. V A minus V B मतलब हम क्या करेंगे, ए के वेग में बी के वेग को माइनस करेंगे तब हमको आपेक्षिक वेग ज्ञात हो जाएगा V A minus V B. यहाँ से हम वी ए वी बी का वैल्यू निकाल के रखे हैं, अब उसको वहां पर हम रख देते हैं। तो वी ए का वैल्यू कितना हो जाएगा, दैट इक्वल वी ए का वैल्यू होगा X one T, X one T minus X one naught upon T minus V B का वैल्यू कितना हो जाएगा, X two T minus X two naught upon T. इस प्रकार से होगा। दोनों का वैल्यू हमने पुटअप कर दिया। अब दोनों को एलसीएम निकालेंगे तो दोनों का एलसीएम कितना होगा, टी। चूंकि दोनों का टी हर समान है तो दोनों का एलसीएम कितना हो जाएगा, टी हो जाएगा। इस तरह से अब ऊपर के वैल्यू को हम क्या लिख सकते हैं, थोड़ा ध्यान से समझना। ये टी हमने एलसीएम कर लिया, ये पहले लिख लेंगे, ये हो जाएगा X one T minus X one naught, अब ये माइनस का अंदर मल्टीप्लाई होगा तो ये हो जाएगा माइनस एक्स टू टी और माइनस इंटू माइनस कितना हो जाएगा प्लस, और ये हो जाएगा एक्स टू नॉट, ये होगा। क्लियर यहां तक। अब इसमें क्या करेंगे, हम टी टी वाले को एक साथ पेयर बना लेते हैं और नॉट वाले को मतलब इनिशियल पोजीशन को दूसरा पेयर बना लेते हैं। तो इस कंडीशन में हम इसको आगे लिखना चाहें तब क्या लिख सकते हैं इसको, देखो यहाँ पर हम इसका पेयर चेंज कर रहे हैं और अपान में तो टी ही लिख दिए, अपान में समय टी ही होगा। अब टी का हम टी के साथ में रिलेशन बना रहे हैं यहाँ पर और नाट का नाट के साथ में, ठीक है। तो क्या हो जाएगा यहाँ पर देखो x two t minus x two t, तो x one t minus x two t यहाँ पर हो जाएगा एक्स वन टी, ठीक है, माइनस एक्स टू टी, एक ब्रैकेट में हो गया। अब यहां से हम क्या करें, माइनस को कॉमन कर लें, तो माइनस को कॉमन कर लेंगे दूसरे ब्रैकेट में, ये हो जाएगा प्लस, तो एक्स वन not minus, अब ये प्लस माइनस हो जाएगा, ये हो जाएगा एक्स टू not. अब इस लाइन को बहुत ध्यान से समझना, ये लाइन क्या कहता है, इस लाइन का सेंस क्या है, x one t minus x two t, मतलब दोनों का टी समय पे गति करने के बाद दोनों के बीच का विस्थापन। वास्तव में यहां पर हम चित्र में शो करें उसको तो कौन सी दूरी है वो, वो दूरी है ये, ये जो डॉटेड लाइन से मैं शो कर रहा हूं यहां पर, ये दोनों के बीच की दूरी है। आप समझ सकते हो कि ये जो दूरी है, यह दूरी क्या है, x one t minus x two t है। मतलब पहले पिंड की स्थिति और दूसरे पिंड की स्थिति टी समय में गति करने के पश्चात, तो टी समय में गति करने के पश्चात दोनों के बीच का जो विस्थापन होगा वो ये होगा, और minus x one naught minus x two naught, इसका मतलब क्या होगा, इसका मतलब यहां पर चित्र में देखो, जब दोनों ने गति करना प्रारंभ नहीं किया था, मतलब ये यहां पर खड़ी खड़ी हुई व्हीकल है, यहां पर खड़ी हुई व्हीकल ये है, तो यहां पर ये जो दूरी आप देख रहे हो, यहां पर ये जो दूरी आप देख रहे हो, यह दूरी क्या है, x one naught minus x two naught है, मतलब गति प्रारंभ करने के पूर्व का विस्थापन। बहुत सरल शब्दों में हम कहें तो इसको क्या कह सकते हैं कि किसी भी पिंड का जो आपेक्षिक वेग होता है वह क्या होता है, गति समाप्त करने के पश्चात दोनों के बीच की का विस्थापन ऋण गति प्रारंभ करने के पूर्व दोनों के बीच का विस्थापन और बटे गति करने में लिया गया समय, मतलब अपान टी, इसके बराबर होता है। कुल मिला के इसको हम बहुत सरल शब्दों में कहें तो नेक्स्ट स्लाइड में मैं इसको शब्दों में लिख देता हूं। देखो वी ए बी का मतलब क्या होगा, वी ए बी बराबर हम क्या लिख सकते हैं, मैं इसको शब्दों में यहां पर लिख देता हूं। अंतिम विस्थापन दो पिंडों के बीच का अंतिम विस्थापन माइनस प्रारंभिक विस्थापन, अंतिम विस्थापन ऋण प्रारंभिक विस्थापन और बटे समय, यह कहलाएगा वी ए बी। तो वी ए बी का मतलब होता है अंतिम विस्थापन ऋण प्रारंभिक विस्थापन बटे समय, ये कहलाता है आपेक्षिक वेग का फार्मूला। अब इस फार्मूला को हम कई कंडीशन में कई रूप में इसको समझेंगे, वो बहुत महत्वपूर्ण है। पहले तो आप इसको इस तरह से आप शब्दों में समझ लो, और इसका ठीक पहले वाले स्लाइड में मैंने आपको बताया, ये आप स्क्रीनशॉट ले लो इसका। अब इस तरह से हम इस आपेक्षिक वेग को फार्मूला के फॉर्म में ऐसा लिख सकते हैं, V A B equal to V A minus V B, V A minus V B, इस प्रकार से इसको लिखा जा सकता है। माने ए का वेग, ए का वेग ऋण बी का वेग, वी ए बी मतलब ए का जो आपेक्षिक वेग होगा उसके बराबर क्या होगा, ए का वेग ऋण बी का वेग। तो जब किसी पिंड का किसी दूसरे पिंड के सापेक्ष हम आपेक्षिक वेग निकालते हैं तो उस पिंड के वेग में हम दूसरे पिंड के वेग को माइनस करते हैं तो हमको आपेक्षिक वेग ज्ञात हो जाता है। अब यहाँ पर हम देखेंगे कि जब हम आपेक्षिक वेग ज्ञात करते हैं तो उसके स्पेशल कंडीशंस होते हैं, वो स्पेशल कंडीशन पर हमको डिस्कस करना है। यहाँ तक आप समझो, यहाँ तक कोई प्रॉब्लम किसी को? हम्म, चलिए अब हम डिस्कस करते हैं इसके स्पेशल केस पर। स्पेशल केस, और हम इसी फार्मूला पर एक बार अगेन लिखता हूं मैं इसको, V A B equal to होता है V A minus V B, जिसमें पहला केस है यदि वी ए बड़ा हो वी बी से। अब इस रिलेशन में आप देखो, यदि वी ए वी बी से बड़ा हो, इसका मतलब क्या होगा? इस रिलेशन में आप देखो, यदि वी ए वी बी से बड़ा हो, मतलब जैसे कार ए किसी दूसरे कार बी के सापेक्ष अपना आपेक्षिक वेग जानना चाहता है और उसका खुद का वेग कार बी के वेग से दूसरे वेग से अधिक है। मान लो दो कार एक, एक सीधी रेखा पर गति कर रहे हैं, रोड पर गति कर रहे हैं, और सामने बी कार है, पीछे ए कार है, और ए कार का जो वेलोसिटी है बी कार से ज़्यादा है, मान लो उसका वेग अधिक है, तो किस प्रकार का कंडीशन आएगा? ये देखो, ये जो कंडीशन ऊपर लिखा गया है वहां पर हम अप्लाई करें तो क्या पता चलेगा, वी ए बी का जो वैल्यू होगा, जब ए का वैल्यू बी के वैल्यू से बड़ा होगा तो इसका वैल्यू क्या आएगा, पॉजिटिव आएगा, इसका मान धनात्मक आएगा। मतलब किसी बड़े वैल्यू से छोटे वैल्यू को हम माइनस करेंगे तो नेचुरली उसका वैल्यू पॉजिटिव आएगा। और इस तरह से जब पॉजिटिव आता है तो कार ए एक बार कार बी को क्या करेगा, ओवरटेक करेगा। ओवरटेक करेगा मतलब उससे पार होके आगे निकल जाएगा। ओवरटेकिंग आप समझ, समझते हैं, ठीक है। तो कार ए, यहां पर पिंड भी लिख देता हूं मैं क्योंकि कोई जरूरी नहीं कार हो, पिंड ए पिंड बी को एक बार एक बार क्या करेगा, ओवरटेक करेगा। ये बात आप ध्यान रखना। मतलब इससे क्या रिजल्ट पता चलता है, यदि किसी भी पिंड का किसी दूसरे पिंड के सापेक्ष आपेक्षिक वेग धनात्मक है तो वह पिंड उस पिंड को एक बार वंस ओवरटेकिंग, एक बार ओवरटेक कर सकता है, एक बार से ज्यादा ओवरटेक नहीं कर सकता, क्योंकि उसके बाद वो उससे आगे निकल जाएगा। बहुत सामान्य केस है और बहुत ही सरल केस है। एक एक करके एक एक केस को आपको समझते जाना है और इस पर जब न्यूमेरिकल्स आएगा तो ये पूरे केस आपके काम आएंगे। देखो मैं बार बार आपको याद दिलाता हूँ कि जब तक आपको प्रॉपर कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं रहेगा तब तक आप न्यूमेरिकल्स नहीं बना सकते। कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होने के कारण ही तो न्यूमेरिकल्स हमको समझ में नहीं आता कि क्वेश्चन बोल क्या रहा है। इसलिए आपको छोटी छोटी चीज़ों को बहुत ध्यान से समझना है, ठीक है। तो ये हो गया पहला कंडीशन। दूसरा कंडीशन देखो, सेकंड नंबर के केस में देखो, यदि वी ए बराबर हो वी बी के, यदि वी ए वी बी के बराबर हो, मतलब दोनों का वेलोसिटी इक्वल हो जाए, तो उस कंडीशन में आप समझ सकते हैं तब वी ए बी का वैल्यू, वी ए बी का जो वैल्यू होगा वह कितना होगा। ये दोनों आपस में बराबर हो गए, वी ए वी बी के बराबर हो गए, तो वी ए वी बी के साथ में कैंसिल आउट हो जाएगा और वी ए बी क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। That means पिंड ए का जो आपेक्षिक वेग है वह जीरो हो जाएगा। इस तरह से दोनों एक दूसरे के सापेक्ष स्थिर हो जाएंगे, दोनों एक दूसरे के सापेक्ष स्थिर हो जाएंगे, दोनों एक दूसरे के सापेक्ष, दोनों एक दूसरे के सापेक्ष स्थिर हो जाएंगे। जैसे फॉर एग्जांपल आप दो फ्रेंड साइकिल में या बाइक में एक ही दिशा में गति कर रहे हो और दोनों अगल बगल आप साइकिल चला रहे हो, दोनों एक दूसरे से बात करते हुए अगल बगल समान स्पीड से आप साइकिल चला रहे हो, तो दोनों आप एक दूसरे के सापेक्ष स्थिर हो। क्यों स्थिर हो? क्योंकि आप दोनों एक दूसरे के सापेक्ष अपनी स्थिति में परिवर्तन कर ही नहीं रहे हो, जबकि दोनों गतिशील हो किसी तीसरे पिंड के सापेक्ष। इस प्रकार से आपेक्षिक वेग का यह कॉन्सेप्ट यह कहता है कि दो पिंड यदि एक ही दिशा में समान वेग से गतिशील हो, दिशा भी समान होना चाहिए ना, यदि दो पिंड एक ही दिशा में समान वेग से गतिशील हो तो उनका जो आपेक्षिक वेग होता है वह शून्य होता है, दोनों एक दूसरे के सापेक्ष स्थिर होते हैं, यह कंडीशन होता है। तीसरा कंडीशन देखो, तीसरा कंडीशन में हम देखें, कंडीशन नंबर थर्ड क्या कहता है कि यदि V A less than V B हो, V A less than V B हो। पहले बड़ा लिए फिर बराबर लिए, अब छोटा लेते हैं कि पहले पिंड का जो वेग है वह दूसरे पिंड से कम हो। सपोज मैं अपनी कार को 40 किलोमीटर प्रति घंटा के रफ्तार से चला रहा हूं और मेरे सामने एक और कार है और उसका स्पीड है 60 किलोमीटर पर आवर, मेरे कार की स्पीड कम है, तो नेचुरली आप समझ सकते हैं कि हम उसको ओवरटेक नहीं कर सकते, उससे आगे नहीं जा सकते। तो यहाँ पर इसका कॉन्सेप्ट में इसका रिलेशन क्या आता है देखो, उस कंडीशन में वी ए बी का जो वैल्यू होगा वी ए बी और इसका मान क्या हो गया कम, इसका ज़्यादा हो गया, तो ये क्या हो जाएगा निगेटिव हो जाएगा। और कभी भी relative velocity, relative velocity negative हो, ऋणात्मक हो, तो कभी ओवरटेक नहीं होगा, कभी भी ओवरटेक नहीं होगा, कभी भी ओवरटेक नहीं होगा, never overtaking. V A B equal to negative हो तो कभी भी क्या हो ओवरटेक नहीं होगा, नेवर ओवरटेकिंग, कभी ओवरटेक नहीं होगा, क्योंकि रिलेटिव वेलोसिटी निगेटिव है। तो ये कॉम्पिटिटिव में क्वेश्चन कैसे आ सकता है, एक पिंड का आपेक्षिक वेग ऋणात्मक है, यह प्रदर्शित करता है एक बार ओवरटेकिंग, बार बार ओवरटेकिंग, कभी भी ओवरटेकिंग नहीं। ऐसा आपको क्वेश्चन कभी भी किसी भी एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो ये ध्यान में रखना कि जब निगेटिव हो तो उसका मतलब कभी भी ओवरटेक नहीं होगा। ओके, इतना लिखो, फिर नेक्स्ट स्लाइड में चलते हैं। आज क्लास ट्वेल्थ का क्लास होगा, आप सभी क्लास होंगे कंटिन्यूअस। एक्चुअली मैं आउट ऑफ स्टेशन था इसलिए अभी क्लास नहीं हो रहे थे, अभी रेगुलर क्लास होगा। आज ट्वेल्थ का क्लास होगा आज हमारा। Condition number four, condition number four क्या कहता है देखो, ये बहुत इंपॉर्टेंट कंडीशन में है, ध्यान में रखना। यदि वी बी का जो वैल्यू है वो माइनस वी बी हो जाए, मतलब दूसरे पिंड का पिंड बी, पिंड बी की जो दिशा है, पिंड बी की दिशा विपरीत हो जाए, यदि पिंड बी की दिशा विपरीत हो जाए तो उस कंडीशन में क्या होगा देखो, तब relative velocity V A B equal to हो जाएगा V A minus minus V B, V A minus minus V B that equal minus into minus plus होगा, तो V A plus V B. इस प्रकार से देखो वी ए बी का जो वैल्यू है वो V A plus V B के बराबर होगा। कहने का मतलब क्या हुआ, यदि दो पिंड एक दूसरे के ठीक विपरीत दिशा में गति कर रहे हैं, यदि दो पिंड एक दूसरे के ठीक विपरीत दिशा में गति कर रहे हैं तो ठीक विपरीत दिशा में गति करने पर दोनों का आपेक्षिक वेग ऐड हो जाता है, जुड़ जाता है। जैसे आपने देखा होगा ट्रेन से यात्रा करते समय, मान लो आप ट्रेन से एक ट्रेन से जा रहे हैं और बगल की पटरी से दूसरी ट्रेन बगल से जब गुजरती है तो विंडो से आप देखो तो जितने देर में वो बगल की ट्रेन गुजरती है उतने उतने देर तक लगता है कि हमारे ट्रेन की स्पीड बढ़ गई, उतने देर तक हमको ऐसा लगता है कि हमारे ट्रेन की स्पीड बढ़ गई। इस बात से क्या पता चलता है कि दोनों का वेलोसिटी ऐड हो जाता है एक्चुअल में। फॉर एग्जाम्पल मान लो एक ट्रेन इस दिशा में, मान लो एक ट्रेन इस दिशा में वी ए, ये मान लो 60 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से जा रही है और दूसरी ट्रेन इसको पार करे वी बी मान लो 40 किलोमीटर पर आवर से, यदि इसे पार करें तो जब रिलेटिव वेलोसिटी हम इसका निकालेंगे तो वी ए बी बराबर दोनों ऐड हो जाएंगे, मतलब 60 प्लस 40 और इक्वल टू हो जाएगा 100 किलोमीटर पर आवर। तो 100 किलोमीटर पर आवर इसका स्पीड हो जाएगा जब दोनों एक दूसरे को विपरीत दिशा में पार करेंगे। इसीलिए जब कोई ट्रेन या कोई भी व्हीकल हमारे बगल से विपरीत दिशा से गुजरती है तो हमको ऐसा लगता है कि हमारी स्पीड बहुत अधिक हो गया। ठीक है, अब इसके बाद इसका देखते हैं हम चौथा condition, sorry fifth condition, fifth और लास्ट कंडीशन, और ये बहुत मज़ेदार कंडीशन है, ये आपने देखा होगा। यदि वी ए बराबर जीरो, यदि वी ए बराबर जीरो हो, वी ए बराबर जीरो का मतलब क्या हुआ कि जो पहला पिंड है जो अपना आपेक्षिक वेग जानना चाहता है बी के सापेक्ष, वह क्या है, जीरो है, मतलब वह रेस्ट कंडीशन में है। तो उस कंडीशन में क्या फार्मूला आएगा देखो, तो हमको मालूम है कि V A B equal to V A minus V B होता है, तो जीरो माइनस वी बी मतलब माइनस वी बी हो जाएगा। कहने का मतलब यदि कोई स्थिर पिंड किसी गतिशील पिंड के सापेक्ष अपना आपेक्षिक वेग निकालना चाहे तब भी उसका वेग जीरो नहीं होता, उसका वेग उस पिंड के जिसके सापेक्ष वो अपना वेग निकालना चाह रहा है उसके निगेटिव वेलोसिटी के इक्वल होता है, उसके निगेटिव वेलोसिटी के इक्वल होता है। इसका मतलब क्या हुआ, इसको इस तरह के एग्जाम्पल से आपको समझाऊंगा, समझ में आएगा कि जैसे मान लो आप किसी ट्रेन में, किसी रेलवे प्लेटफॉर्म में किसी ट्रेन पर आप बैठे हो और आपकी ट्रेन क्या है, स्थिर है, मतलब आपकी ट्रेन रुकी हुई है। आपने देखा होगा कि आपकी क्या है, ट्रेन रुकी हुई है, ए ट्रेन में आप बैठे हो और वो स्टेशन में खड़ी है, लेकिन जैसे ही बगल की ट्रेन चलना स्टार्ट करती है, जैसे ही बगल के ट्रेन में गति स्टार्ट होता है तो ऐसा लगता है कि हमारी ट्रेन चलने लगी।
ये तो सबने अनुभव किया होगा। तो ऐसा लगता है हमारी ट्रेन चलने लगी। क्यों क्यों लगता है जबकि हमारी ट्रेन तो स्थिर है? हम प्लेटफॉर्म की तरफ देखें तो हमको लगता है अरे हमारी ट्रेन तो रुकी हुई है, लेकिन बगल के पटरी पर खड़ी हुई ट्रेन को हम देखते हैं तो लगता है कि हमारी ट्रेन चलने लगी। उसका कारण क्या है कि हम भले ही स्थिर अवस्था में हैं, लेकिन हमारा जो आपेक्षिक वेग है वो शून्य नहीं है, वह उस ट्रेन के वेग के बराबर है जिसको हम देख रहे हैं, और दिशा विपरीत लगता है। आपने देखा होगा ट्रेन यदि उधर जा रही है तो हमको लगता है कि हम आगे जा रहे हैं, और ट्रेन आगे जाती है तो हमको लगता है कि हम पीछे जा रहे हैं। ठीक है, तो इस तरह से आपने देखा होगा कि इसका जो वेलोसिटी है, रिलेटिव वेलोसिटी जो होता है वी ए बी, वह जीरो नहीं होता, माइनस वी बी के बराबर हो जाएगा। तो ये पांच कंडीशन है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, एक बार ध्यान से समझो। ये सबसे पहले मैंने आपको बताया कि रिलेटिव वेलोसिटी क्या होता है, तो रिलेटिव वेलोसिटी इस प्रकार से हम फाइंड कर सकते हैं, और उसके बाद हमने ये फार्मूला निकाला, और इसके बाद हमने इसके स्पेशल केसेस देखे। ये पांच केस बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये है वन डायमेंशन रिलेटिव वेलोसिटी, एक विमी आपेक्षिक वेग। अब हम देखते हैं टू डायमेंशन को बता दूं मैं, उसके बाद मैं स्पेशल केस आपको समझाऊंगा। चलिए ठीक है, टू डायमेंशन बता दूं, उसके बाद फिर मैं आपको स्पेशल केस बताता हूं। अभी हमने देखा वो क्या है, वन डायमेंशन है। अभी हमने देखा वो वन डायमेंशन है। इसके बाद देखेंगे हम टू डायमेंशन। द्विमीय आपेक्षिक गति, मतलब शॉर्ट फॉर्म में लिख रहा हूं मैं टू डायमेंशन। पहले हमने वन डायमेंशन देखा रिलेटिव वेलोसिटी का, और ये इसका सेकंड कंडीशन है two dimension. Two dimension relative velocity का मतलब क्या है, देखो टू डायमेंशन रिलेटिव वेलोसिटी में यदि एक पिंड जिसका हम दूसरे पिंड के साथ में तुलना करना चाह रहे हैं, वो दोनों की दिशा क्या हो, अलग अलग हो। अभी हमने दो पिंड का जो तुलना किया उसका सिचुएशन क्या था कि दोनों एक ही दिशा में गति कर रहे थे। जैसे हम बार बार दो ट्रेन या दो कार का एग्जाम्पल ले रहे थे, वो समानांतर एक ही रोड पर दोनों चल रहे हैं। लेकिन ऐसा कंडीशन कि क्या हो कि जब दो ट्रेन किसी प्लेटफॉर्म पर अलग अलग दिशा में जाने लगे, मान लो कोई जंक्शन है, वहां पर एक ट्रेन दूसरी दिशा में जाने लगी और दूसरी ट्रेन दूसरी दिशा में जाने लगी, तो यहाँ पर रिलेटिव वेलोसिटी हम किस प्रकार से फाइंड करते हैं ये हम पढ़ेंगे। तो टू डायमेंशन के लिए मैं फिगर आपको बता दूं, सबसे पहले फिगर से ही आप उसको प्रॉपर समझ पाओगे। देखो जैसे ये है, एक डायरेक्शन ये है, और सपोज दूसरे पिंड के गति की दिशा ये है। ये हमने दो डायरेक्शन लिया। सपोज इस दिशा पर एक पिंड गतिशील है, मान लो ये एक पिंड है, इसका वेलोसिटी भी है, इस दिशा में गतिशील है। ये दूसरा पिंड है, ये वी बी, इसके गति की दिशा ये है, और दोनों के बीच का कोण, ये जो दोनों पिंड हैं इनके बीच का कोण मान लो थीटा है, ये हमने मान लिया। तो दोनों पिंड जब अलग अलग दिशा में गति करने लगेंगे तो इनके बीच का आपेक्षिक वेग हम कैसे निकालेंगे? इसके लिए हम क्या करेंगे, इसके गति को हम विपरीत दिशा में सपोज कर लेते हैं, मतलब इसका निगेटिव डायरेक्शन ले लेते हैं। मान लो ये इसका निगेटिव डायरेक्शन, ये हमने इसका निगेटिव डायरेक्शन ले लिया। निगेटिव डायरेक्शन लेने के बाद हम यहाँ पर एक कंस्ट्रक्शन करेंगे हम यहाँ पर एक समांतर चतुर्भुज का कंस्ट्रक्शन करेंगे, ठीक है। उसके लिए हम क्या किए, इस लाइन को इधर खींच लिए और ये हमने एक समांतर चतुर्भुज इस तरह से बना दिया। चलिए हमने एक समांतर चतुर्भुज बना लिया। इस तरह से हमने एक समांतर चतुर्भुज बना लिया मान लो, और ये इसका विकर्ण लिया, ये इसका विकर्ण लिया। तो यहाँ पर हम निगेटिव डायरेक्शन में ले लिए, इसको हमने निगेटिव डायरेक्शन में ले लिया, ये माइनस भी है। अब इनके बीच का जो कोण बनेगा, यहाँ थीटा था तो ये जो बचा हुआ कोण है ये कितना होगा, पाई माइनस थीटा, क्योंकि टोटल पाई होता है एक सौ अस्सी अंश, पाई माइनस थीटा होगा। और ये जो येलो कलर से लाइन आप देख रहे हो ये वास्तव में वी ए बी है, ये इसका रिजल्टेंट वेलोसिटी है। मतलब उसको हमने क्या किया, समांतर चतुर्भुज के अंदर में लाया, इसलिए लाया क्योंकि यहाँ पर हम समांतर चतुर्भुज का परिणामी निकालने का हम फार्मूला लगाएंगे, जिसको हम समांतर चतुर्भुज के सदिश योग का नियम कहते हैं। इसलिए हमने इसको इस पैटर्न में चेंज किया। अब यहाँ पर हम देखो ये जो समांतर चतुर्भुज है, यहाँ पर समांतर चतुर्भुज के सदिश योग का नियम लगाएं तो वी ए बी का वैल्यू क्या हो जाएगा, ठीक है। इसलिए V A B equal to समांतर चतुर्भुज का नियम होता है under root A square plus B square plus two A B cos theta. ये गणितीय अवधारणा में मैंने पढ़ाया हुआ है, वहां से एक बार और उसको आप रिवाइज कर लो। तो ए स्क्वायर, तो ए का वैल्यू क्या है, वी ए, तो वी ए का स्क्वायर हो जाएगा। अब इसको हम निगेटिव नहीं लिखेंगे क्योंकि यहाँ पर माइनस का तो प्लस ऑलरेडी हो जाएगा ये, तो वी ए स्क्वायर डायरेक्ट इसको ब्रैकेट ना लगा के मैं वी ए स्क्वायर लिख रहा हूँ। तो ये V A square plus B square मतलब वी बी स्क्वायर और plus two V A into V B और इंटू दोनों के बीच का कास के साथ में कोण, कास तो दोनों के बीच का कोण ये वी बी और वी ए दोनों के बीच का कोण अभी मैं बताया कितना, पाई माइनस थीटा, तो हो जाएगा कास पाई माइनस थीटा, ये हो गया कास पाई माइनस थीटा। अब cos one eighty minus theta क्या होता है, माइनस कास थीटा होता है। इस प्रकार से हम इस फार्मूला को क्या लिख सकते हैं, V A B equal to under root of ये हो जाएगा V A square plus V B square minus two V A into V B into cos theta. ये तो V A B equal to under root of V A square plus V B square minus two V A V B cos theta. ये फार्मूला हो जाएगा इसके परिणामी वेग के लिए कह सकते हो या कह सकते हो आपेक्षिक वेग के लिए। तो पिंड का आपेक्षिक वेग टू डायमेंशन में हम इस प्रकार से निकालेंगे। ये बहुत ही महत्वपूर्ण फार्मूला है, इसको याद रखोगे। जब तक आप फार्मूला याद नहीं रखोगे आपका कोई भी न्यूमेरिकल नहीं बनने वाला, इसलिए आपको फार्मूला को बहुत ध्यान देके याद रखना है, ठीक है।
इसके बाद देखो नेक्स्ट हम देखते हैं इसकी दिशा। तो दिशा ज्ञात करने के लिए हम यहाँ पर डायरेक्शन, डायरेक्शन मतलब क्या हुआ कि आपेक्षिक गति में ए का डायरेक्शन क्या होगा। जब ए का बी के सापेक्ष हम जब वेग निकालेंगे तो उसका दिशा क्या होगा। तो मान लो ये जो परिणामी का जो दिशा है वह वी ए के साथ में अल्फा कोण बनाया हुआ है, ये अल्फा कोण बनाया हुआ है। तो यहाँ पर दिशा निकालने के लिए हम कौन सा फार्मूला यूज करेंगे, टेन अल्फा। ये सब आपको पढ़ाया जा चुका है गणितीय अवधारणा में। मैं बार बार आपको याद दिला रहा हूँ कि यदि आपको कहीं भी मैथमेटिकल कॉन्सेप्ट में प्रॉब्लम होता है तो हमारे प्लेलिस्ट में जाके मूलभूत गणितीय अवधारणा को जरूर रिवीजन करो, खासकर कैलकुलस और वेक्टर। हर क्लास में मैं ये आपको याद दिला रहा हूँ, हर क्लास में। और अभी तो हमने पूरे मैथमेटिक्स को एक ही वीडियो में कलेक्ट कर दिया है, तो आप उससे वन साठ वीडियो से भी उसका पूरा रिवीजन कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर देखो टेन अल्फा, टेन अल्फा निकालेंगे तो फार्मूला क्या होता है, बी साइन थीटा। तो बी का वैल्यू क्या है यहाँ पर, वी बी, तो हो जाएगा वी बी साइन थीटा। तो साइन यहाँ पर कोण का मान है पाई माइनस थीटा, तो पाई माइनस थीटा लिख देंगे, और अपान होता है V A plus V B, V B cos theta, तो कास पाई माइनस थीटा ये हो जाएगा। तो V B sine theta upon V A plus V B cos pi minus theta. Therefore इसको हम और सिंप्लीफाई कर दें तो टेन अल्फा इक्वल टू, ये तो ऐसा ही रहेगा, V B sine one eighty minus theta sine theta होता है, तो वी बी साइन थीटा हो जाएगा, क्योंकि sine one eighty minus theta sine theta होता है, तो V B sine theta upon V A upon V A और V B cos one eighty minus theta minus cos theta होता है, तो ये हो जाएगा minus V B cos theta, minus V B cos theta. इस प्रकार से हम इसको, इसका फार्मूला निकाल सकते हैं दिशा के लिए। तो ये दोनों फार्मूला आपको अच्छे से याद रखना है, एक तो परिणामी के लिए, ये परिणामी के लिए फार्मूला, और दिशा ज्ञात करने के लिए ये, ये कहलाता है द्विविमी आपेक्षिक गति के लिए formula, two dimensional relative velocity. Okay, two dimensional relative velocity. अब हम यहाँ पर कुछ स्पेशल केस पर डिस्कस करेंगे, जिसमें सबसे पहले नदी नाव समस्या मतलब रिवर बोट प्रॉब्लम। ये टू डायमेंशन मोशन का स्पेशल केस है और ये कॉम्पिटिटिव एग्जाम में बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। कॉम्पिटिटिव एग्जाम में इसको बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, इसको ध्यान में रखना। ये ऐसा टॉपिक है जो कई बार, कई बार neet के एग्जाम में, आईआईटी jee के एग्जाम में इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे गए हैं। नदी नाव समस्या का मतलब क्या है कि नदी और नाव दो क्या है, अलग-अलग गतिशील पिंड हैं और दोनों का हमको क्या करना है, तुलनात्मक स्टडी करना है। तो इसमें इसका पहला केस है, ये पहला केस है नदी को न्यूनतम पथ से पार करना, to cross a river in shortest path. इसका मतलब क्या हुआ, मैं यहाँ फिगर बना दूं उसके बाद आपको समझ में आएगा कि इसका मतलब क्या है। सपोज ये नदी के दो किनारे हैं, नदी का दो किनारा है ये। यहाँ पर मान लो एक आदमी तैर के या फिर बोट की सहायता से आप कुछ भी समझ लो, न्यूनतम पथ से पार करना चाहता है, मतलब वो नदी के उस पार जाना चाहता है, लेकिन उसका जो पथ है वो क्या है, शॉर्टेस्ट हो, मतलब वो सबसे छोटा डिस्टेंस है उस पार वो जाना चाहता है। तो इस प्रकार से होगा क्या, जब उस पार जाना चाहेगा वो तो अपने गति के दिशा को वो इधर रखेगा, क्योंकि जब इधर रखेगा तो नदी के बहाव के कारण वो अपने सीधे दिशा में जा सकेगा और ये उसका पहुंचने का पोजीशन होगा। ये ये फिगर को ध्यान में रखना। इस प्रकार से हम क्या कर सकते हैं, यहाँ से वह आदमी इस डायरेक्शन में V M M for man ये लिख दिया, गति प्रारंभ करेगा। यहाँ पर रिवर का वेलोसिटी, ये रिवर का वेलोसिटी है जिसको मैं वी आर कह रहा हूँ यहाँ पर, तो वो पहुंचेगा बी पोजीशन पर। ये बी पोजीशन है, सपोज गति प्रारंभ किया ए पोजीशन है और बी पोजीशन है, तो यहाँ गति प्रारंभ करेगा, मान लो ऊर्ध्वाधर के साथ थीटा कोण बना के, तो बी पर पहुंचेगा और इसका परिणामी वेग क्या होगा, वी होगा। हम यहाँ पर मान लेते हैं कि नदी के दोनों किनारों की चौड़ाई मान लो एस है, इस प्रकार से, तो ये सिचुएशन होगा, इस सिचुएशन से वो उस पार पहुंचेगा। अब यहाँ पर हम आपको तीन फार्मूला बता रहे हैं और ये तीनों फार्मूला आपको समझना है, याद भी रखना है, तो कॉम्पिटिटिव में बहुत काम आएगा। जिसमें सबसे पहला फार्मूला है उसकी दिशा ज्ञात करने के लिए। दिशा ज्ञात करने के लिए मतलब जो नाविक है या तैराक है उसको कितना कोण बना के, उसको कितना कोण बना के गति प्रारंभ करना चाहिए। तो सबसे पहले दिशा के लिए जो फार्मूला होगा वो होगा tan theta, shortest sine theta, sine theta और साइन थीटा बराबर क्या होता है, लंब बटे कर्ण। तो यहाँ पर देखो लंब क्या है वी आर और कर्ण है वी एम, तो V R upon V M, ये ऐसा याद रख सकते हो आप इसको, V R upon V M. इसका मतलब क्या हुआ कि यदि नदी के वेग से, यदि नदी के वेग से आदमी के वेग को भाग दिया जाए या बोट के वेग को भाग दिया जाए और उसको साइन थीटा के बराबर लिखा जाए तो यहाँ से थीटा का मान निकलेगा। दूसरा फार्मूला है उसका आपेक्षिक वेग। दिशा के बाद हम आपेक्षिक या परिणामी भी कह सकते हैं, तो उसका आपेक्षिक वेग जो निकलेगा, जिसको हमने यहाँ पर v कह दिया है, तो v यहाँ पर देखो ये लंब है और ये कर्ण ही आधार है, तो v बराबर क्या हो जाएगा, सबसे बड़ी भुजा कर्ण है तो कर्ण से घट जाएगा, ये हो जाएगा V M square minus V R square. इस फार्मूला से आपेक्षिक वेग निकलेगा। और तीसरा जो है वो क्या है, समय, कितना समय लेगा वो इस किनारे से उस किनारे तक जाने में कितना समय लेगा। मान लो समय निकालने बोले तो समय बराबर क्या होता है, वे दूरी बटे वेग, वेग बराबर दूरी बटे समय। तो दूरी है s, क्योंकि हमने यहाँ पर बताया है कि नदी के दोनों किनारों का बीच का डिस्टेंस s है और वेलोसिटी हम यहाँ से निकाल रख के रखेंगे v। इस प्रकार से तीनों फार्मूला आपका काम आएगा, ठीक है।
कोई प्रॉब्लम यहां तक? तो यह है नदी को न्यूनतम पथ से पार करना। यदि कोई नाविक नदी को न्यूनतम पथ से पार करना चाहे तो इस प्रकार से करेगा। चलिए नेक्स्ट टॉपिक है, अब यह है नदी को न्यूनतम समय में पार करना। अभी हमने देखा कि न्यूनतम दूरी लगे। अब मान लो बोटमैन चाहता है कि मैं नदी को पार तो करूं लेकिन मेरे को समय कम से कम लगे, मेरे को टाइम ज़्यादा मत लगे, तो इस कंडीशन में वो किस तरह से डिसीजन लेगा और क्या क्या फार्मूला निकलेगा ये देखो। ये है नदी, अब वो चाहता है कि मैं न्यूनतम दूरी से पार करूं, तो न्यूनतम दूरी से पार करने के लिए उसको लंबवत गति स्टार्ट करना पड़ेगा इस दिशा में, लेकिन वह नदी के बहाव के कारण पहुंच जाएगा यहाँ, और नदी का बहाव उसको क्या करेगा, उसको ढकेलेगा उस साइड में जाने के लिए, तो वह जल्दी पहुंच जाएगा। मतलब यहाँ ए से गति प्रारंभ करेगा और पहुंचेगा यहाँ पर बी में, अब समय कम लेगा और यहाँ पर टारगेट करके चलना स्टार्ट करेगा। मान लो ये सी है, तो ये थीटा कोण बना के चलना स्टार्ट करेगा इस तरह से, इस दिशा से ये थीटा कोण है मान लो। अब यहाँ पर हम नदी के वेग को वी आर ले लेते हैं, ये तो सब वही लेंगे, ये वी आर ले लिए। इधर उसने गति स्टार्ट किया था तो वी स्टार्ट यहाँ किया था, पहुंचा यहाँ, ध्यान रखना वी एम मतलब वो दिशा है जहाँ वो गति स्टार्ट किया था, लेकिन पहुंच यहाँ गया तो वी ए हुआ, और नदी के दोनों किनारों के बीच के चौड़ाई यहाँ पर एस है, तो कंडीशन बिल्कुल वैसा ही रहेगा, कंडीशन में कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब देखो इस तरह से इसके फार्मूले क्या क्या बनेंगे, चित्र पर ही बेस्ड है फार्मूला, आपको फार्मूला रटना वटना नहीं पड़ेगा, यदि आप समझ गए चित्र तो सब निकाल लोगे। तो सबसे पहले हम निकालेंगे यहाँ पर दिशा, तो दिशा निकालने के लिए यहाँ पर हम टेन थीटा निकालेंगे। टेन इसलिए निकालें क्योंकि यहाँ पर हमको जो ज्ञात राशि है वो लंब और आधार है, ये लंब है और ये आधार है, तो लंब और आधार पता है तो टेन थीटा निकलेगा, टेन थीटा लंब बटे आधार, तो V R upon V M हो जाएगा, ये हो जाएगा V R upon V M, ये दिशा हो जाएगा। दूसरा क्या है, आपेक्षिक वेग, दूसरा है आपेक्षिक वेग, रिलेटिव वेलोसिटी। तो रिलेटिव वेलोसिटी निकालेंगे तो v equal to under root, यहाँ पर देखो कर्ण तो यही है, तो ये हो जाएगा V M square plus V R square. देखो दोनों टॉपिक को पढ़ने के बाद बहुत कंफ्यूजन होता है, यहाँ साइन थीटा निकला है, वहाँ टेन थीटा, यहाँ V M square minus V R square है और यहाँ पर V M square plus V R square है, तो एक में माइनस एक में प्लस है, तो कंफ्यूजन बहुत है। बहुत ध्यान से कॉन्सेप्ट के साथ याद रखोगे तभी आपको हो पाएगा, बिना कॉन्सेप्ट के यदि आप रट्टा मार लिए तो निश्चित रूप से आप इसको भूल जाओगे। और तीसरा जो फार्मूला है वह किसके लिए, समय के लिए, कि उस पार हमको जाना है तो कितना समय लगेगा, तो समय तो उसी फार्मूला से निकलेगा, T equal to S upon V, S upon V. तो ये एस में ये जो वेग निकलेगा आपेक्षिक वेग, उसको भाग दे देंगे तो ये निकल जाएगा नदी को न्यूनतम समय में पार करने के लिए फार्मूला।
अच्छे से समझ लो इसको। देखो यहाँ पर कोई आदमी खड़ा है, सपोज यहाँ पर एक आदमी इस प्रकार से खड़ा है, ये कोई आदमी खड़ा है यहाँ पर, और यह आदमी बारिश से बचने के लिए अपने हाथ में अम्ब्रेला रखा हुआ है। सपोज ये अपने इस तरह से अपने हाथ से ये अम्ब्रेला पकड़ा हुआ है, ये अम्ब्रेला पकड़ के ऐसा खड़ा है बारिश से बचने के लिए। और बारिश हो रही है ऊर्ध्वाधर नीचे की ओर, इस तरह से ये बारिश भी मैं कुछ शो कर दूं आपको, ये बारिश हो रही है और ये बारिश से बचने के लिए छतरी को परपेंडिकुलर लेके खड़ा है ऐसा। ये बारिश हो रही है और बारिश से बचने के लिए आदमी छतरी को ऐसे पकड़ के खड़ा है। लेकिन अब वो आदमी चलने लगा। यहाँ पर जो रेन का वेलोसिटी है उसका डायरेक्शन ये है, ये, ये इस डायरेक्शन में बारिश हो रही है और इसका वेलोसिटी है we are. ये क्या है, we are बारिश का वेलोसिटी है। अब ये आदमी क्या किया, इधर चलना चाहता है, या तो दौड़ रहा है या किसी व्हीकल से इधर चलने लगेगा या किसी भी डायरेक्शन में चलने लगेगा। ठीक है, मान लो इस डायरेक्शन में चलने लगा, मैं इस डायरेक्शन से आपको समझा दे रहा हूँ। तो अपने अम्ब्रेला को क्या करेगा, वो बेंड कर लेगा। मान लो वो इस दिशा में गति करने लगा, प्रॉपर मैं फिगर ड्राई कर, ड्रा कर देता हूँ। इस दिशा में वह गति करने लगा। जब इस दिशा में वो गति करने लगेगा तो अपने अम्ब्रेला को क्या करेगा, वो टर्न कर लेगा। इस प्रकार से देखो अपने अम्ब्रेला को कैसे टर्न करेगा वो, इस डायरेक्शन में अपने अम्ब्रेला को वो टर्न कर लेगा, अपने छतरी को ऐसा वो बेंड कर लेगा। तो सपोज अपने अम्ब्रेला को वो अपने प्रारंभिक स्थिति से थीटा डिग्री से बेंड कर लिया, यह थीटा कोण है, इसे बेंड कर लिया और इस दिशा में वह गति करने लगा वी एम वेलोसिटी से। इस तरह से आप देखो, तो जैसे अपने अम्ब्रेला को इस डायरेक्शन में वो बेंड करेगा तो किस तरह का यहाँ पर कंपोनेंट बनेगा, ये कंपोनेंट को देखना ध्यान से, ये घटक को देखना जो जो यहाँ पर बना। अब ये डायरेक्शन को मैं इसका, इसका पैरेलल ले लेता हूँ, ये इसका पैरेलल डायरेक्शन है और ये इसका रिजल्टेंट हो जाएगा, मतलब वी एम है तो ये भी वी एम है, यदि ये वी एम है तो इसको भी आप वी एम ले सकते हो। क्लियर। अब यहाँ पर देखो ये थीटा है तो ये 90 माइनस थीटा होगा, तो ये 90 है तो ये क्या हो जाएगा, थीटा होगा। इस प्रकार से ये थीटा हो जाएगा। तो यहाँ पर जब ये थीटा हो जाएगा और ये वी आर है वी एम है, तो दोनों के बीच में यदि हम वैल्यू निकालना चाहें, यहाँ से मैं इस पर एक परपेंडिकुलर ड्रा कर दूं ऐसा, तो ये वी आर है तो यह भी वी आर हो जाएगा। तो इस तरह से ये त्रिभुज आप जो देख रहे हो, इस त्रिभुज में हमको लंब पता है और क्या पता है, आधार पता है। तो यहाँ पर निकलेगा टेन थीटा, तो देयरफॉर टेन थीटा बराबर यहाँ पर टेन थीटा बराबर ये वी आर क्या है, लंब है और आधार है वी एम, मतलब इसका ठीक उल्टा होगा, ध्यान रखना। यहाँ पर tan theta V R upon V M है, यहाँ पर भी टेन थीटा क्या होगा, V R upon V M होगा, ये रेन अपान मेन। इस प्रकार से tan theta equal to V R upon V M से ये फार्मूला, एक मिनट, इसमें V M upon V R आना चाहिए, एक सेकंड। यदि थीटा को वो अपने ऊर्ध्वाधर, एक्चुअल में इसको आना चाहिए V M upon V R, क्योंकि इसके जस्ट अपोजिट होता है ये V R upon V M, यहाँ तो सही है आर अपान एम, यहाँ पर आना चाहिए इसको V M upon V R, दोनों में इसका फार्मूला जस्ट अपोजिट होता है। थीटा डिग्री से उसने बेंड, थीटा का यहाँ पर यह है कि थीटा का यहाँ पर दो कंडीशन होता है, पहला यह कि क्षैतिज से कितना कोण बनाया और दूसरा होता है ऊर्ध्वाधर से कितना कोण बनाया, दोनों में उसका वैल्यू चेंज हो जाता है, क्योंकि ऐसा अम्ब्रेला रखा है, थीटा कोण घुमाया तो प्रारंभिक से थीटा घुमाया और क्षैतिज से 90 माइनस थीटा हो जाता है। तो ये, ये प्रारंभिक स्थिति है, प्रारंभिक से इसने थीटा घुमाया। इस फिगर को मैं इस साइड में कंप्लीट करूं, मान लो अपोजिट साइड में उसके, तो इस तरह का कंडीशन बनेगा। ये अपोजिट साइड में हम इसको कंप्लीट करें तो वास्तव में ये वाला कोण थीटा हो जाएगा, वास्तव में ये वाला कोण थीटा हो जाएगा। ये distance travel in nth second, nवें सेकंड में चली गई दूरी का क्या मतलब होता है, यह एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है और यह हमको जानना है कि nवें सेकंड में चली गई दूरी क्या है। नाम सुनने से लगता है कि पूरे एन सेकंड में चली गई दूरी है, जबकि ऐसा नहीं है। एनवे का मतलब होता है एक, एनवे का मतलब होता है एक, जैसे अपन बोलते हैं सातवां, जैसे हम बोलते हैं सेवंथ, आठवां, eighth, that means only one. कहने के लिए वो सात है, seventh that means only one second. मैं पहले उसको आपको समझा दूं, क्योंकि कई बार स्टूडेंट को इसी बात पर कंफ्यूजन हो जाता है कि एनवे का मतलब क्या है। तो एनवे के मतलब को मैं आपको सबसे पहले एक्सप्लेन कर देता हूं, सुनो। जैसे मान लो कोई पिंड किसी रास्ते पर, किसी पथ पर गतिशील है, मान लो ये किसी पिंड के गति का पथ है और इस पथ पर गति करता हुआ पिंड मान लो ये जीरो से स्टार्ट करता है यहां से और एक सेकंड में यहां पहुंचता है, दो सेकंड में यहां पहुंचता है, तीन सेकंड में फिर यहां पहुंचता है, चार सेकंड में यहां पहुंचता है, एंड सो ऑन, ऐसा चलता है। एक सेकंड में यहां पहुंचा, दो सेकंड में यहां पहुंचा, तीन सेकंड में यहां पहुंचा, चार सेकंड में यहां पर पहुंचा। अब यदि मैं आपसे क्वेश्चन करूं कि वह पिंड चौथे सेकंड में कितना गति किया, चौथा, तो जब मैं आपसे बोलूंगा कि चौथा सेकंड में कितना गति किया, मतलब फोर्थ सेकंड, तो चौथे सेकंड में उसके द्वारा तय की गई दूरी ये होगी, मतलब तीन कंप्लीट होने के बाद इस सेंस को जब तक आप नहीं समझोगे तब तक आपको इसके न्यूमेरिकल्स नहीं बनेंगे। इसलिए आप उसको बहुत ध्यान से समझो कि nth second का मतलब क्या होता है। क्योंकि देखो, जब हम गति का समीकरण पढ़े हैं तो गति के द्वितीय समीकरण में हम ये पढ़े हैं s equal to, ये हमने पढ़ा है s equal U T plus half A T square. और कई बार स्टूडेंट क्या होता है, जब वो nवें सेकंड की, जब सातवें सेकंड, आठवें सेकंड, नौवें सेकंड की बात करता है तो ये वाला फार्मूला लगा देते हैं जो कि गलत हो जाता है। तो इसीलिए मैं उसको आपको स्पेशल कॉन्सेप्ट पर एक्सप्लेन कर रहा हूं और बहुत ध्यान से आप समझना। तो चौथे सेकंड का मतलब होगा बिटवीन थ्री एंड फोर, तीसरे और चौथे के बीच में जो चली गई दूरी होगी उसको हम कहेंगे चौथे सेकंड में चली गई दूरी। मैं आपसे बोलूं तीसरे सेकंड में चली गई दूरी, तो तीसरे सेकंड में चली गई दूरी ये होगी दूसरे और तीसरे के बीच। इसका मतलब क्या हुआ, जब चौथा सेकंड में चली गई दूरी मैं आपको बोलूं तो हमको क्या निकालना पड़ेगा, हमको यहां निकालना पड़ेगा कि पूरे चार सेकंड में कितना दूरी तय किया, उसके बाद फिर तीन सेकंड में कितना दूरी तय किया, और इस दूरी से इस दूरी को अपने को घटाना पड़ेगा। कहने का मतलब एस फोर में एस थ्री को माइनस करना पड़ेगा, तभी हमको चौथे सेकंड में चली गई दूरी प्राप्त होगा। आ गई बात समझ में? तो इस तरह से एनवें सेकंड में चली गई दूरी निकालना है तो हमको एन सेकंड में चली गई दूरी में से उसके ठीक पहले, मतलब एन माइनस वन में सेकंड में चली गई दूरी को माइनस करना पड़ेगा। ये चीज़ आप ध्यान रखना। तो ये जानना जरूरी है कि एनवे का मतलब क्या होता है। केवल फार्मूला रट लेने से काम नहीं चलेगा, आपको ये भी पता होना चाहिए उसका मतलब क्या है। ठीक है, चलिए तो यहाँ पर हम देखें एनवे सेकंड में चली गई दूरी क्या है। तो इसको मैं एक बार फार्मूले के रूप में आपको लिख देता हूँ। एनवे सेकंड में चली गई दूरी को यदि मैं एस एन से प्रदर्शित करूं तो एस एन बराबर क्या होगा, एन सेकंड में चली गई दूरी एन सेकंड में, जो मैं समझाया उसको भी मैं आपको शब्दों में लिख रहा हूं ताकि बात एकदम क्लियर हो। एस एन मतलब एनवे सेकंड में चली गई दूरी है, बराबर होगा एन सेकंड में चली गई दूरी ऋण एन माइनस वन, ये इसका मतलब होगा। इसका मतलब ये हो गया कि एन सेकंड में चली गई दूरी, एन सेकंड में चली गई दूरी में यदि हम एन माइनस वन सेकंड में चली गई दूरी को माइनस करेंगे तो हमको एनवे सेकंड में चली गई दूरी ज्ञात हो जाएगा। अब एन सेकंड में चली गई दूरी का वैल्यू कितना होगा, देखो एन सेकंड में चली गई दूरी का फार्मूला होगा, जो फार्मूला भी मैंने आपको बताया, ये वाला formula S equal U T plus half A T square. ये गति के द्वितीय समीकरण को हम यहाँ पर लगाएंगे, जहां पर क्या है टी समय है, लेकिन अब हमने समय टी को एन ले लिया है तो टी के जगह में एन पुट करेंगे।
<coughs> सॉरी, एन सेकंड में चली गई दूरी क्या हो जाएगा, U N plus one upon two A N square, U N plus one upon two A N square, ये हो जाएगा एन सेकंड में चली गई दूरी, और माइनस ये होगा यू एन माइनस वन। अब हम यहां पर पुटअप करेंगे यू एन माइनस वन, जहां जहां टी है वहां पर एन माइनस वन पुट करेंगे और ये हो जाएगा plus one upon two A N minus one का होल स्क्वायर। ये तो ये हो गया एन सेकंड में चली गई दूरी और ये हो गया एन माइनस वन सेकंड में चली गई दूरी। यहाँ पर मैं हाईलाइट करके आपको और बता दूं, ये एन सेकंड में चली गई दूरी है और यह एन माइनस वन सेकंड में चली गई दूरी है। अब इसमें से यदि उसको माइनस कर दिया जाए तो हमको फाइनल इक्वेशन फाइंड हो जाएगा। ठीक है आशीष, समझ में नहीं आ रहा है क्या? समझ में नहीं आ रहा है बताओ। देखो क्लास को समझने के लिए एक बहुत नेसेसरी कंडीशन है, वो ये है कि आपको प्रीवियस क्लास का भी नॉलेज होना चाहिए जो इसके पहले, क्योंकि आज लेक्चर नंबर सिक्स है तो लेक्चर नंबर फाइव तक यदि आपने ध्यान से पढ़ा है, समझा है, तो आसानी से समझ में आता है। और वो आज तो स्पेशल कंसेप्ट वाला क्लास है, तो स्पेशल कंसेप्ट में आपको पीछे का कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए, और पीछे के यदि क्लियर है तब भी ना प्रॉब्लम में आए, तब भी समझ में ना आए तो फिर वो तो गड़बड़ है, फिर पूछो मेरे से, मैं बताता हूँ। ठीक है, और क्लास आपको बिल्कुल एग्जैक्ट टाइम में आ जाना है, क्योंकि बीच में भी समझ में नहीं आता, बीच में एंट्री करने से समझ में नहीं आता। दैट इक्वल, अब इसको आगे सॉल्व करें तो क्या हो जाएगा, ये यू एन प्लस, यहाँ पर ध्यान देना U N plus one upon two A N square, ये तो कोई सिंप्लीफाई नहीं होगा। अंदर ब्रैकेट को मैं एक बार ओपन कर रहा हूँ तो इसका इसके साथ मल्टीप्लाई करूंगा तो यू एन हो जाएगा और ये माइनस यू होगा, प्लस इसका अंदर मल्टीप्लाई करूंगा तो ये हो जाएगा वन अपॉइंट टू ए, और इसका हम एन माइनस वन का विस्तार कर देते हैं तो हो जाएगा N square minus two N plus one, ये होगा। इस तरह से मैंने उसको सिंप्लीफाई कर दिया। दैट इक्वल आगे सॉल्व करें तो U N plus one upon two A N square minus, एक बार अंदर को और सॉल्व कर देते हैं, U N minus U plus इसका अंदर मल्टीप्लाई होगा तो one upon two A N square और ये हो जाएगा माइनस टू टू के साथ में कट जाएगा तो माइनस ए एन होगा और इसके साथ में प्लस हो जाएगा वन अपॉइंट टू ए, इस तरह से। अब हम क्या करें, इस माइनस को अंदर मल्टीप्लाई करें, तो अंदर मल्टीप्लाई करेंगे माइनस तो क्या होगा, मैं नेक्स्ट स्लाइड में लिखता हूँ U N plus one upon two A N square, वो तो वही रहेगा, That implies S N equal U N plus one upon two A N square. अब हम माइनस का अंदर मल्टीप्लाई करते हैं, ध्यान देना, माइनस का मल्टीप्लाई करेंगे तो minus U N plus U होगा, minus U N plus U, minus U N plus U, ठीक है, देखते जाओ एक बार, minus U N plus U minus one upon two A N square minus one upon two A N square, फिर क्या है देखो plus A N minus one upon two A, plus A N चिन्ह बदल जाएगा, plus A N minus one upon two क्या ए, ये स्टेप हमको मिलेगा। अब देखो कितने वैल्यूज यहाँ से आपस में कट जा रहे हैं, यू एन यू एन के साथ में कट जाएगा, one upon two A N square one upon two A N square के साथ में कट जाएगा। और इसके बाद जो वैल्यू हमको यहाँ पर मिलने वाला है वो वैल्यू हो जाएगा that implies S N equal, यहाँ से मिला अपने को यू बचा हुआ है, <clears throat> यहाँ से बचा हुआ है प्लस ए एन और minus one upon two A. That implies आगे हम इसको सॉल्व करें तो S N equal to U plus, यहाँ से हम क्या करें one upon two A common कर लेते हैं। वन अपॉइंट टू ए को जब कॉमन कर लेंगे तो one upon two A common करने के बाद क्या बचेगा देखो, वन अपॉइंट टू ए को मैं कॉमन कर लिया तो यहाँ ए तो कॉमन हो गया, और टू चूंकि मैं कॉमन कर लिया तो टू को मेरे को मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, उल्टा प्रोसेस करना पड़ेगा, तो यहाँ पर टू का मल्टीप्लाई होगा तो हो जाएगा टू एन, और minus one upon two A common हो गया है वन अपॉइंट टू ए, तो यहाँ से बचेगा वन, और ये फार्मूला हो जाएगा हमारा एनवें सेकंड में चली गई दूरी। इस प्रकार से यहाँ पर जो आप फार्मूला देख रहे हो वह एनवें सेकंड में चली गई दूरी का फार्मूला हो जाएगा। एनवें सेकंड में चली गई दूरी का फार्मूला होगा एस एन इक्वल, ये है एनवें सेकंड में चली गई दूरी का formula S N equal to U plus one upon two A two N minus one. Okay, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट फार्मूला है और इस पर न्यूमेरिकल्स बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इस टॉपिक पर न्यूमेरिकल्स बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको आप ध्यान में रखना। बहुत बार इसे न्यूमेरिकल पूछा गया है। मैं अभी एक अच्छा क्वेश्चन आपको इस पर करा भी देता हूँ, स्पेशल कॉन्सेप्ट वाले क्वेश्चन पर, टॉपिक पर मैं स्पेशल क्वेश्चन भी आपको करा देता हूँ। ये सबसे पहले आप इसको स्क्रीनशॉट ले लो। अब चलिए हम इस पर एक क्वेश्चन करते हैं। ये एक क्वेश्चन है जो इसी फार्मूला पर बेस्ड है। ये क्वेश्चन आप बहुत ध्यान से समझो, ये क्वेश्चन क्या है, इसी फार्मूला पर बेस्ड है। चलो क्वेश्चन को पहले आप ध्यान से पढ़ो, क्वेश्चन को आप ध्यान से पढ़ो, फिर बात करते हैं। जब कोई वस्तु u equal to zero, जब कोई वस्तु u equal to zero से चलकर एक समान त्वरण से गति करता है, U equal to zero मतलब स्थिर अवस्था से, स्थिर अवस्था से गति स्टार्ट किया और समांतर गति करता है तो पहले पहले, दूसरे, तीसरे सेकंड में चली गई दूरियों का अनुपात होगा। यह एक बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और इस पैटर्न का क्वेश्चन बहुत बार कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो इस क्वेश्चन से आपको क्लियर हो जाएगा कि किस तरह से हम इस तरह के क्वेश्चन को हम सॉल्व करते हैं। ठीक है, चलिए तो देखो इसका सॉल्यूशन क्या होगा। इसमें एनवें सेकंड में चली गई दूरी का फार्मूला हम यहाँ पर लगाएंगे। एनवें सेकंड में चली गई दूरी का फार्मूला जब हम लगाएंगे तो ये हमारे पास फार्मूला है S N equal to U plus, ये जो फार्मूला भी हमने डिराइव किया इसको हम यूज कर रहे हैं one upon two A, one upon two A two N minus one, इस फार्मूला का हम यूज करें और इसमें पहले, दूसरे और तीसरे सेकंड में चली गई दूरी का हम मान निकालते हैं। ठीक है, तो मान लो पहले सेकंड में चली गई दूरी हम निकालें तो पहले सेकंड में चली गई दूरी को मान लो हमने एस वन कह दिया, एस वन, तो एस वन इक्वल टू प्रारंभिक वेग को शून्य बोला है, ये हो जाएगा जीरो प्लस ये हो जाएगा वन अपॉइंट टू ए और यहाँ पर टू इंटू पहला सेकंड माने माइनस वन और ये हो जाएगा एस वन का value, that equal S one का वैल्यू यहाँ से टू माइनस वन मतलब वन होगा, तो ये हो गया वन अपॉइंट टू ए, ये हो जाएगा एस वन का वैल्यू। इस प्रकार से एस वन इक्वल टू हो जाएगा वन अपॉइंट टू ए। इसी प्रकार से हम क्या निकालें, एस टू निकालें, तो जब एस टू निकालेंगे तो zero plus one upon two A और यहाँ पर अब हम एन का वैल्यू टू पुट करेंगे तो हो जाएगा two into two minus one, ये होगा that equal, आगे इसको सॉल्व किया जाए तो वन अपॉइंट टू और four minus one, four minus one मतलब थ्री, तो मैं स्टार्टिंग में लिख देता हूँ थ्री अपॉइंट टू, इस प्रकार से हो जाएगा थ्री अपॉइंट टू ए, ये एस टू का वैल्यू हो जाएगा। अब इस तरह से यदि हम एस थ्री का वैल्यू निकालें तो S three equal to S three निकालें तो zero plus one upon two A और अंडर ब्रैकेट यहाँ पर अब एन का वैल्यू थ्री पुट करेंगे तो टू इंटू थ्री, ठीक है, ये हो जाएगा two into three minus one that equal ये हो जाएगा सिक्स माइनस वन मतलब फाइव, मतलब ये हो जाएगा फाइव अपॉइंट टू ए। इस तरह से अपन एस फोर निकालें और एंड सो मान बाकी वैल्यूज को हम यदि फाइंड करें तो बोला है कि तीसरे सेकंड में चलेगी दूरियों का अनुपात एंड सो मान और भी दूरी हम निकाल सकते तीसरे, चौथे, पांचवें, छठवें अप टू एन। यदि हम इसको इस प्रकार से निकालें तो इसका अनुपात निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, देखो अब हम इसका अनुपात करते हैं तो ये हो जाएगा S one ratio S two ratio S three equal, तो एस वन का वैल्यू क्या है वन अपॉइंट टू ए, इसका वैल्यू है one upon two A ratio, इसका रेशियो है थ्री अपॉइंट टू ए three upon two A और इसका रेशियो है फाइव अपॉइंट टू ए, ये आएगा। अब यहाँ पर देखो सभी में A upon two A upon two cancel out हो जाएगा, क्योंकि रेशियो हम फाइंड कर रहे हैं तो सभी का A upon two A upon two A upon two cancel out हो जाएगा। और इसके कैंसिल आउट होने के बाद, इसके कैंसिल आउट होने के बाद जो आंसर हमको यहाँ पर मिलेगा वो क्या मिलेगा, one ratio three ratio five and so on, और भी निकालें तो ऐसा निकलेगा। इस प्रकार से इनके दूरियों का, इनके दूरियों का जो अनुपात है वह one ratio two ratio one ratio three ratio five, मतलब क्या आठ नंबर विषम संख्या प्राप्त हो रहा है, ये मिलेगा। तो यह क्वेश्चन बहुत ही बेस्ट है, बहुत ही बेस्ट क्वेश्चन है और कई कॉम्पिटिटिव एग्जाम में ये खुद या इस तरह का क्वेश्चन पूछा जा चुका है। तो आज मेरा स्पेशल क्लास लेने का पर्पस यही है कि मैं आपको कुछ ऐसे कॉन्सेप्ट बताऊं जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम में जनरली पूछे जाते हैं। तो ये हमारा कॉन्सेप्ट था। इसके पहले जो हमने पढ़ा ये कॉन्सेप्ट था कि एनवें सेकंड में चली गई दूरी हम कैसे फाइंड करते हैं। ये एनवें सेकंड में चली गई दूरी के लिए फार्मूला है और इसके बाद हमने एनवें सेकंड में चली गई दूरी के लिए एक क्वेश्चन लिया। तो ये इससे आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा कि किस तरह से हम उस फार्मूला को यूज़ करेंगे। ओके, चलिए, तो ये क्वेश्चन आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और ये आप तैयार कर लीजिए। वही बाद में अपने को रिजल्ट मिले। रिजल्ट ऐसा कोई एक्सीडेंटल चीज़ नहीं है, रिजल्ट ऐसा कोई अप्रत्याशित नहीं है कि अचानक आपके साथ बहुत अच्छा हो जाए। बहुत छोटे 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 मोमेंट पर जो हम वर्क करते रहते हैं, पूरे 24 आवर में हर मोमेंट पर जो हम वर्क करते हैं, जो प्रयास करते हैं, जो ईमानदारी से काम करते हैं या जो लापरवाही करते हैं, वही इंटीग्रेट होके बाद में हमको रिजल्ट के रूप में मिलता है। तभी टाइम वेस्ट मत करो इलेवंथ क्लास से करके, बाद में समझ में आएगा आप लोग को। चलो, कौन कहाँ से है कौन क्या है, इस पर ज़्यादा टाइम वेस्ट मत करो। चलो नेक्स्ट क्लास है विभिन्न, नेक्स्ट टॉपिक है विभिन्न स्थितियों में औसत चाल। विभिन्न स्थितियों में औसत चाल का मतलब क्या है, देखो हम यहाँ पर पढ़ेंगे कि डिफरेंट डिफरेंट कंडीशन में औसत चाल क्या होता है, हमने यहाँ पर पढ़ा हुआ है। ऐसा नहीं कि हम औसत चाल पहली बार पढ़ रहे हैं, हम एवरेज स्पीड पढ़े हुए हैं। अब हमको यहाँ पर यह पढ़ना है कि डिफरेंट डिफरेंट कंडीशन में, मतलब स्पेशल केस, आपको मालूम है कि आज का क्लास ही हमारा स्पेशल कंसेप्ट है, तो स्पेशल केस पर हम देखेंगे कि किस किस स्पेशल केस पर औसत चाल हम किस प्रकार से निकालते हैं। क्योंकि कल के क्लास में जब मैं इस पर न्यूमेरिकल्स कराऊंगा तो न्यूमेरिकल्स कराते समय आपको इन्हीं सभी कॉन्सेप्ट का जरूरत पड़ेगा। यदि आप इसको अच्छे से करके आओगे तो न्यूमेरिकल का क्लास आपको बहुत मजा आएगा, और ये सब नहीं करके आओगे तो कल भी बोलोगे कि सर आज कुछ समझ में नहीं आ रहा है।
समझ गए? वो तो पूरा एक चैन है। आज का समझ में आएगा तो कल का समझ में आएगा, कल का समझ में आएगा तो नेक्स्ट क्लास का समझ में आएगा। ये कंप्लीट एक सिस्टम है। तो आज यदि ध्यान नहीं दोगे, नहीं समझोगे तो कल फिर यही बात रिपीट करोगे कि सर आज समझ में नहीं आ रहा है। तो विभिन्न स्थितियों में औसत चाल में सबसे पहले हम पढ़ें, पहला हमारा कंडीशन है यदि आधी दूरी, यदि आधी दूरी v1 वेग से, यदि आधी दूरी v1 वेग से तथा शेष आधी दूरी v2 वेग से गति करे, यदि कोई पिंड, ऐसा लिख दिया मैं, चलो यदि कोई पिंड, सामने में नहीं लिखा है मैंने पिंड, लेकिन समझ लो एक पिंड है, यदि कोई पिंड आधी दूरी को v1 वेग से और शेष आधी दूरी को यदि v2 वेग से गति करे तो पूरे यात्रा के दौरान उसका औसत वेग क्या होगा, ये हमको समझना है। तो सपोज ये एक पथ है, यह एक रास्ता है और इस रास्ते में एक पिंड ने इस तरह से गति प्रारंभ किया कि मान लो उसने आधी दूरी को, ये मान लो यहाँ से लेके यहाँ तक, ये आधी दूरी है ए बी और ये सी, जहाँ पर ए बी जो है बराबर है बी सी के, मतलब यहाँ से यहाँ तक आधी दूरी है और यहाँ से यहाँ तक ये आधी दूरी है। तो मान लो ए से बी तक पिंड ने we one वेग से गति किया और बी से सी तक उसने सपोज we to वेग से गति किया, तो पूरे यात्रा के दौरान इसका जो औसत वेग होगा वी एवरेज, उसका वैल्यू होता है two V one V two upon V one plus V two. Two V one V two upon V one plus V two, ये इसका क्या होता है, फार्मूला होता है। मतलब इस फार्मूला से आप डायरेक्ट आंसर निकाल सकते हो। जैसे इसमें कई प्रकार का प्रश्न आता है, एक व्यक्ति अपने घर से ऑफिस इतने वेग से जाता है और ऑफिस से अपने घर इतने वेग से वापस आता है, या एक बच्चा अपने घर से स्कूल इतने वेग से जाता है और इतने वेग से चला आता है, तो वो भी आधी दूरी हुआ, क्योंकि घर से स्कूल जाना और स्कूल से फिर घर आना, मतलब आधु, आधी दूरी का मैटर हो गया। या पूरी यात्रा में मान लो 30 किलोमीटर इतने वेग से चला और शेष 30 किलोमीटर को इतने वेग से चला, तो अपनी पूरी यात्रा में उसने कितना एवरेज स्पीड उसका रहा, ये हम इस फार्मूला से निकाल सकते हैं। इस प्रकार से देखो, वी एवरेज इक्वल टू होता है two V one V two upon V one plus V two. ये फार्मूला आप याद रखो कि आधी दूरी को we one वेग से तथा शेष आधी दूरी को we one वेग से गति करे तो उसका औसत वेग two V one upon V one plus V two होता है। कोई प्रॉब्लम यहाँ तक? देखो जितना मैं फार्मूला आपको बता रहा हूँ वह कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और कंडीशनल फार्मूला है। मान लो आपको किसी क्वेश्चन में इस तरह से दिया हुआ हो, मैं पूरा स्टेटमेंट नहीं लिख रहा हूं, लेकिन मान लो क्वेश्चन ऐसा दिया हो, वी वन मान लो दिया हुआ है 40 किलोमीटर प्रति घंटा और we to बराबर दिया हुआ है मान लो 60 किलोमीटर प्रति घंटा। कहने का मतलब ए से बी तक वह 40 किलोमीटर प्रति घंटा से जाता है और बी से सी तक वो मान लो 60 किलोमीटर प्रति घंटा से जाता है, तो पूरी यात्रा में उसका औसत चाल क्या था? यदि ऐसा निकाला जाए तो वी एवरेज करके सीधा इस फार्मूला को आप लगा सकते हो जो मैंने यहाँ पर बताया है, टू we one we to. तो क्या हो जाएगा, two into forty into sixty upon forty plus sixty, ऐसा हो जाएगा। V one plus V two मतलब फोर्टी प्लस सिक्सटी। इस प्रकार से यदि इसको आगे आगे हम सॉल्व करें तो कितना हो जाएगा, ये ऐसी रहने दो, two into forty into sixty और अपान में फोर्टी प्लस सिक्सटी कितना हो जाएगा, हंड्रेड। इस तरह से दो जीरो कैंसिल आउट हो जाएगा तो कितना हो जाएगा फोर्टी एट, छः चौक चौबीस दूनी अड़तालीस, ये हो जाएगा forty eight kilometre per hour, forty eight kilometre per hour ये इसका स्पीड हो जाएगा। इस प्रकार से देखो यहाँ पर वी एवरेज माने इसका जो औसत चाल है वह 48 किलोमीटर पर आवर हो जाएगा। तो ये फार्मूला आपको याद है तो बहुत आसानी से इसको सॉल्व कर सकते हो। फार्मूला याद न रहने पर इसको बहुत लॉन्ग मेथड से बनाना पड़ता है। हाँ निशांत, यह संभव है कि किसी पिंड का माध्य वेग शून्य हो जाए किंतु माध्य चाल शून्य ना हो, ऐसा संभव है। वो इसलिए संभव है क्योंकि वेग सदिश राशि है और चाल क्या है, अदिश राशि है। तो चाल शून्य नहीं हो सकता लेकिन वेग शून्य हो सकता है क्योंकि गति का दिशा बदलने पर वो जीरो हो जाएगा। ठीक है, तो ऐसा संभव है, अदिश और सदिश के कारण ऐसा हो जाता है। नेक्स्ट कॉन्सेप्ट हम देखें, एक तिहाई दूरी। सेकंड नंबर का इसका स्पेशल कॉन्सेप्ट है इस टॉपिक पर। यदि एक तिहाई दूरी, एक तिहाई दूरी we one वेग से, दूसरी एक तिहाई दूरी, दूसरी एक तिहाई दूरी we to वेग से, तीसरी एक तिहाई दूरी we three वेग से गति करे, इस तरह से गति करें, तब उसकी पूरी यात्रा के दौरान औसत वेग क्या था, ये कैसे निकलेगा देखो, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। वो आधी दूरी था, ये एक तिहाई है। तो सपोज हमने ये एक पथ लिया, ये कोई रास्ता है, इसको हम तीन बराबर भाग में बांट दिए। मान लो यहाँ से ए से बी वन थर्ड डिस्टेंस ये ए से बी है, फिर हमने ले लिया क्या, बी से सी सेकंड वन थर्ड ये है, और सपोज ये हो गया सी से डी, ये नेक्स्ट वन थर्ड है। ये एक तिहाई है, एक तिहाई है, एक तिहाई है, मतलब दूरी को हमने तीन बराबर भाग में बांट दिया। और यहाँ पर यही कंडीशन है कि तीनों दूरी आपस में बराबर है, ए बी बराबर बी सी और बराबर क्या है, सी डी।
ए बी बराबर बी सी बराबर सी डी, ये है। तो ए से बी तक की जो दूरी है, इसके इसके वेग को हमने we one ले लिया, बी से सी तक उसने we to वेग से गति किया और सी से डी तक उसने सपोज we three वेग से गति किया। मतलब दूरी तो समान है बट तीनों कंडीशन में उसका वेग अलग अलग है। ए से बी तक we one वेग से गति करता है, फिर बी से सी तक we to वेग से गति करता है, फिर सी से डी तक we three वेग से गति करता है। यही मेरे आज के क्लास का पर्पस है कि मैं आपको आज स्पेशल, अब इसको चैप्टर के अंदर आपको नहीं पढ़ा सकता था, इसीलिए मैंने एक क्लास शेड्यूल किया है आप लोगों के लिए, special concept for special concept. और हर चैप्टर के बाद मैं आपको एक क्लास स्पेशल कॉन्सेप्ट का जरूर लूंगा, ताकि मैं आपको उन चीज़ों पर डिस्कस कर सकूं जो बिल्कुल अलग है, स्पेशल कॉन्सेप्ट हैं और जो कॉम्पिटिटिव में आपके बहुत काम आने वाले हैं। ठीक है, तो इसलिए हमने इसको लिया है। तो यहाँ पर वी एवरेज का फार्मूला क्या होगा, देखो यहाँ पर यदि हमने वी एवरेज निकाला तो वी एवरेज इक्वल टू इस फार्मूला से निकलेगा, three V one into V two into V three, three V one into V three into V two into V three. जैसे यहाँ पर देखो आधी दूरी में कितना था, two V one V two, ऐसा आप याद रख सकते हो, तो इसमें थ्री हो जाएगा और इसके बाद नीचे होगा V one V two plus V two V three plus V three V one, ये होगा। इस फार्मूला से हम इसको फाइंड कर सकते हैं। ओके, तो यह है हमारा एक तिहाई वाला formula, V average equal to three V one V two V three upon V one V two plus V two V three plus V three V one. ये होता है एक तिहाई दूरी निकालने के लिए formula. Sumit two V one V two V three नहीं होता, three V one V two V three होता है ना। सुमित ध्यान रखना, इसमें कंफ्यूज मत होना, यहाँ पर थ्री होता है। हाँ मैं समझ गया, मैं समझ गया, गलती से टाइप हो गया। बाकी न्यूमेरिकल्स तो आप बना सकते हो, अब इसमें एग्जांपल देने का जरूरत नहीं है, ठीक है, इतना आप समझ सकते हो। नेक्स्ट हमारा जो स्पेशल कॉन्सेप्ट है वो है, देखो we one वेग से, यदि we one वेग से टी वन समय तक, यदि we one वेग से टी वन समय तक तथा we to वेग से टी टू समय तक, देखो कंडीशन को ध्यान समझना, यदि we one वेग से टी वन समय तक, अब यहां पर वेग का समय के साथ में संबंध है। जैसे मान लो मैंने गति प्रारंभ किया और मान लो मैं 40 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से एक घंटे तक चला, फिर मैं अपने वेग को 60 किलोमीटर प्रति घंटा कर दिया और दो घंटे तक चला, तो सीधा सीधा इससे जो एवरेज वेलोसिटी निकलता है उसके फार्मूला को हमको समझना है। तो उस कंडीशन में वी एवरेज जो निकलेगा वो सीधा सीधा वेलोसिटी का टाइम के साथ में मल्टीप्लाई हो जाता है, that means वो डिस्प्लेसमेंट बन जाता है। मतलब V one T one plus V two T two upon V one plus V two. तो वी एवरेज इक्वल टू हो जाएगा V one T one plus V two T two upon, sorry total time होगा, सॉरी वेग नहीं टोटल टाइम होगा, तो ये हो जाएगा T one plus T two. इस तरीके से हम इसको निकाल सकते हैं। ओके, तो ये फार्मूला हो जाएगा वी एवरेज निकालने का। तो V average equal to V one T one plus V two T two upon T one plus T two, इस तरीके से हम इससे निकाल सकते हैं। ठीक है, तो तीसरा कॉन्सेप्ट है, आप नोट करते जाओ इसको, आप ये नोट करते जाओ, यह यूनिक कलेक्शन है और इसको आप एक जगह लिख के रखो तो आप आगे चल के कॉम्पिटिटिव एग्जाम में इसका यूज़ कर लोगे बहुत अच्छे से। चलिए अब इसके बाद हम देखें और औसत। अभी देखो मैं जितना भी आपको बता रहा हूं ये किस पर बेस्ड है, ये बेस्ड है विभिन्न स्थितियों में औसत चाल, मतलब हम स्पेशल कंडीशंस पर हम आपको औसत चाल निकालना सिखा रहे हैं कि अलग अलग कंडीशन पर औसत चाल कैसे निकालोगे ये। और नेक्स्ट हमारा कंडीशन है औसत चाल निकालने का, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और रेयर ऑफ द रेयर है, बहुत rare of the rare condition है, इसको आप बहुत ध्यान से समझना। इसमें क्या है कि एक्स वन दूरी वी वन वेग से, यदि वी वन वेग से एक्स वन दूरी तथा तथा we to वेग से तथा we to वेग से एक्स टू दूरी तय करे, मतलब समझे आप इसका, इसका मतलब यह हुआ कि वह पिंड क्या कर रहा है, जब गति प्रारंभ करता है तो पहले वी वन वेग से चलता है कितने दूरी को, एक्स वन दूरी को, मतलब जब उसका वेग we one रहता है तो वह एक्स वन दूरी तय करता है, बाद में अपने वेग को वो परिवर्तित कर लेता है, या तो बढ़ा लेता है या घटा लेता है। इससे यह मतलब नहीं है कि बाद में बढ़ाया कि घटाया, लेकिन बदल दिया। तो जब we to वेग से गति करता है तो वह कितनी दूरी तय करता है, एक्स टू दूरी तय करता है। तो इस कंडीशन में जो वी एवरेज होता है ये बहुत यूनिक फार्मूला है और इस पर क्वेश्चन जब आता है तो ये बहुत कठिन हो जाता है। ठीक है, तो ध्यान में रखना, इसको बहुत ध्यान रखना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इस पर क्वेश्चन जब भी आया है स्टूडेंट बहुत परेशान हो जाते हैं, इसको सॉल्व करने में बहुत बड़ा बनाते हैं, इसलिए मैं आपको इसका शॉर्टकट ट्रिक्स बता रहा हूँ। तो इस कंडीशन में जब हो तो उसका formula x one plus x two ये हो जाता है x one plus x two, दोनों दूरी को जोड़ेंगे और इनटू दोनों वेग का गुणा होगा v one into V two, तो x one plus x two into V one into V two और अपान क्या हो जाता है, ये बहुत यूनिक है, x one V two plus x two V one ये होता है, x one V two plus x two V one, ये इसका फार्मूला होता है। इस प्रकार से यदि वी वन वेग से एक्स वन दूरी तय करे और we to वेग से एक्स टू दूरी तय करे तो वी एवरेज इतना हो जाता है। इस प्रकार से आप देखो ये इसका एवरेज वेलोसिटी फाइंड करने का फार्मूला है, V average equal to x one plus x two into V one into V two upon x one V two plus x two V one. और बेसिकली दो टॉपिक पर बेस्ड मैंने आपको स्पेशल केस पढ़ाया जो कि कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जिसमें पहले मैं आपको को बताया एनवे सेकंड में चली गई दूरी, मतलब यदि किसी पिंड में एनवें सेकंड की बात करें, सातवें, आठवें, नौवें ऐसे की बात करें तो दूरी किस प्रकार से निकाला जाता है। फिर हमने देखा विभिन्न स्थितियों में, डिफरेंट डिफरेंट कंडीशन में उसका वैल्यू क्या होता है, औसत चाल का वैल्यू क्या होता है, ये हमने निकाला। ठीक है, इसके बाद मैं आपको एक बहुत स्पेशल कॉन्सेप्ट समझा रहा हूं, उसको बहुत ध्यान से समझना। वो ये है, यह कॉन्सेप्ट भी बहुत बार कॉम्पिटिटिव में पूछा गया है। क्या है, ध्यान से सुनो। यहाँ पर मैं आपको चित्र के हेल्प से उसको समझा रहा हूँ। मान लो ये कोई एक रोड है, इस सड़क पर, इस रोड पर मान लो एक कार खड़ी है या कोई भी व्हीकल आप इमेजिन कर सकते हो वहां पर खड़ी हुई है, या बस खड़ी हुई है। ठीक है, हम बस ही बना देते हैं वहां पर एक। सपोज यहाँ पर ये कोई बस खड़ी है, ट्रक खड़ी इस तरह से, ये हमने यहाँ पर एक व्हीकल खड़ी कर दिया। मान लो एक बस खड़ी है और इधर ये जाने के लिए तैयार, अभी वो बस खड़ी है। इसके बाद इससे डी दूरी पर एक आदमी यहाँ पर खड़ा है। मान लो ये एक आदमी है जो यहाँ पर ये खड़ा हुआ है, एक आदमी इस जगह पर खड़ा हुआ है। अब इस आदमी को उस बस को पकड़ना है, इस आदमी को उस बस को पकड़ना, अभी दोनों खड़े हैं। आपके साथ कई बार ऐसा हुआ होगा कि हमारे सामने एक बस खड़ी है, उस बस को हमको पकड़ना है, हम आराम से यहाँ खड़े हैं, फिर अचानक हमको पता चलता है कि बस चलने लगी। तो बस चलने लगी, मान लो अभी इनके बीच का दूरी डी है, मान लो अभी ये एक दूसरे से डी दूरी पर स्थित हैं, ऐसा। इसमें कई कई तरह का क्वेश्चन आता है कि एक चोर खड़ा है, पुलिस वाला उसको दौड़ाता है, सिचुएशन कुछ भी हो सकता है बट कॉन्सेप्ट उतना ही है। सिचुएशन कुछ भी हो सकता है बट कॉन्सेप्ट क्या है, उतना ही है। तो सिचुएशन को आपको समझना है, कॉन्सेप्ट ही इंपॉर्टेंट है। तो अब क्या होता है कि डी दूरी पर खड़ा है, जैसे ही वी वेग से यह चलने लगता है, जैसे ही बस क्या होता है वी वेग से चलने लगता है, तो यहां पर हमको यह बताना है कि एक मिनट, वी वेग से नहीं, इसका त्वरण पता रहेगा, ए त्वरण से। जैसे ही बस ए त्वरण से चलना प्रारंभ करता है तो आदमी दौड़ना स्टार्ट करता है। अब आदमी क्या करना है, दौड़ना दौड़ना स्टार्ट करता है उसको पकड़ने के लिए। तो इसका वेग, अब इसका वेग कितना होना चाहिए कि वह बस को पकड़ ले, मतलब उसका न्यूनतम वेग कितना होना चाहिए, न्यूनतम वेग कि कम से कम कितने वेग से दौड़े कि वह उसको पकड़ ले। अधिकतम तो नहीं बता सकता, अधिकतम तो आसान है, अधिकतम मतलब तो अनंत कर लेगा अपना वेग, उड़ के चला जाएगा, तो अधिकतम नहीं, न्यूनतम, कभी भी आपको न्यूनतम वेग ही इसमें पूछा जाता है। तो बस को पकड़ने के लिए, बस को पकड़ने के लिए न्यूनतम वेग, बस को पकड़ने के लिए इसका जो न्यूनतम वेग होगा v, वो less than R equal to, ठीक है, वो लेस देन क्यों, greater than, greater than R equal to root of two A D के इक्वल होता है। मतलब उसका जो न्यूनतम वेग है ये, वह इसके इससे बड़ा या लगभग उस, या उसके बराबर हो, न्यूनतम उतने वेग से उसको दौड़ना पड़ेगा। ध्यान से समझो, रूट ऑफ टू ए डी क्या बोला, एक बार सिचुएशन को ध्यान से समझो। ये सब स्पेशल कॉन्सेप्ट है और कॉम्पिटिटिव के लिए ये क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन में क्या बताया आपको कि बस को पकड़ने के लिए उसका न्यूनतम वेग कितना होना चाहिए, तो इसका जो न्यूनतम वेग है वह root of two A D से बड़ा, रूट ऑफ टू ए डी से बड़ा होना चाहिए या कम से कम उसके बराबर हो। यदि उससे कम वेग से दौड़ेगा तो उस बस को कभी नहीं पकड़ सकता, ठीक है, वह उसको नहीं पकड़ सकता। न्यूमेरिकल्स कैसे बनेगा इसको मैं लगभग अपने हर क्लास में बताता हूँ। न्यूमेरिकल्स कैसे बनेगा इसको मैं लगभग अपने हर क्लास में बताता हूँ। आप शायद मेरे क्लास में पहली बार आ रहे हो इसलिए इस क्लास में ऐसा पूछ रहे हो। आप कल के क्लास में आओ तो मैं आपको बताऊंगा न्यूमेरिकल्स कैसे बनता है, ठीक है। कल के क्लास में आओ, कल हमारा न्यूमेरिकल का क्लास है, तो कल के क्लास में हम न्यूमेरिकल्स करेंगे तो आपसे डिस्कस करेंगे कि कैसे न्यूमेरिकल्स बनता है। तो ये फार्मूला समझ में आया, एक बार ध्यान से सुनो। यदि आपसे डी दूरी पर कोई बस खड़ी है, आपसे डी दूरी पर कोई बस खड़ी है और बस जब ए त्वरण से चलना प्रारंभ करती है तो आप बस को पकड़ने के लिए दौड़ते हो तो आपका वेग कम से कम कितना होना चाहिए, आप बस को पकड़ लो तो आपका वेग कम से कम root of two A D के बराबर या उससे अधिक होना चाहिए। उससे अधिक में तो पकड़ ही लोगे, उससे बराबर में भी पकड़ लोगे और उससे कम में नहीं पकड़ सकते। फिर बस आगे आगे दौड़ते रहेगी, आप पीछे दौड़ते फिर बोलेगा अरे बस तो चली गई, छूट गई। फिर हम बोलते हैं ना बस तो छूट गई, वो यही कंडीशन है। या कई कंडीशन है कि सामने एक चोर है, पीछे पुलिस वाले खड़े हैं, अचानक चोर को दौड़ देखते हैं और चोर को दौड़ाना शुरू करते हैं, तो पुलिस वालों को अपने व्हीकल का स्पीड कम से कम कितना रखना चाहिए कि वह चोर को जाके पकड़ ले, ठीक है। तो ये होता है इसके स्पेशल केसेस। तो मैंने आपको आज के क्लास में सरल रेखा में गति का बहुत सा स्पेशल केस समझाया। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये अच्छे से समझ में आया होगा। आप एक बार और अच्छे से वीडियो को रिवाइज कर लेना। ये आज का क्लास कंप्लीटली आपको इन फ्यूचर कॉम्पिटिटिव एग्जाम में बहुत काम आने वाला है, क्योंकि class 11 तो स्कूल में होम एग्जामिनेशन होता है और जनरली हम काम चला लेते हैं। मुझे मालूम है, मुझे मालूम है कि जनरली हम इलेवंथ क्लास में ऐसे ही काम चला लेते हैं, लेकिन जिनका बड़ा लक्ष्य है, जिनको ट्वेल्थ क्लास के बाद कोई बड़ा कॉम्पिटिटिव एग्जाम निकालना है, आईआईटी निकालना है, neet निकालना है, सीयूईटी का एग्जाम दे-, दिला के आपको अच्छे यूनिवर्सिटी में जाना है, एनडीए निकालना है, ऐसे बच्चों को अभी से मेरा सजेशन है कि आप चीज़ों को सुपरफिशियल मत पढ़ो, सत-, सतही पढ़ाई मत करो, आप गहराई में जाके पढ़ाई करो। ओके, तो इस तरह से ये हमारा आज का स्पेशल कॉन्सेप्ट का क्लास हम यहाँ ओवर करते हैं। कल के क्लास में हम इस चैप्टर के न्यूमेरिकल्स करेंगे और न्यूमेरिकल के बाद नेक्स्ट क्लास में हम न्यूमेरिकल्स ही करेंगे, लेकिन मल्टीपल चॉइस बेस्ड। हम न्यूमेरिकल के दो क्लास लेते हैं, एक पूरे साल वो करने वाले और दूसरे मल्टीपल चॉइस पर बेस्ड, ताकि अभी से आप कॉम्पिटिटिव के लिए थोड़ा तैयार हो जाओ। Okay, thank you.